Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyanlab. आज मैं लेकर आई हूं आपके लिए आपका one of the most important and most awaited chapter, that is control and coordination. Yes, बहुत ज्यादा वेट कर रहे थे बच्चे इस चैप्टर का। पहले मैंने सोचा कि चैप्टर नंबर सेवन पहले अपलोड कर देती हूँ क्योंकि सिक्स के साथ सेवन कनेक्टेड है, बट फिर मैंने सोचा कि थोड़ा लेट हो जाएगा, बच्चों को कंट्रोल एंड Coordination ज्यादा रिवाइज करना जरूरी है क्योंकि इसका वेटेज सबसे ज्यादा हाई है। तो मैंने सोचा ठीक है, अब आप लोगों का मैं थोड़ा सा सुन लेती हूँ। दस चैप्टर्स अपने ऑलरेडी मैंने आपको दे दिए हैं, तो अब ग्यारहवां चैप्टर जो मैं आपको देने जा रही हूँ वन शॉट वीडियो का, that is control and coordination chapter. बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जल्दी जल्दी से इस चैप्टर के वेटेज की बात कर लेते हैं। तो बोर्ड एग्जाम में इस चैप्टर का वेटेज अप्रॉक्सीमेटली एट टू टेन marks का फॉलो किया जाता है और सीईटी में इसका वेटेज भी अप्रॉक्सीमेटली सेम ही होता है, मतलब छह से सात आठ मार्क्स के बीच में इसके क्वेश्चंस आते हैं। अब ये चैप्टर वैसे देखा जाए तो बच्चों को बहुत डर लगता है, तो इस चैप्टर में डरने जैसा कुछ नहीं है। एक या दो टॉपिक ऐसे हैं जो थोड़े से लेंदी हैं, जो थोड़े से डिटेल में हैं, पर उसके अलावा ये चैप्टर एकदम मलाई जैसा है, एकदम मक्खन है, एकदम ईजी है। तो इस चैप्टर से इस मेंटालिटी में मत पढ़ना कि चैप्टर से आपको डर लगेगा या आपको समझ में नहीं आएगा, एकदम रिलैक्स होके पढ़ना है। और एक छोटा सा सीक्रेट बताती हूँ, ये जो वन शॉट वीडियो है, ये वन शॉट वीडियो आपको इस चैप्टर का समरी बताने वाला है कि इस चैप्टर में से आपको क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, किस चीज पे फोकस करना चाहिए from your boards and from your CET point of view. क्योंकि ये चैप्टर का ये वाला जो वीडियो है ये सीईटी और बोर्ड्स दोनों के स्टूडेंट देख सकते हैं। हाँ, अगर आपको किसी भी टॉपिक में ऐसा लगता है कि आपको इसका इन डेप्थ जाके पढ़ाई करना है, तो वो इन डेप्थ वाला जो भी आपका टॉपिक होता है वो वन शॉट वीडियो में कभी कवर नहीं होता है। इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग आपको टॉपिक का इंडिविजुअल वीडियो देख के ही कवर करना पड़ता है, जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। ठीक है, तो वन शॉट वीडियो को वन शॉट वीडियो जैसा रखेंगे, मैं सारे टॉपिक्स कवर करूंगी, जितना हो सकेगा उतना डिटेल में कवर करूंगी, लेकिन टाइम को ध्यान में रखते हुए। तो डरना नहीं है, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। When Anjali ma'am is here, no fear. ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं कंट्रोल एंड Coordination से। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो आप ऐप इंस्टॉल कर लो प्ले स्टोर से, और लॉग इन करके आप इसमें से फ्री मटेरियल का फायदा उठा सकते हो। फ्री मटेरियल में आपको इस चैप्टर के नोट्स प्लस अब तक जितने भी मैंने वन शॉट लेक्चर्स दिए हैं उन सारे चैप्टर के नोट्स और बहुत सारा फ्री मटेरियल आपको मिल जाएगा पीडीएफ के फॉर्मेट में। और अगर आप क्रैश कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो क्रैश कोर्स के लिए आप वरदान 1.0 बैच ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको बहुत सारे mock test, chapter wise mock test, बहुत कुछ दिया गया है। ठीक है, ओके, तो चलो let's start. अभी जो फर्स्ट पेज आप देखोगे तो ये वाला जो डायग्राम है ये थोड़ा सा आपको जाना पहचाना सा लगेगा, टेंथ स्टैंडर्ड का डायग्राम है कि सेंसरी न्यूरॉन मैसेज रिसीव करता है, मोटर न्यूरॉन ब्रेन का मैसेज बॉडी तक लेकर आता है, जिसके वजह से बॉडी रिएक्ट करती है। पर ये होता कैसे है ये आज हम पढ़ेंगे। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं कि हमारी बॉडी में कंट्रोल एंड Coordination क्यों जरूरी है, क्योंकि हमारी बॉडी में मल्टीपल ऑर्गन्स है।
ब्रेन, हार्ट, लिवर, लंग्स, इतने सारे अलग अलग ऑर्गन्स हैं, सारे ऑर्गन्स अलग अलग तरीके से काम करते हैं, तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि हर एक ऑर्गन आपस में कोऑर्डिनेट करे, ठीक है। और जैसे डांस में अगर एक इंसान अलग नाच रहा है, दूसरा इंसान अलग नाच रहा है, तो मजा नहीं आता है देखने में। जैसे डांस में कोऑर्डिनेशन जरूरी है, वैसे बॉडी में भी कोऑर्डिनेशन जरूरी है। And how do plants carry out control and coordination? With the help of phytohormones. Plant के अंदर भी कुछ केमिकल सिग्नल प्रोड्यूस होता है, उन हार्मोन्स को बोलते हैं प्लांट हार्मोन, फाइटो हार्मोन। और ये हार्मोन्स कब एक्टिवेट होते हैं? सनलाइट की वजह से, यानी कि लाइट की वजह से प्लांट अपने बॉडी में मूवमेंट्स दिखाता है। स्पॉन्जेस के पास टिश्यू या ऑर्गन होते हैं क्या? No, sponges only have different types of cells. तो ये आगे आप पढ़ने वाले हो कि स्पॉन्ज जो ऑर्गेनिज्म होता है इसके पास सिर्फ अलग अलग टाइप के सेल्स होते हैं, इसके पास कोई भी नर्वस सिस्टम नहीं होता है, इसके पास सिर्फ सेल्स होते हैं जिसकी मदद से ये अपने फंक्शंस को कंट्रोल करता है। सो, क्या स्पॉन्ज अपनी बॉडी के बीच में कोऑर्डिनेट कर सकता है? Can sponges coordinate their various functions? Yes, with the help of cells, but not with the help of nervous system because they don't have any nervous system. ठीक है, तो यहाँ पे ये जो पैराग्राफ है बहुत थियोरी है, सिंपल भाषा में बोला गया है कि जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, यूनिसेलुलर यानी कि सिंगल सेल बने वाले ऑर्गेनिज्म, इन ऑर्गेनिजम्स का स्ट्रक्चर ही इतना सिंपल है कि इनका बॉडी का जो कॉम्पोजिशन है वो भी एकदम सिंपल है। तो इनके पास कोई भी कॉम्प्लिकेटेड नर्वस सिस्टम नहीं होता है, कोई भी कॉम्प्लिकेटेड टिश्यू ऑर्गन सिस्टम नहीं होता है, जिसके वजह से इनको बहुत ज्यादा फंक्शंस कंट्रोल करने पड़े। तो जो अपने यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स डायरेक्ट अपना जो भी रेस्पिरेशन, फोटोसिंथेसिस करना होता है, कंट्रोल कोऑर्डिनेशन करना होता है, वो कर लेते हैं, ठीक है। एक ही सिंगल सेल है, सिंगल सेल खुद रिप्रोडक्शन करता है, खुद रेस्पिरेशन करता है, खुद सब कुछ करता है, ठीक है। लेकिन अगर हम मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स को अपना होमियोस्टेसिस मेंटेन करने के लिए, होमियोस्टेसिस मतलब पीएच और टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन सिस्टम दिखाना पड़ता है। तो ये सिस्टम हमको प्लांट्स में भी देखने को मिलता है। कैसे? केमिकल सिग्नल्स की मदद से। कैसे मिलता है ये chemical signals? With the help of phytohormones. किसकी मदद से देखने को मिलता है ये केमिकल सिग्नल? फाइटोहार्मोन्स। और ये फाइटोहार्मोन्स कब एक्टिवेट होते हैं? लाइट के इंसिडेंस के वजह से या किसी केमिकल से सिग्नल के वजह से। जैसे पानी में कोई केमिकल है तो उसकी वजह से प्लांट अपनी ग्रोथ दिखा रहा है, अपनी मूवमेंट दिखा रहा है। कोई स्पेसिफिक चीज आपने डाली है, थिंग डाली है, जिसकी वजह से प्लांट अपने अंदर मूवमेंट दिखा रहा है। तो ये सारे मूवमेंट्स हमको प्लांट में देखने को मिलते हैं। अगर हम एनिमल्स की बात करें तो जैसे जैसे आप लोअर फाइलम से हायर फाइलम की तरफ बढ़ोगे, आपको एनिमल के स्ट्रक्चर के साथ साथ उसके बॉडी के फंक्शन में भी कॉम्प्लेक्सिटी लेवल बढ़ते हुए दिखाई देगा। तो ये जो पूरा पैराग्राफ है, इस पैराग्राफ में पहली चीज आपको यही बताई है कि प्लांट्स कैसे कोऑर्डिनेशन करते हैं फाइटो हार्मोन्स की मदद से, यानी फोटोट्रॉपिक, कीमोट्रॉपिक एंड थिंगमोटैक्टिक मूवमेंट्स। फिर आते हैं स्पॉन्जेस में, तो जो अपना पहला फाइलम है पॉरीफेरा, पॉरीफेरा का एग्जाम्पल है स्पॉन्जेस। स्पॉन्जेस कैसे कंट्रोल कोऑर्डिनेशन दिखाते हैं? डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स की मदद से। उनके पास कोई भी नर्वस सिस्टम नहीं होता है, उनके पास सिर्फ अलग अलग टाइप के सेल्स होते हैं जिसकी मदद से वो अपना कंट्रोल एंड Coordination करते हैं, ठीक है। They do not have any type of nervous system, ठीक है। फिर अगर हम बात करें थोड़े और हायर एनिमल्स की, जैसे कि सेकेंड फाइलम टीनोफोरा या नाइडेरिया, तो उनमें हमको क्या देखने को मिलता है? देखो अगर हम बात करें नाइडेरिया, टीनोफोरा, हाइड्रा वगैरह की, तो जैसे जैसे आप आगे आगे बढ़ते जाओगे वैसे वैसे आपको दिखाई देगा कि इनके अंदर बेसिक टाइप का नर्वस सिस्टम का स्ट्रक्चर स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। जैसे अगर मैं हाइड्रा की बात करूं तो हाइड्रा में हमको फर्स्ट, ये देखो हाइड्रा एक नाइडेरियन है, ये सबसे सबसे पहला नर्वस सिस्टम दिखाता है। ये ऐसे एनिमल्स है जिनमें हमको सबसे पहला ट्रू सिंपल नर्वस सिस्टम देखने को मिला है। ऐसा क्या खास है इनके पास? कुछ ऐसा खास नहीं है। इनका जो भी नर्वस सिस्टम है वो सिर्फ इनकी बॉडी में पूरी तरीके से फैला हुआ है, स्कैटर्ड नर्वस सिस्टम है। अब इसकी क्या खास चीज आपको याद रखनी है, सीईटी में क्या पूछा जाता है कि हाइड्रा का जो नर्वस सिस्टम होता है, ये nervous system it is divided into two types. मतलब इसका ये जो नर्व नेट है, ये जो जाली है पूरे इनके बॉडी में फैली हुई है, ये जाली दो स्ट्रक्चर दिखाती है। एक आउटर लेयर की तरफ ये जाली फैली हुई होती है और एक ये इसके डाइजेस्टिव सिस्टम की तरफ फैली हुई होती है। तो जो बाहर की तरफ फैली हुई है एपिडर्मिस और जो अंदर की तरफ फैली हुई है that is gastrodermis. तो ऐसे नर्वस सिस्टम को हम बोलते हैं मीसोग्लिया, जो इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों ऑर्गन्स को कनेक्ट करता है। लेकिन इनके पास सेंस ऑर्गन्स नहीं है, तो इनका जो भी नर्वस सिस्टम है ये किसी भी डायरेक्शन में एक्टिवेट हो सकता है। तो ये वाला लाइन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। The nerve impulse in hydra shows no polarity और डायरेक्शन, इसीलिए हाइड्रा कहीं से भी एक्टिवेट हो सकता है और कहीं से भी कुछ भी एक्शन दिखा सकता है। अब इसके बाद अगर हम बात करें थोड़े और हायर एनिमल सिस्टम की, तो टीनोफोरा के अंदर भी हमको क्या देखने को मिलता है, diffuse type of nervous system. ये सबसे पहला लैंडमार्क था ये एनिमल्स के कैटेगरी में कि ओके नर्वस सिस्टम जैसी कोई चीज होती है। So the diffuse type of nervous system was the first landmark. और यही नर्वस सिस्टम हमको टीनोफोरा में भी देखने को मिलता है। टीनोफोरा के साथ साथ जो एनिमल्स का गट होता है, जैसे गाय बैल का जो पेट होता है उसको गट बोलते हैं, उसमें भी हमको ऐसा ही फैला हुआ नर्वस सिस्टम दिखाई देता है, diffuse type of nervous system. This is first true simple nervous system, hydra. Second हम बात करते हैं प्लेनेरिया की, आपका फेवरेट वर्म फ्लैट वर्म, ठीक है। इसकी बॉडी में कैविटी नहीं होती है, तो ये अपना first true central nervous system है। ये आपका सीईटी क्वेश्चन है। प्लेनेरिया बिलोंग्स टू प्लेटीहेलमिन्थस, ये आपने ग्यारहवीं में पढ़ा है। इसके पास सबसे पहला सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, बट जो चीज सबसे पहली होती है वो हमेशा अधूरी होती है, इट इज नेवर डेवलप। तो इसका जो ब्रेन है वो कैसा दिखाई देता है, पहला क्वेश्चन, इसका ब्रेन आपको कैसा दिखाई देता है, इन्वर्टेड यू शेप जैसा, ये सीईटी में पूछा जाता है, ये देखो। और इस इन्वर्टेड यू शेप ब्रेन से आपको दो कॉर्ड्स निकलती हुई दिखाई दे रही हैं। इन दो कॉर्ड्स को हम बोलते हैं वेंट्रल नर्व कॉर्ड्स। और यहाँ पर ऊपर आपको ऐसे दो सॉकेट बने हुए दिखाई देंगे जहां पे इनका फोटोसेंसरी स्ट्रक्चर रहेगा। फोटोसेंसरी स्ट्रक्चर मतलब क्या होता है, इनका आईज वाला स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। उसके अलावा ये देखो आईज वाला स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। उसके अलावा इनका जो वेंट्रल नर्व कॉर्ड है, ये वेंट्रल नर्व कॉर्ड आपस में कैसे कनेक्टेड है, ट्रांसवर्स नर्व्स की मदद से। यस, इसको हम कमिशर भी बोल सकते हैं। और ये वेंट्रल नर्व कॉर्ड से इधर पे जो ऐसे ब्रांचेस निकल रही हैं, ये ब्रांचेस को हम बोलते हैं पेरिफेरल नर्व्स। क्या बोलते हैं इन ब्रांचेस को हम?
peripheral nerves. तो ये आपका पहला कॉम्प्लेक्स नर्वस सिस्टम है, मतलब आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम है जिसका ये सैंपल है। So this is the example of first central nervous system. तो ये एग्जाम्पल आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे, एनिमल्स का कॉम्प्लेक्सिटी लेवल बढ़ते जाएगा, सेंस ऑर्गन्स बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे आपको नर्वस सिस्टम में कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ने को मतलब बढ़ती हुई देखने मिलेगी। आपको अलग अलग टाइप के इंपल्सेस देखने को मिलेंगे, इलेक्ट्रिकल सिस्टम देखने को मिलेगा, एंडोक्राइन सिस्टम देखने को मिलेगा, हार्मोन्स कैसे मैसेज पास करता है, केमिकल्स कैसे मैसेज पास करते हैं, ये सारा सिस्टम अब हमको आगे आगे देखने को मिलेगा। तो हमने पहले यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स के बारे में देखा कि उनके पास तो एक ही सेल होता है तो वो खुद ही सब कुछ करते हैं। फिर प्लांट्स कैसे अपना नर्वस सिस्टम कंट्रोल करते हैं, स्पॉन्जेस में कौन सा नर्वस सिस्टम होता है या नहीं होता है, हाइड्रा कौन से फाइलम को बिलोंग करता है, उसमें कैसे टाइप का नर्वस सिस्टम है, प्लेनेरिया में कौन सा टाइप का नर्वस सिस्टम होता है और ये क्या क्या स्ट्रक्चर ये शो करता है। तो यहाँ तक अभी तक सबको समझ में आया है पक्का? चलो अब हम स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर का मेन टॉपिक। पहले उसके पहले कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बोला ये वीडियो सीईटी और बोर्ड्स दोनों के स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल है। So which type of organism lacks proper nervous system? किसके पास नर्वस सिस्टम होता ही नहीं है? स्पॉन्जेस के पास नर्वस सिस्टम होता ही नहीं है। They have diffuse nervous system, they have central nervous system, they have properly developed nervous system, but इसके पास नर्वस सिस्टम होता ही नहीं है। प्लांट्स में कंट्रोल एंड Coordination कैसे कंट्रोल किया जाता है? नो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स, नो, इधर पे भी इलेक्ट्रिकल नहीं आएगा, केमिकल सिग्नल की मदद से कंट्रोल होता है, बट उसके लिए एक नाम है, phototropic movement. So option number D is the right. अगर यहाँ केमिकल की जगह कीमोट्रॉपिक दिया होता तो हम इसको सिलेक्ट करते, इसको भी और इसको भी, बट इधर केमिकल बोला है तो केमिकल सिग्नल कौन सा? कीमोट्रॉपिक। तो this is not the right answer, option number D is the right answer. How nerve impulse travel in hydra? Hydra में ना तो ऊपर की तरफ कोई फिक्स डायरेक्शन होता है ना नीचे की तरफ फिक्स डायरेक्शन होता है। इधर पे स्टेटमेंट बताया ना आपको कि हाइड्रा के पास there is no direction no polarity, तो वो किसी भी डायरेक्शन में इंपल्स को ट्रांसफर करता है। So absence of polarity and direction, तो यहाँ पे कोई डायरेक्शन देखने को नहीं मिलता है। What is the shape of cerebral ganglion in planaria? Cerebral मतलब ब्रेन और गैंग्लियन मतलब क्या होता है? Nerve ring. तो प्लेनेरिया जो आपका फ्लैट वर्म है इसका ब्रेन कैसा है? Inverted U shape. So option number C is the right answer. चलो अब हम स्टार्ट करते हैं अपना next topic, that is neural tissue. Neural tissue कौन से कौन से टाइप के सेल से बना है और उन सेल का क्या फंक्शन है, क्या स्ट्रक्चर है। Let us see about this. चलो न्यूरल टिश्यू, जब भी हम बात करते हैं टिश्यू की, टिश्यू बनते हैं आपके डिफरेंट टाइप के सेल्स से, तो हमारा न्यूरल टिश्यू कौन से दो टाइप के सेल्स से बनता है? पहले तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए, it is formed of neurons and neuroglial cells. Neurons are the main structural and functional unit of our nervous system, लेकिन इन स्ट्रक्चर को काम करने के लिए जो इनको हेल्प करता है उन सेल्स को हम बोलते हैं न्यूरोग्लिया सेल्स। तो पहले हम न्यूरॉन के स्ट्रक्चर के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, फिर न्यूरोग्लिया के स्ट्रक्चर के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। अगर मैं एक न्यूरॉन की बात करूं तो हमारा ये वाला जो न्यूरॉन है, ये न्यूरॉन में हमको तीन स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं। देखो इधर पे Neurons are nothing but they are the structural and functional unit of nervous system. ये चीज आपके सीईटी में होती है, ये आप ग्यारहवीं में भी पढ़ चुके हो। और एक मल्टीपोलर न्यूरॉन की अगर हम बात करें तो मल्टीपोलर न्यूरॉन में हमको तीन स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। सेल बॉडी जिसको हम बोलते हैं साइटॉन, दूसरा आता है डेंड्रॉन और तीसरा आता है एक्सॉन वाला region. This is the third part, this is the second part. तो जब हम बात करते हैं सेल बॉडी की, तो सेल बॉडी में आपको क्या क्या चीजें विजिबल होती है? सेल बॉडी के पास एकदम क्लियरली विजिबल साइटोप्लाज्म है। This is the cytoplasm जो आपके सेल बॉडी में प्रेजेंट होता है। आपको क्लियरली विजिबल न्यूक्लियस दिखाई दे रहा है, न्यूक्लियस के अंदर आपका जेनेटिक इंफॉर्मेशन होगा, प्लस इसके अंदर प्रेजेंट होता है आपका स्पेशल न्यूक्लियोलस। ये न्यूक्लियोलस के बारे में मैं इतना हाईलाइट करके क्यों बता रही हूँ, क्योंकि ये जो न्यूक्लियोलस है इससे बनता है आपका निसल्स ग्रैन्यूल्स, और Nissl's granules are very important. Nissl's granules are special type of components जिससे आपका न्यूरोट्रांसमीटर बनता है। मतलब अगर ये न्यूरोट्रांसमीटर नहीं बना तो आपका मैसेज आगे पास नहीं होगा, ठीक है। देखो ये जो न्यूरॉन है, ये जो नर्वस सिस्टम है, आपका जो ब्रेन है ना वो millions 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 of neuron से बना हुआ है। तो एक न्यूरॉन का स्ट्रक्चर समझ में आएगा तो ब्रेन का स्ट्रक्चर समझ में आएगा। तो एक न्यूरॉन का स्ट्रक्चर जब हम पढ़ते हैं तो उसका जो पहला स्ट्रक्चर है that is cyton, जिसको हम सेल बॉडी बोलते हैं। ये नॉर्मल सेल जैसा होता है, इसमें साइटोप्लाज्म है, न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोलस है। न्यूक्लियोलस में आपका स्पेशल प्रोटीन बनता है that is Nissl's granule. Nissl's granule का मेन फंक्शन क्या है? ये स्पेशल टाइप के प्रोटीन कंपोनेंट्स है, क्योंकि ये प्रोटीन कंपोनेंट्स आपका न्यूरोट्रांसमीटर बनाने में हेल्प करते हैं। मैम न्यूरोट्रांसमीटर मतलब क्या होता है? They are chemical messenger, मतलब एक न्यूरॉन से मैसेज दूसरे न्यूरॉन तक लेके जाने का काम यही न्यूरोट्रांसमीटर्स करते हैं। और ये न्यूरोट्रांसमीटर सिर्फ और सिर्फ साइटॉन में देखने को मिलते हैं, बाकी और कहीं देखने को नहीं मिलते हैं। और ये जो साइट निसल्स ग्रैन्यूल्स होते हैं ये थोड़े से ग्रे कलर के होते हैं। कैसे होते हैं ये? They are grey in colour, ये थोड़े से डार्क कलर के होते हैं। इसीलिए अपना जो साइटॉन वाला रीजन है, ये वाला जो रीजन है, देखो ये आपका निसल्स ग्रैन्यूल है, ये निसल्स ग्रैन्यूल ग्रे कलर का होता है, इसीलिए अपने पूरे न्यूरॉन में ये जो साइटॉन वाला रीजन है इसको हम ग्रे मैटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? ग्रे मैटर, क्योंकि ये ग्रे कलर का दिखाई देता है। और अपना जो एक्सॉन है, अभी आगे आप एक्सॉन के बारे में पढ़ोगे तो एक्सॉन में आपका निसल्स ग्रैन्यूल प्रेजेंट ही नहीं होता है, ठीक है। इधर थोड़ा सा ये मिटा देती हूँ, हाँ, यहाँ पे आपका निसल्स ग्रैन्यूल प्रेजेंट ही नहीं होता है, तो there is no Nissl granule. इसके पास से व्हाइट कलर का फैटी टिश्यू होता है, तो इसीलिए इसको हम व्हाइट मैटर बोलते हैं, ठीक है। ये देखो आपका जो न्यूरॉन्स है वो इस तरीके से मैसेज ट्रांसफर करता है। तो पहले मैसेज आपके साइटॉन के पास आता है, साइटॉन के पास स्पेशल प्रोटीन्स हैं, कौन से प्रोटीन्स हैं? निसल्स ग्रैन्यूल, जो उस मैसेज को आगे पास करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो हमने साइटॉन के बारे में समझा, हमने निसल्स ग्रैन्यूल के बारे में समझा।
अब दूसरी बात आती है, देखो ये जो आपका सेल जैसा स्ट्रक्चर था साइटॉन, यहाँ से ये सेल एक्सटेंड हो गया, यहाँ से ये सेल एक्सटेंड हो गया, यहाँ से ये सेल एक्सटेंड हो गया। तो ये जो एक्सटेंडेड ब्रांचेस दिख रहे हैं, अपना हाथ देखो, आपका जो हाथ है ये न्यूरॉन का स्ट्रक्चर है, ये आपका साइटॉन है, और ये जो आपकी फिंगर का बेस है, इधर पे जो हड्डी फील हो रही है ना, ये आपका डेंड्रॉन वाला रीजन है। और डेंड्रॉन के आगे ये जो ब्रांचेस निकले हैं ये आपके डेंड्राइट्स है, और ये जो बड़ा वाला ब्रांच है इसको हम बोलते हैं एक्सॉन वाला रीजन। तो ये साइटॉन है, ये डेंड्रॉन्स है। What are these structure? Dendrons. Dendrons के पास क्या प्रेजेंट होता है? They just contain neurofibrils and Nissl's granules. देखो ये जो निसल्स ग्रैन्यूल्स है, ये निसल्स ग्रैन्यूल्स डेंड्रॉन्स के पास प्रेजेंट होते हैं। प्लस आपके साइटॉन में और एक चीज प्रेजेंट होती है, दैट इज न्यूरोफाइब्रिल्स। ऐसे बहुत सारे पाइप जैसे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, ये देखो ऐसे न्यूरोफाइब्रिल्स प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि जो भी केमिकल मैसेंजर है वो इन न्यूरोफाइब्रिल्स के थ्रू आगे पास होगा, ठीक है। तो neurofibrils and Nissl's granules are present at the base of the dendrons, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आता है आपका एक्सॉन। एक्सॉन कभी भी एक न्यूरॉन से एक ही स्ट्रक्चर बनता है। ये एक्सॉन बाकी के डेंड्रॉन से अलग है क्योंकि ये स्ट्रक्चर बहुत ज्यादा लंबा होता है and it does not contain Nissl's granule. ये चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, Nissl's granule are absent in axon. तो मैं आपको क्या बोल रही हूँ, निसल्स ग्रैन्यूल ग्रे कलर के होते हैं, जिसकी वजह से साइटॉन ग्रे कलर का दिखाई देता है। एक्सॉन के पास निसल्स ग्रैन्यूल है ही नहीं, जिसकी वजह से एक्सॉन व्हाइट कलर का दिखाई देता है। तो हम एक्सॉन को बोलते हैं व्हाइट मैटर और साइटॉन को बोलते हैं ग्रे मैटर, ठीक है। इसके अलावा कभी-कभी आपका जो एक्सॉन है वो नीचे जाके आपको एक्स्ट्रा ब्रांचेस दिखाई देता है, तो ये एक्स्ट्रा ब्रांचेस को आप टीलोडेंड्रॉन्स बोल सकते हो, या कभी-कभी ये एक्स्ट्रा ब्रांच जो है वो एक्स्ट्रा ब्रांच लंबी हो जाती है तो उसको कभी-कभी हम कोलैटरल भी बोलते हैं, ठीक है। और क्या बताया है आपको इधर पे एक्स्ट्रा कि आपका जो एक्सॉन का टर्मिनल ब्रांच है, इधर देखो ये अपना एक्सॉन है, ये अपना एक्सॉन है, ठीक है। तो अगर न्यूरॉन न्यूरॉन आपस में डेंड्रॉन की मदद से कनेक्ट हो रहे हैं तो इसको बोलेंगे डेंड्रोडेंड्राइटिक। क्या बोलेंगे इस कनेक्शन को? डेंड्रोडेंड्रोनिक। अगर ये कैसे एक्सोडेंड्रोनिक, अगर आपका एक्सॉन डेंड्रॉन के साथ कनेक्ट हुआ तो इसको बोलेंगे एक्सोडेंड्रोनिक। ये एक न्यूरॉन है और ये दूसरा न्यूरॉन है, इस न्यूरॉन का एक्सॉन इस न्यूरॉन के डेंड्रॉन के साथ कनेक्ट हुआ तो इसको बोलेंगे एक्सोडेंड्रोनिक। एक्सोएक्सोनिक क्या होता है? Axon is connected with axon. और एक्सोसोमैटिक क्या होता है? ये आपका एक्सॉन इस सेल के साइटॉन से कनेक्ट हुआ, साइटॉन मतलब उसका सेल बॉडी, सेल बॉडी को सोमैटिक पार्ट बोलते हैं। तो ऐसे आपको दो न्यूरॉन्स के बीच में अलग अलग टाइप का कनेक्शन देखने को मिलता है और ये अपने पूरे नर्वस सिस्टम में प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब अगर हम साइटॉन्स की बात करें, मतलब ये बीच वाले रीजन की अगर हम बात करें, तो ज्यादा करके ये साइटॉन वाला रीजन हमको ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के इंटरनल स्ट्रक्चर में दिखाई देता है, ठीक है।
आपका जो एक्सॉन है, ये ये देखो जहां पे सबसे ज्यादा साइटॉन प्रेजेंट होगा, जहां पे ग्रे मैटर ज्यादा होता है, उस रीजन को हम बोलते हैं बेसल गैंग्लिया। क्या बोलते हैं उस रीजन को हम? Basal ganglia. ये देखो उसको हम बोलते हैं बेसल न्यूक्लियाई। जहां पे आपका ग्रे मैटर ज्यादा होता है, जहां पे आपका साइटॉन वाला रीजन ज्यादा होता है। अगर हम एक्सॉन की बात करें तो एक्सॉन्स के पास ना आउटर लेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए, देखो मैंने क्या बोला कि they don't have Nissl's granule. ये देखो इसके पास पूरा निसल ग्रैन्यूल है, इसीलिए ये ग्रे कलर का दिखाई देता है। इधर पे निसल्स ग्रैन्यूल नहीं है तो ये व्हाइट कलर का दिखाई देता है। और एक रीजन है ये व्हाइट कलर का क्यों दिखाई देता है, क्योंकि इसके पास ना यहाँ पे स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं। इन सेल्स को बोलते हैं श्वान सेल्स। क्या बोलते हैं इनको? शेजवान नहीं, श्वान सेल्स। ये श्वान सेल्स एक स्पेशल टाइप का माइलिन शीथ बनाते हैं। ये माइलिन शीथ फैटी टिश्यू से बनती है, लिपिड और फैटी टिश्यू से, ठीक है। तो कुछ न्यूरॉन्स ऐसे होते हैं जिनके पास माइलिन शीथ होती है और कुछ न्यूरॉन्स ऐसे होते हैं जिनके पास माइलिन शीथ नहीं होती है। जिनके पास माइलिन शीथ होती है ऐसे न्यूरॉन्स को माइलिनेटेड न्यूरॉन बोलते हैं या मेड्यूलेटेड न्यूरॉन बोलते हैं। और जिनके पास माइलिन शीथ नहीं होती है, देखो इधर पे माइलिन शीथ नहीं है, तो ऐसे न्यूरॉन को अनमाइलिनेटेड बोलते हैं या नॉन मेड्यूलेटेड बोलते हैं, ठीक है। तो इसके पास माइलिन शीथ है, इसके पास माइलिन शीथ नहीं है। मैम माइलिन शीथ का क्या यूज है मैं बताती हूँ, पर उसके अलावा ये वाला न्यूरॉन हो या ये वाला न्यूरॉन हो, दोनों के पास माइलिन शीथ हो या ना हो, एक लेयर दोनों में कॉमन होती है और वो है न्यूरिलेमा। मतलब समझो इसके पास भी एक एक्स्ट्रा लेयर रहेगी जिसको हम बोलेंगे न्यूरिलेमा, और इसके पास भी एक एक्स्ट्रा लेयर है जिसको हम बोलेंगे न्यूरिलेमा। तो ये लेयर दोनों में कॉमन है, ये लेयर दोनों में कॉमन है, न्यूरिलेमा वाली लेयर। देखो this layer it is present either in non medullated और मेडुलेटेड, ये दोनों नर्व में प्रेजेंट होता है। See this layer I am talking about. तो जिस न्यूरॉन में माइलिन शीथ होता है और उसमें न्यूरिलेमा भी होता है तो वो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। देखो ये आपका माइलिन शीथ है और ये आपका न्यूरिलेमा वाला लेयर है। तो न्यूरिलेमा लेयर्स के अलग अलग टाइप्स होते हैं, ठीक है। एक सिंगल न्यूरॉन को हम फैसिक्यूल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? फैसिक्यूल। फैसिक्यूल। एक सिंगल न्यूरॉन को हम फैसिक्यूल बोलते हैं। इधर पे देखो दिया है, the connective tissue covering around a nerve fascicule is called endoneurium. तो ये आपका जो सिंगल न्यूरॉन है, इसके बाहर जो आपको न्यूरिलेमा का लेयर दिखाई दे रहा है, उस न्यूरिलेमा के लेयर को एंडोन्यूरियम बोलते हैं। ऐसे बहुत सारे न्यूरॉन्स का बंडल जब एक बंडल में पैक हो जाता है तो उसको पेरीन्यूरियम बोलते हैं। और ऐसे बहुत सारे पेरीन्यूरियम जब एक बंडल में पैक हो जाते हैं तो ये बाहर वाले बंडल को एपिन्यूरियम बोलते हैं, ठीक है। So this is the structure of your nervous system. मतलब there are millions and billions of neurons, जो न्यूरॉन से आपका नर्वस सिस्टम बनता है।
तो एक न्यूरॉन के बाहर की जो लेयर है एंडोन्यूरियम, ऐसे बहुत सारे न्यूरॉन्स जब एक बंडल में पैक हो जाते हैं पेरीन्यूरियम, और ऐसे बहुत सारे बंडल्स जब एक साथ पैक हो जाते हैं तो उसको बोलते हैं एपीन्यूरियम। और इनके बीच बीच में ऑक्सीजन सप्लाई करने के लिए और वेस्ट कलेक्ट करने के लिए हमारे ब्लड वेसल्स भी प्रेजेंट होते हैं। तो ये आपका एंडोन्यूरियम, पेरीन्यूरियम और एपीन्यूरियम, इसके ऊपर आपको सीईटी क्वेश्चन पूछा जाता है। प्लस ब्लड सप्लाई करने के लिए they also have blood vessels in between them. हाँ, तो यहाँ पे मैं आपको क्या बता रही थी कि मैम ये मेड्यूला होने से या ना होने से क्या फर्क पड़ता है, what is the function of this myelin sheath. Myelin sheath होने से आपका जो नर्व इंपल्स है वो फास्ट हो जाता है। Conduction of impulse in the medullated nerve is 50 times faster than in non medullated nerve. इसको ब्रैकेट में डाल के डबल स्टार मार्क करो, ये बोर्ड में भी आता है, सीईटी में भी आता है। आपके मेड्यूलेटेड नर्व में जो प्रोसेस है वो 50 गुना ज्यादा तेजी से जाता है as compare to non medullated nerve. कैसे, ये वाला वीडियो देखो, ये आपका नॉन मेड्यूलेटेड है, इसके पास माइलिन शीथ नहीं है, they don't have myelin sheath. इधर पे माइलिन शीथ प्रेजेंट है। इसका इंपल्स देखो और इसका इंपल्स देखो कितना फर्क है। ये इंपल्स 50 टाइम्स फास्टर है और ये इंपल्स बहुत ज्यादा स्लो होता है। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, ऐसा इमेजिन करो कि आप सैक रेस खेल रहे हो, आपने अपने पैर में गोनी डाली है और आप गोनी से जंप कर करके आगे जा रहे हो, तो जंप करके आप ज्यादा डिस्टेंस कवर करोगे, और वही अगर आप चल चल के आगे जाओगे तो आप कम डिस्टेंस कवर करोगे सेम टाइम में। तो यहाँ पे मैसेज जंप कर करके आगे जाता है, जिसकी वजह से ये जल्दी पहुंच जाता है दूसरे न्यूरॉन तक, जबकि ये मैसेज धीरे धीरे चल चल के आगे जाता है, जिसकी वजह से ये मैसेज स्लो होता है। तो ये वन is to fifty का रेशियो दिखाता है। मेड्यूलेटेड न्यूरॉन्स फिफ्टी टाइम्स ज्यादा फास्ट होते हैं as compare to non medullated neurons. तो I hope आपको यहाँ तक अच्छे से समझ में आया है, ठीक है। अब बात करते हैं न्यूरोग्लियल सेल्स की। दो टाइप के न्यूरोग्लियल सेल्स होते हैं, एक जो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के लिए काम करते हैं, एक जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम के लिए काम करते हैं। ध्यान से सुनो, जब भी वर्ड आएगा सेंट्रल नर्वस सिस्टम, मतलब हम बात करेंगे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड की। देखो हमारी बॉडी में वैसे तो सारे ऑर्गन्स इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुछ ऐसे ऑर्गन्स हैं जो वीआईपी ऑर्गन्स हैं, जैसे कि heart, lungs, liver, brain, spinal cord, ठीक है। स्किन ये अपनी टेम्पररी ऑर्गन है, स्किन थोड़ा बहुत डैमेज हो जाता है चल जाता है, लेकिन हार्ट में डैमेज नहीं होना चाहिए, ब्रेन में डैमेज नहीं होना चाहिए, स्पाइनल कॉर्ड में डैमेज नहीं होना चाहिए। So these are VIP organs of our body. तो वैसे ही ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड अपने वीआईपी ऑर्गन्स हैं। तो वीआईपी ऑर्गन्स का भी सेम काम होता है, बट उनके लिए अलग से सेल्स होते हैं और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के लिए अलग से सेल्स होते हैं। वीआईपी ऑर्गन यानी ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के पास चार न्यूरोग्लियल सेल्स होते हैं जो आपको ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के न्यूरॉन्स में हेल्प करते हुए दिखाई देंगे। तो इसका पहला टाइप का सेल आता है oligodendrocyte. Oligodendrocyte central nervous system में प्रेजेंट होता है।
ये क्या करता है, ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम के न्यूरॉन्स में माइलिन शीथ बनाने का काम करता है। माइलिन शीथ फैटी टिश्यू से बनी है तो ये इंसुलेशन प्रोवाइड करती है। ये देखो, ये आपके ओलिगोडेंड्रोसाइट है। ओलिगो मतलब क्या होता है कि इनके पास बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं और ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम के न्यूरॉन के बाहर माइलिन शीथ बनाते हैं। बस इतना ही आपको क्वेश्चन में पूछा जाता है। What is the function of oligodendrocyte? तो ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम के न्यूरॉन में माइलिन शीथ बनाता है। फिर सेकेंड टाइप का न्यूरॉन कौन सा आता है? ब्रेन मैक्रोफाज, जिसको हम माइक्रोग्लिया सेल बोलते हैं। तो देखो ये आपका माइक्रोग्लिया सेल है, इसको हम मैक्रोफाज भी बोलते हैं क्योंकि आपके नर्वस सिस्टम में अगर कोई न्यूरॉन मर गया, कोई सेल मर गया, तो उस कचरे को जमा करके, उस डेब्रिस को जमा करके फेंक देना, डिस्कार्ड कर देना, ये काम होता है आपके माइक्रोग्लिया का। तो ये ब्रेन का कचरा जमा करता है। फिर तीसरे टाइप का सेल कौन सा आता है? एस्ट्रोसाइट। एस्ट्रोसाइट स्टार शेप के सेल्स हैं, ये अपने स्टार शेप के सेल्स हैं। इसको हम ब्लड ब्रेन बैरियर भी बोलते हैं। इसका मेन काम है आपका जो भी ब्लड आता है, ब्लड में से जो भी न्यूट्रिएंट्स आप नर्वस सिस्टम के लिए लेके आए हो, इस न्यूट्रिएंट्स को हम सीएसएफ बोलते हैं। तो पहले इस ब्लड को चेक करना कि कहीं इसमें कोई पैथोजन तो नहीं है, कोई ड्रग्स तो नहीं है, कोई टॉक्सिक सब्सटेंस तो नहीं है। ये सब चेक करने के बाद उसको सेंट्रल नर्वस सिस्टम के न्यूरॉन्स को देना, ये काम होता है आपके एस्ट्रोसाइट्स का। तो एस्ट्रोसाइट्स वो बाउंसर है, जैसे क्लब के बाहर बाउंसर होते हैं जो पहले आपकी चेकिंग करते हैं, आपकी आईडी चेक करते हैं, सब चेक करते हैं, फिर आपको अंदर एंट्री देते हैं, वैसे अपने ये एस्ट्रोसाइट्स है। ये सब कुछ चेक करने के बाद ही आपके सीएसएफ को आगे पास करते हैं न्यूरॉन्स के लिए। सो इसको हम बोलते हैं ब्लड और ब्रेन के बीच का बैरियर, बीबीबी सेल्स, ठीक है। They are known as the blood brain barrier. और लास्ट में आता है आपका एपेंडाइमल सेल्स। देखो नॉर्मल जो न्यूट्रिएंट्स है वो तो ब्रेन को ब्लड से मिलता है, लेकिन कभी-कभी जब बॉडी का एक्सीडेंट हो जाता है, चोट लग जाती है, बॉडी कोमा में चली जाती है, तो आपका जो हार्ट है ये नॉर्मल पंपिंग करना बंद कर देता है। ऐसे केस में अगर बॉडी से ब्लड नहीं पहुंच पा रहा है ब्रेन तक तो इंसान मर जाएगा, ब्रेन डेड हो जाएगा। लेकिन ब्रेन इतने जल्दी डेड नहीं होता है क्योंकि ब्रेन बहुत ही ज्यादा समझदार ऑर्गन है, वो अपना बैकअप रेडी रखता है। तो समझो गलती से अगर बॉडी से ब्लड नहीं आ पाया, न्यूट्रिएंट्स नहीं आ पाए, तो ब्रेन अपने खुद के न्यूट्रिएंट्स वाले सेल बना के रखता है, जो कि है एपेंडाइमल सेल्स। जो न्यूट्रिएंट्स हमारे ब्रेन को ब्लड से मिलता है वो सेम न्यूट्रिएंट्स एपेंडाइमल सेल से मिलता है। तो एपेंडाइमल सेल्स ये अपने ब्रेन का खुद का बैकअप है जो इसको सीएसएफ बनाने में हेल्प करता है। मतलब एपेंडाइमल सेल से जो सीएसएफ बनता है वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम को दिया जाता है, लेकिन ये बैकअप है, मतलब मेन खाना तो वो बॉडी के ऊपर ही डिपेंड करता है ब्रेन पर। अगर समझो ब्रेन से खाना नहीं पहुंच पाया तो बैकअप के लिए एपेंडाइमल सेल्स हेल्प करते हैं। तो देखो एपेंडाइमल सेल्स जहां जहां पे ब्रेन की कैविटी होती है, खाली एम्प्टी स्पेस प्रेजेंट होती है, वहां पे हमको एपेंडाइमल सेल्स देखने को मिलते हैं, क्योंकि ये एपेंडाइमल सेल्स ब्रेन में कहीं पे भी कैविटी प्रेजेंट नहीं रहने देते, वहां पे ये पूरा सीएसएफ भर देते हैं, लिक्विड से भर देते हैं। तो ये है आपका एपेंडाइमल सेल्स का फंक्शन। यहाँ तक सबको सब कुछ क्लियर है पक्का? चल कुछ एमसीक्यूज देखते हैं। तो पहला ही क्वेश्चन आपको पूछा गया है, identify the type of neuroglial cell. कौन से टाइप का न्यूरोग्लियल सेल दिखाई दे रहा है ये? अब भी पढ़ा, एस्ट्रोसाइट मतलब स्टार शेप सेल्स, श्वान सेल्स ऐसे होते हैं हॉट डॉग जैसे। ओलिगोडेंड्रोसाइट्स, ओलिगो मतलब मल्टीपल ब्रांचेस, तो इसमें मल्टीपल ब्रांचेस तो दिखाई नहीं दे रही हैं ऐसे ऐसे ऐसे, तो this is ependymal cell, right, जो सीएसएफ बनाता है। Next, dash are processes arising from cyton. तो साइटॉन से कौन सा प्रोसेस निकलता है? ये आपका हाथ जो है, this is your cyton, तो साइटॉन से एक्सॉन भी निकलता है, ठीक है, साइटॉन से डेंड्रॉन्स भी निकलता है, ये डेंड्रॉन्स है, और साइटॉन से ही एस्ट्रोसाइट्स बना है ना। एस्ट्रोसाइट्स मतलब ये आपका साइटॉन है, ये आपका साइटॉन है मेन, और इससे ही ऐसे बहुत सारी ब्रांचेस निकली है ना। देखो एस्ट्रोसाइट सेल कैसा दिखाई देता है, ये एस्ट्रोसाइट है, ये बीच का साइटॉन है, तो साइटॉन से ही बहुत सारी ब्रांचेस निकली है ना। तो astrocytes are also nothing but they are formed from astrocytes, so all of this. Next, which of the following is true for axon? Axon का क्या फंक्शन होता है? They carry impulse away from the cyton, this is true. देखो ये वीडियो देखो, एक्सॉन का मेन काम क्या है? ये एक्सॉन है आपका, this is your axon. तो एक्सॉन का मेन काम क्या है? साइटॉन से वो मैसेज दूर लेके जाते हैं, they carry message away from the cyton. तो पहला फंक्शन, पहला पॉइंट राइट है, they carry message away from the cyton, this is true. They carry impulse from dendrons to cytons, no. They further branch into dendrites, no. Axon का जो ब्रांच है उसको टीलोडेंड्रॉन बोलते हैं। They are present in neuroglial cells, no. आपके न्यूरोग्लियल सेल्स में आपको कहीं पे भी एक्सॉन दिखाई नहीं देगा, यहाँ पे भी एक्सॉन नहीं है, यहाँ पे भी एक्सॉन नहीं है, यहाँ पे भी एक्सॉन नहीं है। So only option number one is true, ठीक है। Next, terminally the axon, axon gives out branches called as. तो एक्सॉन के जो ब्रांचेस होते हैं वो ब्रांचेस को हम क्या बोलते हैं? कोलैटरल्स। ये देखो इधर पे दिया है ना, एक्सॉन अपना टर्मिनल ब्रांचेस बनाता है कभी कभी। The axon may give out lateral branches called as collaterals. मतलब अगर समझो ये आपका न्यूरॉन है, यहाँ से अगर दूसरी ब्रांच निकली तो इस ब्रांच को कोलेटरल बोलेंगे क्योंकि ये लेटरल ब्रांच है, ये ब्रांच बाजू में है। लेकिन अगर टर्मिनल ब्रांच बोला है तो उसको हम टीलोडेंड्रॉन बोलेंगे क्योंकि ये एंड से निकला है। तो टर्मिनल ब्रांच को टीलोडेंड्रॉन बोलते हैं, और अगर यहाँ साइड से कोई ब्रांच निकल रही है तो इसको कोलेटरल बोलते हैं। This is collateral, this is telodendrons. तो अगर टर्मिनल ब्रांच बोला है तो टीलोडेंड्रॉन्स आएगा, और अगर लेटरल ब्रांच बोला है तो कोलेटरल आएगा। तो इधर टर्मिनल ब्रांच बोला है ना, टर्मिनली, तो टीलोडेंड्रॉन्स, टी टी, ठीक है। Next, impulse transported by medullated nerve is how many times faster than non medullated nerve? One is to fifty. आपका मेडुलेटेड नर्व कितना फास्ट इंपल्स दिखाता है? 50 टाइम्स फास्टर। आपका connective tissue covering around और नर्व फैसिक्यूल, एक सिंगल न्यूरॉन के बाजू में जो कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट है उस लेयर को क्या बोलते हैं? एंडोन्यूरियम। एक फैसिक्यूल, नर्व फैसिक्यूल मतलब वन न्यूरॉन, एक न्यूरॉन के बाहर जो लेयर प्रेजेंट है, देखो ये वाला क्वेश्चन पूछा है, एक न्यूरॉन के बाहर जो लेयर प्रेजेंट है उसको क्या बोलते हैं? एंडोन्यूरियम। बहुत सारे फैसिक्यूल बंडल के बाहर जो लेयर होती है उसको बोलते हैं पेरीन्यूरियम। ठीक है, एक सिंगल न्यूरॉन के बाहर कोई लेयर है तो उसको एंडोन्यूरियम बोलेंगे। ठीक है, ओके, चलो अब देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक। I hope आपको अभी तक सब कुछ अच्छे से समझ में आया है। ठीक है, मैं काफी स्लो जा रही हूँ, अब इजी इजी वाला पार्ट है तो अच्छे से समझेंगे। ठीक है, चलो let's see what is given in the next topic, that is synapse. इस वर्ड का मतलब क्या होता है? सबसे पहली बात तो सिनैप्स मतलब होता है it is a junction between two nerve cells जिसका छोटा सा गैप प्रेजेंट होता है जहां से आप मैसेज ट्रांसमिट करते हो। तो ये देखो, ये आपका एक न्यूरॉन है, ये आपका दूसरा न्यूरॉन है, दोनों न्यूरॉन के बीच में जहां पे दोनों आपस में एक दूसरे के साथ मैसेज एक्सचेंज करने वाले हैं। ये देखो, ये एक न्यूरॉन है, ये दूसरा न्यूरॉन है, ये न्यूरॉन अपना मैसेज दूसरे न्यूरॉन को दे रहा है, तो इन दोनों के बीच में जो गैप है उस गैप को हम सिनेप्टिक क्लेफ्ट बोलते हैं और उस एसोसिएशन को हम बोलते हैं synapse. So synapse is nothing but it is the junction point जहां पे आपका एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन को मैसेज पास करता है। अभी एक जो न्यूरॉन होता है उस न्यूरॉन के पास कुछ प्रॉपर्टीज होनी चाहिए जिससे हमको पता चलता है कि ये न्यूरॉन एक्टिव है या नहीं है। तो किसी भी न्यूरॉन के पास पहली प्रॉपर्टी कौन सी होती है? एक्साइटेबिलिटी या इरिटेबिलिटी, यानी कि जो न्यूरॉन मैसेज रिसीव करके एक्साइटेड स्टेट में जा सकता है उस प्रॉपर्टी को बोलते हैं एक्साइटेबिलिटी। और मैसेज रिसीव करने के बाद वो मैसेज सिर्फ अपने पास नहीं रखेगा, वो मैसेज को आगे पास करेगा, तो उस प्रॉपर्टी को बोलते हैं कंडक्टिविटी। मैसेज को आगे पास करने के लिए उस न्यूरॉन का कुछ मिनिमम थ्रेशोल्ड लेवल होना चाहिए। जैसे एक सिंपल एग्जांपल देती हूँ, अभी ठंडी का मौसम चालू है तो घर पे सुबह सुबह बहुत अच्छे से नींद आती है, तो जब सुबह सुबह आप मम्मी को बोलते हो मुझे छह बजे उठा देना, तो मम्मी आपको फाइव फोर्टी फाइव से उठाना चालू कर देती है कि उठ जा छह बज गए, उठ जा छह बज गए। मम्मी की बात का आप पे कुछ असर नहीं होता है, मम्मी एक बार उठाएगी कुछ असर नहीं हुआ, दो बार उठाएगी कुछ असर नहीं हुआ, लेकिन एक बार मम्मी अगर पापा का नाम ले लेती है तो आप फटाक से उठ के बैठ जाते हो। या फिर मतलब घर पे जो सबसे स्ट्रिक्ट इंसान है वो अगर एक बार आके आपको बोल दिया कि उठ जाओ टाइम हो गया है, तो आप फटाक से उठ के बैठ जाते हो। तो जब आपको छोटा छोटा सिग्नल देते हैं, मतलब मम्मी जब आपको उठाती है तो आप नहीं उठते हो, ऐसे स्टिमुलस को बोलते हैं वीक स्टिमुलस, जिसको हम बोलते हैं सबलिमिनल स्टिमुलस। तो सबलिमिनल स्टिमुलस की वजह से आपका न्यूरॉन कभी एक्साइटेड नहीं होगा। लेकिन जब आपके न्यूरॉन को स्ट्रॉन्ग स्टिमुलस मिलता है तो उस स्टिमुलस को बोलते हैं सुप्रालिमिनल स्टिमुलस। सुप्रालिमिनल स्टिमुलस की वजह से ही अपना न्यूरॉन एक्साइटेड स्टेट में जाता है, जिसकी वजह से मैसेज आगे पास होता है। ठीक है, इसके अलावा समेशन इफेक्ट क्या होता है कि समझो मम्मी भी आपकी बहुत ढीठ है, आप अगर नहीं उठोगे तो मम्मी भी पीछे पड़ी रहेगी, मम्मी बार बार आके बोलेगी उठ जा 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 उठ जा। पचास बार बोलने के बाद तो आप उठ ही जाओगे, क्योंकि अब नींद तो टूटी गई है, वैसे भी नींद नहीं लगने वाली है। तो that is called summation effect. मतलब एक वीक स्टिम्युलस से आपका न्यूरॉन एक्साइटेड नहीं होगा, लेकिन जब बैक टू बैक बहुत सारे वीक स्टिम्युलस एक साथ आपको दिए जाए तो फिर वो न्यूरॉन एक्टिवेट होकर आगे मैसेज को ट्रांसमिट कर सकता है, उसको बोलते हैं समेशन इफेक्ट। समेशन इफेक्ट के बाद आता है ऑल और नन लॉ, मतलब या तो आपका न्यूरॉन एक्साइटेड होगा या तो एक्साइटेड नहीं होगा। मतलब ऐसा कभी नहीं होगा कि इंपल्स ट्रांसमिट हो रहा है और ट्रांसमिट होते होते इधर रुक गया, ऐसा कभी नहीं होता है। या तो आपका न्यूरॉन पूरा मैसेज पास करता है या तो बिल्कुल पास नहीं करता है, तो इसको बोलते हैं ऑल और नन लॉ। रिफ्रैक्टरी पीरियड और सिनेप्टिक डिले मतलब क्या होता है, आपका फर्स्ट न्यूरॉन से जो भी मैसेज सेकंड न्यूरॉन के पास जा रहा है, तो यहाँ पे जितना टाइम लगता है इस मैसेज को इधर आने के लिए जितना टाइम लगता है, उस टाइम को हम बोलते हैं synaptic delay. 0.3 to 0.3 to 0.5 milliseconds का टाइम, ये टाइम लगता है एक सिनेप्स को क्रॉस करने के लिए। और जब तक ये मैसेज आगे नहीं चला जाता तब तक दूसरा इंपल्स इधर पे रुका रहेगा। तो जो दूसरा इंपल्स यहाँ पे आके रुका हुआ है उस पीरियड को बोलते हैं, वो जो मिली सेकेंड्स का पीरियड होता है उस पीरियड को बोलते हैं रिफ्रैक्टरी पीरियड। समझ में आया? सिनेप्टिक डिले मतलब क्या होता है, एक न्यूरॉन से मैसेज दूसरे न्यूरॉन तक जाने का टाइम, और जब तक ये पूरा मैसेज इधर नहीं आ जाता तब तक दूसरा मैसेज आगे नहीं आएगा। तो यहाँ पे ये मैसेज जो रुका हुआ है इसको बोलते हैं रिफ्रैक्टरी पीरियड। ठीक है, नेक्स्ट होता है सिनेप्टिक फैटीग। ये क्या होता है, आपका न्यूरॉन थक जाता है क्योंकि उसके पास आपके न्यूरोट्रांसमीटर्स खत्म हो जाते हैं, तो कुछ टाइम के लिए आपका मैसेज आगे पास होना स्टॉप हो जाता है। कभी कभी होता है ना मसल में अचानक से क्रैम्प आ जाता है, यानी कि वो सिनेप्टिक फैटीग की वजह से हुआ है क्योंकि आपका मसल को मैसेज आगे नहीं मिल रहा है। वेलोसिटी मतलब क्या होता है, आपके न्यूरॉन्स के पास करने की कैपेसिटी। ये देखो, ये नॉन मेडुलेटेड नर्व फाइबर है, ये मेडुलेटेड नर्व फाइबर है। इसमें मैसेज कितने फटाफट जा रहा है क्योंकि ये एक नोड ऑफ रेनवायर से दूसरे नोड ऑफ रेनवायर रीजन के बीच में रहता है। ये आपका एक्सॉन वाला रीजन है, ये माइलिन शीट है, ये माइलिन शीट है, इसके बीच का जो गैप है इसको नोड ऑफ रेनवायर बोलते हैं। तो माइलिनेटेड नर्व में नोड ऑफ रेनवायर के बीच में आपका मैसेज जंप कर करके जाता है, तो यहाँ मैसेज फास्ट ट्रांसमिट होता है, यहाँ पे मैसेज स्लो ट्रांसमिट होता है। ठीक है, तो वेलोसिटी मतलब क्या होती है, आपके मैसेज ट्रांसपोर्ट करने की कैपेसिटी। तो ये हमने अभी पढ़ा कि अपना जो मेडुलेटेड नर्व फाइबर होता है उसमें अपना ट्रांसमिशन फास्ट होता है as compare to non medullated, क्योंकि मेडुलेटेड नर्व फाइबर में आपका मैसेज एक नोड ऑफ रेनवायर से दूसरे नोड ऑफ रेनवायर के ऊपर जंप करता है, और नॉन मेडुलेटेड नर्व फाइबर में क्या होता है, मैसेज बहुत ही ज्यादा स्लो होता है। अगर हम होम्योथर्म्स यानी वार्म ब्लडेड एनिमल्स की बात करें तो वार्म ब्लडेड एनिमल्स में ये जो मैसेज ट्रांसपोर्ट करने की कैपेसिटी होती है ये स्पीड काफी ज्यादा फास्ट होती है। आपको सीईटी में क्वेश्चन पूछा जाता है कि ह्यूमंस में अगर हम कंपेयर करें, ह्यूमंस में अगर हम कंपेयर करें तो वॉलेंटरी फाइबर्स का स्पीड कितना होता है, 100 to 120 metre per second in humans. Metre मतलब लेंथ ऑफ न्यूरॉन्स, यहाँ पे मीटर मतलब किसका लेंथ कंपेयर किया गया है, न्यूरॉन्स का लेंथ। ये आपका एक न्यूरॉन, ये आपका दूसरा न्यूरॉन, ये आपका तीसरा न्यूरॉन, ऐसे करते करते मिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स से आपका एक लंबा सा चेन बनता है जिससे आपका ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड बनता है। तो आपका जो भी मैसेज ट्रांसफर हो रहा है उसकी स्पीड बताई गई है। वॉलेंटरी फाइबर्स में कितने स्पीड से मैसेज ट्रांसमिट होता है, 120 मीटर पर सेकेंड। और जो नॉन वॉलेंटरी फाइबर्स है या इनवॉलेंटरी फाइबर्स है इनमें कितने मैसेज, कितने स्पीड से मैसेज ट्रांसमिट होता है, 10 टू 20 मीटर। ऐसा क्यों, इसमें स्लो क्यों है? क्योंकि बेटा जो इनवॉलेंटरी ऑर्गन्स है जैसे आपका हार्ट, आपका स्टमक, आपका लंग्स, आपका लिवर, ये ऑर्गन तो पैदा होने से लेके मरने तक काम करते रहेंगे। वॉलेंटरी फाइबर्स सिर्फ आपकी इच्छा के हिसाब से काम करते हैं। जैसे किसी को चमाट मारना है तो आपका हाथ सिर्फ उस टाइम पे मूव होएगा, तो this is voluntary movement. तो उस टाइम पे मेरा मैसेज फास्ट ट्रांसमिट होना चाहिए, ऐसे स्लो मोशन में किसी को नहीं मारेंगे ना, लेकिन आपका लंग्स और लिवर ये आपकी जिंदगी भर काम करने वाला है, तो इसको जल्दी जल्दी काम करा के क्या फायदा, वो आराम से पूरा जिंदगी भर काम करेगा, धीरे धीरे काम करेगा। तो वॉलेंटरी नर्व फाइबर्स का स्पीड 120 मीटर पर सेकेंड होता है और इनवॉलेंटरी नर्व फाइबर्स का स्पीड 10 टू 20 मीटर पर सेकेंड होता है। अभी अगर हम न्यूरॉन्स की बात करें तो ये आपका जो एक न्यूरॉन है और ये दूसरा न्यूरॉन है, इसके बीच में जो गैप होता है, ये गैप कितना होता है, अप्रोक्सीमेटली 30 नैनोमीटर्स का। सिनेप्टिक क्लेफ्ट का गैप कितना होता है, 30 नैनोमीटर्स। और इधर का केमिकल इधर भेजने में कितना टाइम लगता है, 0.3 टू 0.5 मिली सेकेंड्स। इसको बोलते हैं सिनेप्टिक डिले, 0.3 टू 0.5 मिली सेकेंड्स, ठीक है, ओके। इसके अलावा आपका जो न्यूरॉन मैसेज लेकर आता है, इस न्यूरॉन को बोलते हैं पोस्ट सिनैप प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन, जो मैसेज लेकर आ रहा है, और जो न्यूरॉन मैसेज रिसीव कर रहा है उस न्यूरॉन को बोलते हैं पोस्ट सिनेप्टिक न्यूरॉन। यहाँ तक सबको अच्छे से समझ में आया है। अब देखो, जो इंपल्स है वो दो टाइप का होता है। Types of synapses are of two types, electrical synapse और केमिकल सिनैप्स। इलेक्ट्रिकल सिनैप्स और केमिकल सिनैप्स दोनों में मैसेज आता है, बट फर्क क्या है, केमिकल सिनैप्स के पास स्पेशल स्ट्रक्चर होते हैं वेसिकल्स, जिनके अंदर आपके न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं। इलेक्ट्रिकल सिनैप्स में आयंस का फ्लो होता है, यहाँ पे भी आयंस का फ्लो होता है। यहाँ पे गैप जंक्शन 3.8 नैनोमीटर का होता है, यहाँ पे जो गैप होता है ये 30 नैनोमीटर का होता है। ये प्रोसेस फास्ट होता है, ये प्रोसेस कंपेरेटिवली स्लो होता है क्योंकि इधर पे गैप ज्यादा है। यहाँ पे न्यूरोट्रांसमीटर्स इन्वॉल्व है, यहाँ पे न्यूरोट्रांसमीटर्स इन्वॉल्व नहीं है। तो दोनों के बीच का, ये देखो, दोनों के बीच का अगर डिस्टिंग्विश बिटवीन देखो तो दोनों का स्पीड अलग अलग है, दोनों के बीच में गैप अलग अलग है। यहाँ 4 नैनोमीटर्स है, यहाँ 30 नैनोमीटर्स है। दोनों के बीच में यहाँ पे आयंस एक्सचेंज होते हैं, यहाँ पे केमिकल मैसेज सेंड किया जाता है, न्यूरोट्रांसमीटर्स। यहाँ पे इंटरमीडिएट्स इन्वॉल्व नहीं है, यहाँ पे इंटरमीडिएट्स इन्वॉल्व है जैसे कि सिनेप्टिक वेसिकल्स। और ये जो आपका इलेक्ट्रिकल सिनैप्स है ये दोनों डायरेक्शन में मैसेज ट्रांसमिट कर सकता है। केमिकल सिनैप्स मैसेज को सिर्फ एक ही डायरेक्शन में भेजता है, इधर से इधर, ये उल्टा कभी नहीं होता है, बट ये दोनों डायरेक्शन में हो सकता है। So this is the difference between electrical and chemical synapse. Chemical synapse को अगर हम डिटेल में समझने की कोशिश करें तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है, जब आपके न्यूरॉन के पास मैसेज आता है तो अपने जो कैल्शियम चैनल्स है, ये कैल्शियम चैनल्स ओपन होते हैं, जिसके वजह से ये कैल्शियम जाके सिनेप्टिक वेसिकल के साथ चिपक जाता है। सिनेप्टिक वेसिकल हैवी होके आपके सिनेप्टिक मेम्ब्रेन के साथ चिपकता है, जिसकी वजह से वो अपने न्यूरोट्रांसमीटर्स को नीचे छोड़ देता है। इधर पे देखो, पहला स्टेप क्या हो रहा है, इधर पे आपका चैनल ओपन हुआ, चैनल ओपन होके कैल्शियम आयंस अंदर आए, कैल्शियम आयंस अंदर आए तो सिनेप्टिक वेसिकल्स के साथ चिपके, सिनेप्टिक वेसिकल्स हैवी होके नीचे चले गए, मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज हुए, इन्होंने अपना न्यूरोट्रांसमीटर्स बाहर रिलीज कर दिया, न्यूरोट्रांसमीटर्स का एक्सोसाइटोसिस किया। अब ये न्यूरोट्रांसमीटर्स अपने अपने रिसेप्टर्स के साथ जाके बाइंड करेंगे, जिसके वजह से आपका जो भी मैसेज है, प्रोसेस को ऑन करना है तो प्रोसेस ऑन होगा, प्रोसेस को ऑफ करना है तो प्रोसेस ऑफ होगा। डिपेंड करता है कि आप कौन से टाइप का न्यूरोट्रांसमीटर ले रहे हो। जैसे कि अगर आप सुबह सुबह सो के उठ रहे हो तो सेरोटोनिन न्यूरोट्रांसमीटर होगा, ठीक है, और अगर आप रात को सोने जा रहे हो तो मेलाटोनिन न्यूरोट्रांसमीटर होगा। तो डिपेंड करता है कि आपने कौन से टाइप का न्यूरोट्रांसमीटर बनाया।
एक बार आपका मैसेज पूरा ट्रांसफर हो गया तो जैसे होटल में एक इंसान जब खा के जाता है तो दूसरे इंसान को बिठाने से पहले वेटर आके टेबल साफ करता है, तो वैसे ही सेकंड मैसेज आने से पहले यहाँ पे जो पहले वाला न्यूरोट्रांसमीटर है वो अपने को साफ करना रहेगा। तो वो साफ करने के लिए यहाँ पे एक स्पेशल एंजाइम प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं कोलाइन एस्टरेज। ये कोलाइन एस्टरेज आके क्या करता है, जो आपके पहले का बचा हुआ न्यूरोट्रांसमीटर रहेगा उसको साफ करेगा, तभी आपका सेकंड मैसेज आगे जाएगा। तो इस फ्लो चार्ट के हिसाब से आपका इंपल्स आगे ट्रांसपोर्ट किया जाता है। And this is an example of chemical synapse. तो I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा, ठीक है। So which stimulus will have no effect and which stimulus will have effect on neurons? जो सबसे वीक स्टिम्युलस होगा, वीक को बोलते हैं सबलिमिनल, और जो सबसे स्ट्रॉन्ग स्टिम्युलस होगा उसका इफेक्ट होगा। So option number C is the right answer. The nerve cell which carries impulse to the synapse is, जो नर्व सेल जो नर्व इंपल्स लेकर आता है उस न्यूरॉन को क्या बोलते हैं? Pre synaptic neuron. क्या बोलते हैं उसको? Pre synaptic neuron. Dash is the intercellular space that lies between two nerve cells. ये ऊपर वाला नर्व सेल, ये नीचे वाला नर्व सेल, इस स्पेस को क्या बोलते हैं? Synaptic cleft. Transmission of impulse across, transmission of impulse दो टाइप का होता है, इलेक्ट्रिकल और chemical. Electrical synapse is slow, no, electrical synapse fast होता है, तो this is right. Electrical synapse and chemical synapse is same, no, none of the above, नहीं, option number B is the right. चलो अब आगे पढ़ते हैं ट्रांसमिशन ऑफ नर्व इंपल्स। बच्चों को ये टॉपिक डिफिकल्ट लगता है बट ये है नहीं, बहुत ही इजी तरीके से, अच्छे तरीके से इस टॉपिक को कवर करते हैं। सिर्फ ध्यान से सुनना क्या क्या होता है। देखो एकदम सिंपल टर्म्स में एक्सप्लेन करती हूँ ट्रांसमिशन ऑफ नर्व इंपल्स कैसे होता है, ठीक है। सबसे पहले न्यूरॉन का स्ट्रक्चर देखो। न्यूरॉन का जो भी आपका स्ट्रक्चर है उसका जो सेल मेम्ब्रेन वाला स्ट्रक्चर है, तो सेल मेम्ब्रेन के साइटोप्लाज्म के अंदर और साइटोप्लाज्म के बाहर दो अलग अलग आयंस प्रेजेंट होते हैं। ओरिजिन ऑफ लाइफ, मतलब origin and evolution of life वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था कि पहला लिविंग सेल ओशन के पानी में बना था। ओशन का पानी यानी सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा, यानी कि सेल में सोडियम क्लोराइड ज्यादा प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ध्यान से, मैं किसकी बात कर रही हूँ, न्यूरॉन की बात कर रही हूँ। जब हम न्यूरॉन की बात करते हैं तो ये आपके सेल का अंदर वाला पार्ट है, न्यूरॉन के मेम्ब्रेन का अंदर वाला पार्ट है, और ये न्यूरॉन के मेम्ब्रेन का बाहर वाला पार्ट है। ध्यान से फोकस करो, न्यूरॉन का जो मेम्ब्रेन का अंदर वाला पार्ट है, यहाँ पे आपको पोटेशियम आयन ज्यादा देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पे सोडियम आयन ज्यादा देखने को मिल रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि बाहर पोटेशियम होता ही नहीं है, बाहर भी थोड़ा सा पोटेशियम होता है, क्लोराइड होता है, ठीक है। अंदर पोटेशियम ज्यादा होता है, बाहर सोडियम का प्रीडोमिनेंस है, अंदर पोटेशियम का प्रीडोमिनेंस है। इसके अलावा अंदर की तरफ आपको स्पेशल प्रोटीन्स और न्यूक्लिक एसिड्स भी देखने को मिलते हैं। प्रोटीन्स और न्यूक्लिक एसिड्स मतलब डीएनए और आरएनए का स्ट्रक्चर भी देखने को मिलता है। अभी डीएनए और आरएनए के पास फॉस्फोरिक एसिड होता है, जिसके वजह से ये नेगेटिव स्ट्रक्चर है, ये भी नेगेटिव स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पे पोटेशियम है प्लस इतना सारा नेगेटिव मॉलिक्यूल है। तो जो सेल के अंदर का स्ट्रक्चर है, सेल के अंदर का स्ट्रक्चर नॉर्मल स्टेट में सेल के अंदर का स्ट्रक्चर नॉर्मल स्टेट में आपको कैसा दिखाई देता है? नेगेटिव दिखाई देता है। और सेल के बाहर का स्ट्रक्चर, यहाँ पे सोडियम ज्यादा प्रेजेंट है, तो नॉर्मल कंडीशन में सेल के बाहर का स्ट्रक्चर कैसा रहेगा? पॉजिटिव रहेगा। तो जब हम एक न्यूरॉन का रेस्टिंग पोटेंशियल मेजर करते हैं, मतलब बहुत सारे साइंटिस्ट लोगों ने वोल्ट मीटर से कनेक्ट करके चेक किया कि सेल जब एकदम नॉर्मल स्टेट में होता है, एकदम रेस्टिंग फेज में होता है, तो उस टाइम पे सेल का पोटेंशियल कितना होता है। जब इसको हमने इलेक्ट्रोड से कनेक्ट करके चेक किया तो इसका पोटेंशियल हमको मिला माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट्स। माइनस में क्यों है ये? क्योंकि अंदर नेगेटिव प्रोटीन्स ज्यादा है, पॉजिटिविटी कम है। बाहर पॉजिटिविटी ज्यादा है, नेगेटिविटी कम है। तो अंदर नेगेटिविटी ज्यादा है मतलब कितना पोटेंशियल है? Minus seventy milli volts. Neuron के इस पोटेंशियल को बोलते हैं रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल और इस स्टेट को बोलते हैं पोलराइज्ड स्टेट। क्या बोलते हैं इसको? Polarised state. Polarised word का मतलब क्या होता है? दो अपोजिट पोल्स, यहाँ पे पॉजिटिव पोल है, यहाँ नेगेटिव पोल है, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव आयन ज्यादा है, यहाँ पे नेगेटिव आयन ज्यादा है, तो इस स्टेट को बोलते हैं पोलराइज्ड स्टेट। और यहाँ पे जितना पोटेंशियल है, मतलब जितना इसका वोल्टेज है, उस वोल्टेज को बोलते हैं रेस्टिंग पोटेंशियल। क्या बोलते हैं उसको? रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल, जो कितना होता है? Minus seventy millivolts. पहली चीज क्लियर सबको, ये अपना न्यूरॉन का नॉर्मल स्टेट है। अब जब अपने न्यूरॉन को मैसेज आता है, तो जब न्यूरॉन्स को मैसेज मिलते हैं तो अपने न्यूरॉन के पास ना बेटा बहुत सारी चैनल्स होती है, कुछ लीकी चैनल्स होती है, कुछ वोल्टेज गेटेड चैनल्स होती है। देखो अपने न्यूरॉन्स के पास बहुत सारी लीकी चैनल्स होती है और बहुत सारी वोल्टेज गेटेड चैनल्स होती है। जो लीकी चैनल्स होती है ये लीकेज हमेशा करती रहती है, तो जो लीकी चैनल्स होती है वो कंटिन्यूअसली पोटेशियम अंदर अंदर लेते रहती है, मतलब बाहर का जो पोटेशियम है ये कंटिन्यूअसली हम अंदर लीकेज करते रहते हैं। लेकिन उसके वजह से क्या होता है कि अंदर इतना भी ज्यादा पोटेशियम नहीं आ जाएगा कि अंदर का पॉजिटिविटी बढ़ जाए। पोटेशियम आयन अंदर आ रहा है लेकिन सोडियम आयन तो बाहर ही है ना, और सोडियम ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, तो लीकेज पोटेशियम का चालू रहता है लेकिन सोडियम बाहर ही रहता है। जब आपका इंपल्स आता है, जब अपने न्यूरॉन को मैसेज मिलता है, तो बाहर के पॉजिटिव आयंस, मतलब जब आपका इंपल्स आता है, जब आपको मैसेज मिलता है न्यूरॉन को, तो यहाँ पे जो आपका सोडियम गेटेड चैनल्स है, ये देखो, ये आपका वोल्टेज गेटेड चैनल्स है, ये वोल्टेज गेटेड चैनल्स एकदम से खुल जाते हैं, जिसकी वजह से सोडियम के अंदर एंट्री हो जाती है। और जैसे ही सोडियम ने अंदर एंट्री मारी तो अंदर पॉजिटिविटी बढ़ जाएगी और बाहर नेगेटिविटी बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे पहले तो ये न्यूरॉन एकदम रेस्टिंग फेज में था, तो इसको हमने पोलराइज्ड स्टेट बोला था, लेकिन अब ये न्यूरॉन एक्साइटेड स्टेट हो गया, इसका रेस्टिंग फेज खत्म हो गया क्योंकि तुमने इसको डिस्टर्ब कर दिया। जब आप न्यूरॉन को डिस्टर्ब करते हो तो उसका वोल्टेज गेट खुल जाता है, जैसे ही उसका वोल्टेज गेट खुल जाता है सोडियम बोलता है अब मैं अंदर आऊंगा, जैसे ही सोडियम अंदर आता है तो अंदर पॉजिटिव आयंस बढ़ जाते हैं, तो न्यूरॉन का स्टेट बदल जाता है। अब ये चला जाता है डीपोलराइज स्टेट में, पहले ये पोलराइज स्टेट में था, अब ये डीपोलराइज स्टेट में चला गया क्योंकि अब पोल्स बदल गए, अब अंदर पॉजिटिविटी बाहर नेगेटिविटी हो गई।
पर अपना न्यूरॉन हमेशा एक्साइटेड स्टेट में नहीं रहता है। ये जब मैसेज को आगे पास कर देगा, देखो आपका मैसेज जैसे जैसे आगे आगे पास होते जाएगा तो फिर से पोलैरिटी वापस आते जाएगी। तो जैसे ये मैसेज आगे चला जाता है वैसे ही पीछे फिर से रिपोलराइजेशन हो जाता है, मतलब पहले जैसा चैनल था वैसा हो जाता है। तो ये पहले जैसी कंडीशन करने के लिए यहाँ पे एक स्पेशल टाइप के पंप प्रेजेंट होते हैं, उस पंप को हम बोलते हैं सोडियम पोटेशियम पंप। ये सोडियम पोटेशियम पंप क्या करता है, अंदर जितना भी एक्स्ट्रा सोडियम आ गया था वो एक्स्ट्रा सोडियम को पकड़ के ये बाहर फेंकता है। देखो अंदर के तीन सोडियम को ये बाहर फेंकता है एटीपी की मदद से, इसीलिए इस प्रोसेस को एक्टिव प्रोसेस बोलते हैं। और बाहर से दो पोटेशियम अंदर लेके आता है, अंदर का तीन सोडियम बाहर भेजेगा और बाहर का दो पोटेशियम अंदर लेके आएगा, और ये एटीपी की मदद से हो रहा है। देखो इधर पे ये फॉस्फोरस यूज हुआ, मतलब एटीपी यूज हुआ, तो इस प्रोसेस को एक्टिव प्रोसेस बोलते हैं। और बाहर का दो पोटेशियम अंदर, मतलब सोडियम और पोटेशियम का एक्सचेंज कैसे होता है, थ्री is to to के रेशियो में, और ये किसकी मदद से होता है, एटीपी की मदद से होता है। तो इसको हम प्रोटॉन ट्रांसपोर्ट पंप भी बोलते हैं या सोडियम पोटेशियम पंप भी बोलते हैं। तो हमने क्या बोला, नॉर्मल स्टेट में अपना न्यूरॉन पोलराइज स्टेट में होता है। जब अपना न्यूरॉन पोलराइज स्टेट में होता है तो उसके अंदर नेगेटिविटी ज्यादा होती है, बाहर पॉजिटिविटी ज्यादा होती है। लेकिन जैसे ही न्यूरॉन के पास मैसेज आता है तो न्यूरॉन एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है, एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है तो उसका सोडियम गेट ओपन हो जाता है। जैसे ही न्यूरॉन का सोडियम गेट ओपन हो जाता है तो सोडियम अंदर आ जाता है, पोटेशियम बाहर रह जाता है, जिसकी वजह से अंदर पॉजिटिविटी हो जाती है, बाहर नेगेटिविटी रह जाती है। तो इसको बोलते हैं डीपोलराइज स्टेट। लेकिन अपना न्यूरॉन हमेशा एक्साइटेड स्टेट में नहीं रहता है, ये मैसेज को आगे आगे पास करेगा। जैसे ये मैसेज को आगे आगे पास करेगा तो अपने न्यूरॉन के पास स्पेशल सोडियम पोटेशियम पंप है। ये सोडियम पोटेशियम पंप क्या करते हैं, ये अंदर आए हुए एक्स्ट्रा सोडियम को पकड़ के बाहर भेज देते हैं एटीपी की मदद से, और बाहर जो सोडियम पोटेशियम चला गया था वो पोटेशियम को पकड़ के अंदर लेके आ जाते हैं। तो इस पंप को बोलते हैं सोडियम पोटेशियम पंप या प्रोटॉन ट्रांसपोर्ट पंप। अब यहाँ पे इस थियोरी में क्या दिखाया गया है, देखो मैं आपको हमेशा बोलती हूँ महाराष्ट्र बोर्ड की टेक्स्ट बुक में जो चीज पहले देनी चाहिए वो बाद में देते हैं, जो बाद में देनी चाहिए वो पहले देते हैं। तो यहाँ पे आपको बस यही कंक्लूजन बोला गया है कि आपका जो न्यूरॉन है, न्यूरॉन के स्ट्रक्चर में आपको दो साइड देखने को मिलता है। अंदर की तरफ आपको ज्यादा नेगेटिविटी देखने को मिलती है, the plasma in the inner side contain more negativity, और जो बाहर की तरफ है वहां पे आपको सोडियम ज्यादा देखने को मिलता है। तो पोटेशियम अंदर की तरफ ज्यादा है और सोडियम बाहर की तरफ ज्यादा है, इसकी वजह से आपको एक पोलराइज्ड स्टेट देखने को मिलता है। बाहर सोडियम ज्यादा होने की वजह से जब गेट खुलेगा तो सोडियम अंदर आएगा, जब सोडियम अंदर आएगा तो फिर इम्बैलेंस हो जाएगा, आपका न्यूरॉन डीपोलराइज स्टेट में चला जाएगा। तो उसको बैलेंस करने के लिए हम फिर सोडियम पोटेशियम पंप की मदद लेते हैं। सोडियम पोटेशियम पंप का नाम है प्रोटॉन सोडियम पंप या सोडियम पोटेशियम एक्सचेंज पंप। ये प्रोसेस कैसे काम करता है, एटीपी की मदद से। देखो इधर पे एटीपी यूज होता है, तो इस प्रोसेस को हम एक्टिव प्रोसेस बोलते हैं क्योंकि इसमें एटीपी एनर्जी यूज होती है। जब आपका न्यूरॉन मस्त रेस्ट कर रहा है उस पोटेंशियल को बोलते हैं रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल, जो कितना होता है माइनस सेवेंटी मिलीवोल्ट। जब आपका ये पॉजिटिव आयन अंदर आता है तो उस टाइम पे आपका न्यूरॉन का पोटेंशियल कितना चेंज हो जाता है, जब सोडियम आयन्स अंदर आ जाते हैं तो आपके न्यूरॉन्स का कितना पॉजिटिविटी हो जाता है, प्लस थर्टी मिलीवोल्ट्स।
तो ज्यादा से ज्यादा ये कितना पॉजिटिव होता है, प्लस थर्टी, और कम से कम ये कितना नेगेटिव रहता है, माइनस सेवेंटी। तो माइनस सेवेंटी फिर माइनस सिक्सटी नाइन, ऐसे करते करते ये प्लस थर्टी तक जाता है ग्राफ। फिर प्लस थर्टी होने के बाद सोडियम पोटेशियम पंप एक्टिव हो जाता है और फिर से ये माइनस सेवेंटी में उस प्रोसेस को पीछे लेके आ जाता है। So this is polarized state, this is depolarized state, this is repolarized state. ये है आपका transmission of impulse and conduction of impulse. देखो इधर पे जैसे ही आपके न्यूरॉन को स्टिम्युलस मिला, न्यूरॉन पहले रेस्टिंग पोटेंशियल में था, जैसे ही उसको मैसेज मिला आपका सोडियम चैनल एक्टिव हो गया और सोडियम अंदर आने लगा। सोडियम जैसे ही अंदर आता है तो अब अंदर आपको पॉजिटिव आयन ज्यादा देखने को मिलते हैं, अंदर पॉजिटिविटी ज्यादा बढ़ी तो आपका पोटेंशियल माइनस सेवेंटी से प्लस थर्टी पे चला जाता है। इसको बोलते हैं एक्शन पोटेंशियल, ठीक है। अब पोलैरिटी चेंज हो गई है तो ये पोलैरिटी जो चेंज हुई है इसको बोलते हैं डीपोलराइजेशन, क्योंकि अंदर पॉजिटिविटी ज्यादा है बाहर नेगेटिविटी ज्यादा है। इसको फिर से नॉर्मल करने के लिए हम सोडियम पोटेशियम पंप की मदद लेते हैं। सोडियम पोटेशियम पंप में क्या होता है, अंदर का सोडियम बाहर फेंकते हैं, बाहर का पोटेशियम अंदर लेके आते हैं। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं रिपोलराइजेशन, ताकि प्लस थर्टी मिली वोल्ट से आप फिर से माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट पे जा सको। पोटेशियम आयंस को फटाफट फटाफट बाहर ये एक्सॉन के बाहर फेंकते हैं और सोडियम आयंस को भी बाहर फेंकते हैं, फिर बाद में पोटेशियम आयंस अंदर लेके आते हैं। तो अब धीरे धीरे करके अंदर पॉजिटिविटी कम होते जाएगी और नेगेटिविटी बढ़ते जाएगी, आपका रिपोलराइजेशन हो जाएगा। और जैसा आपका न्यूरॉन पहले था, अंदर आपका नेगेटिविटी था, बाहर आपका पॉजिटिविटी था, ये फिर से अचीव हो जाता है। तो इस तरीके से आपका मैसेज ट्रांसमिट किया जाता है। ये टॉपिक जितना डिफिकल्ट लगता है उतना टॉपिक डिफिकल्ट है नहीं। मैंने जो इस एक्सप्लेन किया है आप इसको इसी सीक्वेंस में समझोगे तो मैं गारंटी देती हूँ बोर्ड्स में भी आंसर लिख पाओगे और सीईटी में भी सॉल्व कर पाओगे। याद रखने वाली क्या क्या चीज है, sodium potassium pump active process है, एटीपी की मदद से काम करता है। तीन सोडियम आयंस बाहर जाएंगे तो एक दो पोटेशियम आयन अंदर आता है। ये प्रोसेस आपको याद रखना है। आपके न्यूरॉन के पास लीकी चैनल्स होता है जो पोटेशियम आयन को बाहर फेंकता है और सोडियम आयन को अंदर लेता है, जिसकी वजह से भी वोल्टेज चेंज होता है। रेस्टिंग पोटेंशियल कितना होता है, minus seventy milli volts. Action potential कितना होता है, प्लस थर्टी मिली वोल्ट्स। बस इतना ही याद रखना है, ठीक है। चलो इसके कुछ एमसीक्यूज देख लेते हैं। Synaptic vesicles contain, synaptic vesicle मतलब क्या होता है, ये आपका प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन है, ये आपका सिनेप्टिक वेसिकल है। इसके अंदर आपके जो केमिकल्स होते हैं वो केमिकल्स को हम क्या बोलते हैं, neurotransmitters. After transmission of impulse neurotransmitter is removed. एक बार आपका मैसेज इधर से इधर आ गया तो इधर पे जो बचा हुआ कचरा रहता है उसको वेटर आके साफ करता है। तो अपना वेटर कौन है, यहाँ पे अपना वेटर है कोलाइन एस्टीरेज। इधर पे अपन ने पढ़ा ना ये नाम कि एक बार आपका मैसेज पास हो गया तो कोलाइन एस्टरेज आके उसको क्लीन कर देता है। ये देखो कोलाइन एस्टरेज आके क्या कर देता है, बचे हुए न्यूरोट्रांसमीटर को डिस्ट्रॉय कर देता है। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है जो बोल्ड में दी गई है, ठीक है। Next question, With respect to sodium potassium pump, कितना सोडियम आयंस बाहर भेजेंगे तो कितना पोटेशियम आयन अंदर ले सकते हैं? Three is to two, two sodium out, two potassium in. ठीक है। The average potential difference between the nerve cell membrane is, potential difference कितना है नर्व सेल मेम्ब्रेन का? पोटेंशियल डिफरेंस मतलब your resting potential, it is minus seventy millivolts. Next, चलो, सो जो इस टॉपिक का सबसे डिफिकल्ट वाला, इस चैप्टर का जो सबसे डिफिकल्ट वाला पार्ट था वो खत्म हो गया है। अब हम पढ़ेंगे actual central nervous system, peripheral nervous system और ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के बारे में, that is brain, spinal cord, brain के डिफरेंट पार्ट्स, स्पाइनल कॉर्ड का स्ट्रक्चर, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ठीक है, चलो let's continue with our next topic, that is brain. Starting with human nervous system. सबसे पहले आपको बेसिक चीजें पता होनी चाहिए कि नर्वस सिस्टम कितने पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। तो अपना नर्वस सिस्टम तीन पार्ट में डिवाइडेड है, central nervous system, peripheral nervous system, autonomic nervous system. Central nervous system की हम बात करें तो उसमें दो ऑर्गन्स आते हैं, ब्रेन और spinal cord. Peripheral nervous system की बात करें तो ब्रेन से जो नर्व्स निकलती हैं पूरी बॉडी में फैलती हैं, उन नर्व्स को बोलते हैं क्रेनियल नर्व्स, और स्पाइनल कॉर्ड से जो नर्व्स निकल के पूरी बॉडी में फैलती है उन नर्व्स को बोलते हैं स्पाइनल नर्व्स। सो, इसके बाद आपका जो ऑटोनॉमिक ऑर्गन होता है जो पूरी तरीके से आपके नर्वस सिस्टम पे डिपेंड नहीं करता है लेकिन खुद भी सेल्फ रेगुलेटिंग एक्टिविटी दिखाता है, ऐसे ऑर्गन्स आते हैं ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम में। और ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम आगे जाके दो पार्ट में डिवाइडेड होता है, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक। ये सब कुछ हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। पहले हम स्टार्ट करेंगे अपने सेंट्रल नर्वस सिस्टम के साथ। सेंट्रल नर्वस सिस्टम की अगर हम बात करें तो देखो, चाहे हम ब्रेन की बात करें या स्पाइनल कॉर्ड की बात करें, इसको प्रोटेक्शन की बहुत ज्यादा जरूरी है, जरूरत है, क्योंकि सेंट्रल नर्वस सिस्टम को अगर नुकसान पहुंचा तो आपका पूरा का पूरा बॉडी का नर्वस सिस्टम डैमेज हो सकता है। तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम को प्रोटेक्ट करने के लिए it has an outer covering of bones. अपने ब्रेन के आउटर कवरिंग को, जो अपनी खोपड़ी है, इसको हम ब्रेन बॉक्स या क्रेनियम बोलते हैं, जो अपने बोन से बना हुआ होता है। और अपने स्पाइनल कॉर्ड का जो बोन वाला प्रोटेक्शन वाला आउटर कवरिंग है उसको हम बोलते हैं वर्टिब्रल कॉलम। अपने खोपड़ी के जस्ट नीचे ये देखो, ये अपना बोन है, this is the skull, this is the cranium. इसके नीचे बहुत सारी प्रोटेक्टिव लेयर्स प्रेजेंट होती हैं जिसको हम बोलते हैं प्रोटेक्टिव मेनिंजेस। क्या बोलते हैं इसको? मेनिंजेस। तो ये मेनिंजेस तीन टाइप की होती है। सबसे बाहर की तरफ जो मेनिंज होता है उसको बोलते हैं ड्यूरा मैटर। ये जो सबसे बाहर वाला मेनिंज होता है, this is the dura mater. फिर उसके नीचे सेकंड लेयर आती है जिसको हम बोलते हैं एरेक्नोइड मैटर, और थर्ड लेयर आती है पिया मैटर। आपको सिर्फ इन तीनों का फंक्शन पता होना चाहिए। ड्यूरा मैटर सबसे बाहर का लेयर है तो इसका काम है बेसिक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, और इसके पास ब्लड वेसल्स नहीं होते हैं तो इसको न्यूट्रिएंट्स कहाँ से मिलते हैं? पिया मैटर से। एरेक्नोइड मैटर सेकंड लेयर है, सेकंड लेयर के पास भी ब्लड वेसल्स नहीं होते हैं, they have no blood vessels, it is the middle layer. और यहाँ पे आपको वेब लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देता है, और इसको भी न्यूट्रिएंट्स कहाँ से प्रोवाइड होते हैं? पिया मैटर से। और जो थर्ड लेयर है, जो पिया मैटर वाली लेयर है, ये लेयर डायरेक्टली आपके ब्रेन से कनेक्टेड है, तो इसके पास बहुत सारे ब्लड वेसल्स होते हैं, it is highly vascularised, जिसकी वजह से ये खुद को भी नरिशमेंट प्रोवाइड करती है और ऊपर के लेयर्स को भी नरिशमेंट देती है। और ये सेम लेयर्स आपके स्पाइनल कॉर्ड के पास भी होती है। So these three layers are present for protection of brain, And these three layers are present for protection of spinal cord. जब भी हम ब्रेन की स्टडी करते हैं तो उसको हम बोलते हैं एनसेफेलॉजी। क्या बोलते हैं हम उसकी स्टडी को? ये देखो आगे दिया है, the study of brain is known as encephalology. पर उसके पहले हम सीएसएफ के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। सीएसएफ को सिंपल भाषा में अगर बोलेंगे तो it is cerebro spinal fluid, मतलब ऐसा फ्लूइड जो आपके ब्रेन को भी दिया जाता है और आपके स्पाइनल कॉर्ड को भी दिया जाता है, जिसमें सिर्फ न्यूट्रिएंट्स और हेल्दी चीजें होती हैं, जिससे हमारे न्यूरॉन्स को न्यूट्रिशन मिल सके। तो उस फ्लूइड को बोलते हैं सीएसएफ। ये फ्लूइड किधर से आता है? ये फ्लूइड आता है आपके ब्लड वेसल से। तो जो ब्लड वेसल आपके पिया मैटर से निकलता है, ये ब्लड वेसल बहुत सारे ब्लड वेसल के बंडल से बनता है। उस बंडल को बोलते हैं कोरोइड प्लेक्सस। उस बंडल को क्या बोलते हैं? Choroid plexus. कोरोइड मतलब क्या होता है और प्लेक्सस मतलब क्या होता है? कोरोइड मतलब वेसल्स और प्लेक्सस मतलब क्या होता है? बंडल। तो बंडल के वेसल्स को, वेसल्स के बंडल को बोलते हैं कोरोइड प्लेक्सस, जिससे आपके पूरे के पूरे ब्रेन को नरिशमेंट प्रोवाइड होता है, सीएसएफ मिलता है। अब मैंने आपको बताया था कि कभी-कभी अगर समझो अपने ब्रेन को, स्पाइनल कॉर्ड को बॉडी से सीएसएफ नहीं मिला, तो अपना ब्रेन बैकअप के लिए खुद के पास क्या रेडी करके रखता है? एपेंडाइमल सेल्स रेडी करके रखता है, जिससे अगर अपनी बॉडी से उसको सीएसएफ नहीं मिल पाया तो वो एपेंडाइमल सेल्स को बोलता है और एपेंडाइमल सेल्स अपने ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड की जो कैविटी है उसके अंदर वो सीएसएफ भर देते हैं। तो this is the main points about CSF. CSF का मेन काम क्या होता है? It helps in the supply of oxygen to the brain, it protects the brain from desiccation. ये आपके ब्रेन को न्यूट्रिएंट्स देता है, वेस्ट एक्सचेंज करता है, आपके ऑक्सीजन को सप्लाई करता है और जो भी कचरा है वो कचरा बाहर फेंक देता है। माइक्रोग्लिया सेल्स उस कचरे को बाहर एक्सचेंज कर देते हैं एस्ट्रोसाइट्स की मदद से। सीएसएफ का पीएच अल्कलाइन होता है, इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी वाटर से थोड़ी सी ज्यादा है क्योंकि इसमें आपके न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं। टोटल अडल्ट में अगर देखा जाए तो 100 टू 120 सीसी प्रेजेंट होता है in and around our brain and spinal cord. CNS बोला मतलब brain and spinal cord. So these are the functions of CSF. ये आपके ब्रेन को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, प्रोटेक्शन देता है, न्यूट्रिएंट्स देता है, वेस्ट रिमूव करता है। अडल्ट में अराउंड 100-120 सीसी होता है, न्यूबॉर्न में कम होता है। ये आपके ब्रेन को अच्छे से प्रॉपर प्रेशर मेंटेन करके रखता है, कहीं पे भी ज्यादा गैप नहीं होने देता है। It serves as a chemical buffer, ये पीएच मेंटेन करने में हेल्प करता है और ये न्यूट्रिएंट्स एक्सचेंज करने में ट्रांसपोर्ट मीडियम का काम करता है। तो this is the function of CSF. Blood brain barrier के बारे में हम पढ़ चुके हैं। एस्ट्रोसाइट सेल्स को ब्लड ब्रेन बैरियर बोलते हैं। सीएसएफ का मेन काम क्या होता है कि वो न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करे, ऑक्सीजन प्रोवाइड करे और वेस्ट एक्सचेंज करे। ब्लड से भी सीएसएफ मिलता है, प्लस ब्रेन अपने पास खुद के पास एपेंडाइमल सेल्स रखता है जिस जो एक्स्ट्रा सीएसएफ बना के ब्रेन को सीएसएफ प्रोवाइड कर सकता है। ठीक है, अब बात करते हैं स्पेसिफिकली ब्रेन के बारे में। तो ब्रेन के तीन पार्ट्स होते हैं, fore brain, mid brain, hind brain. आपको एग्जाम में फोर ब्रेन का मेडिकल टर्म, मिड ब्रेन का मेडिकल टर्म और हिंड ब्रेन का मेडिकल टर्म पूछ सकते हैं। ब्रेन मतलब होता है एनसेफेलॉन। ब्रेन मतलब क्या होता है? एनसेफेलॉन। तो फोर ब्रेन को बोलते हैं प्रोस एनसेफेलॉन, मिड ब्रेन को बोलते हैं मेस एनसेफेलॉन और हिंड ब्रेन को बोलते हैं रोम्ब एनसेफेलॉन।
फोर ब्रेन आगे जाके तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, olfactory lobes, cerebrum and diencephalon. Diencephalon भी आगे जाके तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, एपिथैलेमस, थैलेमस एंड हाइपोथैलेमस। इसका नाम एक्चुअली ट्रायनसेफलॉन होना चाहिए था, लेकिन एपिथैलेमस का ज्यादा स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट पहले नहीं बताया जाता था। हो सकता है आने वाले कुछ सालों में जब नया सिलेबस हो तो इसका नाम ट्रायनसेफलॉन कर दें, क्योंकि पहले एपिथैलेमस को ऐसे एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर माना जाता था, पर बाद में पता चला कि एपिथैलेमस में स्लीपिंग हार्मोन बनता है, तो इसको अभी तक इतना इंपॉर्टेंस नहीं दिया गया है, पर आने वाले रिसर्च के बाद इसको शायद इंपॉर्टेंस मिलने लगे। फिर मिड ब्रेन के दो पार्ट्स होते हैं, cerebral peduncles and corpora quadrigemina, जो हियरिंग और विजन में हेल्प करते हैं। और हिंड ब्रेन के दो पार्ट्स होते हैं, cerebellum, pons varolii and your medulla oblongata. तो एक एक करके तीनों पार्ट्स को स्टडी करते हैं। सबसे पहले समझेंगे फोर ब्रेन। फोर ब्रेन का जो ऑल्फैक्टरी लोब है, इसका कुछ मेजर फंक्शन नहीं है, ये अपना स्मेलिंग चेम्बर है और ह्यूमंस में ये स्मेलिंग चेम्बर तीनों तरफ से डोमिनेट हो चुका है, सिर्फ इसका जो लोअर मोस्ट पार्ट है वो विजिबल है। और जब सर्दी होती है तो इसके ऊपर भी म्यूकस लेयर जमा हो जाता है, जिसकी वजह से अपना स्मेल करने का कैपेसिटी खत्म हो जाता है। So these are highly reduced in humans, ठीक है। नेक्स्ट आता है cerebrum. This is very important part. आपका जो ब्रेन है, ब्रेन का 85% टोटल एरिया सेरिब्रम से बना है, मतलब this is the largest part of the brain. और सेरिब्रम दो हेमिस्फीयर्स में डिवाइडेड है। दो हेमिस्फीयर्स के बीच में, ये देखो, ये एक हेमिस्फीयर, ये दूसरा हेमिस्फीयर, इन दोनों के बीच में आपको जो रेड वाला कनेक्शन दिखाई दे रहा है, ये रेड वाले कनेक्शन को बोलते हैं corpus callosum. So it is a connecting band of nerve fibre called corpus callosum, जो आपके दो हेमिस्फीयर्स को साथ में कनेक्ट करता है। सेरिब्रम के बारे में अगर मैं बोलूं तो आपका जो सेरिब्रम वाला स्ट्रक्चर है वो कॉर्टेक्स और मेडुला में डिवाइड किया गया है। ये देखो, ये आपके सेरिब्रम का कॉर्टेक्स वाला रीजन है और जो सेंटर वाला रीजन होगा that will be medulla वाला रीजन। कॉर्टेक्स वाला रीजन में आपको व्हाइट मैटर ज्यादा दिखाई देते हैं और मेडुला वाले रीजन में आपको cortex region has grey matter and medulla region is composed of white matter. मतलब कॉर्टेक्स रीजन में आपको साइटॉन ज्यादा दिखाई देते हैं और मेडुला रीजन में आपको एक्सॉन ज्यादा दिखाई देते हैं। ये देखो, इसका एक्सप्लेनेशन इधर दिया है। The grey matter consist of cytons and the white matter consist of axons. तो ये आपका इसका रिलेशन है। वो छोड़ दो, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब है इंपॉर्टेंट तो याद रखो, आउटर रीजन ग्रे होता है, मिडल रीजन व्हाइट होता है। तो आपका ये जो कॉर्टेक्स और मेडुला वाला रीजन है उसके बीच में ना बहुत सारे छोटे छोटे लोब्स है, मतलब ऐसा ब्रेन अपना ना छोटे छोटे कर्व्स में डिवाइडेड है। तो वो जो बीच बीच में कर्व्स है उनके बीच में जो आपको ये डेप्थ दिखाई दे रहा है, इस डिविजन्स को बोलते हैं सल्कस। इन डिविजन्स को हम क्या बोलते हैं, गायराय और सल्काय। तो अलग अलग सल्काय प्रेजेंट है। फ्रंटल लोब और पराइटल लोब के बीच में सेंट्रल सल्कस, पराइटल लोब और ऑसिपिटल लोब के बीच में पराइटो ऑसिपिटल सल्कस, टेम्पोरल लोब और इन दोनों के बीच में सिल्वियन सल्कस, और एक सल्कस माना जाता है जो बीच में कहीं सेंटर में प्रेजेंट है, जिसको हम बोलते हैं इंसुलर कॉर्टेक्स, जिसके बारे में अभी ज्यादा डिस्कवरी नहीं हुई है, ठीक है।
Okay, now comes the most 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 important part of the forebrain. आपका जो फोर ब्रेन है वो चार पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, ठीक है। पहला है फ्रंटल लोब, दूसरा है पराइटल लोब, तीसरा है टेम्पोरल और चौथा है ऑसिपिटल लोब। ये जो आगे वाला पार्ट है रेड वाला, इसको बोलते हैं फ्रंटल लोब, ये आगे का पार्ट, ठीक है। फ्रंटल लोब में क्या क्या चीजें कंट्रोल होती है अपने बॉडी की, यहाँ पे अपना वॉलेंटरी और इनवॉलेंटरी एक्टिविटीज कंट्रोल होता है। यहाँ पे अपना सेंसेशन, किसी भी चीज को सेंस करके फिर रिएक्ट करना, वो एसोसिएशन एरिया लोकेटेड है, ये सेकंड पॉइंट। और थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आपके फ्रंटल लोब में आपका ब्रोकाज एरिया होता है। ब्रोकाज एरिया क्या करता है, it translates your thought into speech. आप जो सोचते हो वही चीज आप बोलते हो, तो ये किसके वजह से पॉसिबल है, it is possible because of Broca's area, क्योंकि ये आपको आपके emotions, intelligence, will power express करने में हेल्प करता है, मेमोरी कंट्रोल करता है, पर्सनालिटी डेवलप करता है। नेक्स्ट आता है पराइटल लोब। पराइटल लोब यानी कि ये ऊपर का दो पार्ट। तो पराइटल लोब क्या कंट्रोल करता है, यहाँ पे मेनली सेंसरी ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं जो पेन, प्रेशर, टेम्परेचर, टेस्ट को डिटेक्ट करते हैं। ये क्वेश्चन भी सीईटी में पूछा जाता है, ये एक सीईटी में आता है। फिर नेक्स्ट आता है टेम्पोरल लोब। टेम्पोरल लोब कान के थोड़े से पास में प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए ज्यादा करके यहाँ पे आपका ऑडिटरी सेंटर लोकेटेड होता है। और नेक्स्ट आता है आपका ऑसिपिटल लोब। ऑसिपिटल लोब का एक ही काम है, ये विजन कंट्रोल करते हैं, ये पीछे की तरफ प्रेजेंट होते हैं। और अगर इसीलिए बोलते हैं ना छोटे बच्चे को सर पे पीछे मत मारो, टपली मत मारो, आप लोग आगबन टपली खेलते हो या ताजी मारते हो तो उस टाइम पे आपका ऑसिपिटल लोब डैमेज हो सकता है। तो ऑसिपिटल लोब डैमेज हो गया तो विजन प्रॉब्लम होती है। इसीलिए किसी को भी सर के बल अगर गिरे, चोट लगी, तो सबसे पहले उनका आंख का विजन चेक करते हैं, क्योंकि आपका जो विजुअल ये है रिसेप्टर्स है वो आपके ऑसिपिटल लोब में प्रेजेंट है। तो आपको हर एक लोब का फंक्शन पता होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा अपने ब्रेन में आपको सेंटर में सबसे बड़ा जो न्यूक्लियस देखने को मिलता है उस न्यूक्लियस को हम बोलते हैं कॉर्पस स्ट्राइटम। पर ये इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि आपको आपके पराइटल, टेम्पोरल और ऑसिपिटल लोब के बीच में, इधर देखो, ये आपका फ्रंटल लोब है, ये आपका पराइटल है, ये आपका ऑसिपिटल है, ये टेम्पोरल है। तो पराइटल, ऑसिपिटल और टेम्पोरल लोब के बीच में एक एरिया दिखाई देता है, इस एरिया को बोलते हैं वर्निक्स एरिया। ये कौन सा एरिया है आपका? अच्छा ये नहीं, ये प्राइमरी ऑडिटरी एरिया है, ये वाला नहीं बोला है, ये वाला, ये आपका पराइटल, ऑसिपिटल और टेम्पोरल, ये वाला जो एरिया कवर किया है ना, ये वाला, this area is known as Wernicke's area. This is very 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 important. Wernicke's area क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये क्या करता है, इंटेलिजेंस क्वोशेंट बताता है, मतलब ये चीज अंडरस्टैंड करने में हेल्प करता है। आप जो बोलते हो, जैसे समझो अभी मैं जो सोच रही हूँ वो मैं बोल रही हूँ, तो ये मेरा ब्रोकाज एरिया कर रहा है, पर मैं जो बोल रही हूँ वो आपको समझ में आ रहा है, इसका मतलब आपका वर्निक्स एरिया आपकी हेल्प कर रहा है। तो बोलने में हेल्प कर, करता है ब्रोकाज एरिया, और चीजों को समझने में हेल्प करता है वर्निक्स एरिया। वर्निक्स एरिया के वजह से ही आपका इंटेलिजेंस क्वोशेंट डिक्लेयर किया जाता है, ठीक है। ऑल राइट, तो अभी एपिथैलेमस में देखते हैं। एपिथैलेमस में क्या बताया, मतलब डायनसेफेलॉन के अंदर आपके तीन पार्ट्स आते हैं, एपिथैलेमस, थैलेमस एंड हाइपोथैलेमस।
डायनसेफेलॉन क्या होता है? It is the part of the forebrain which contains your epithalamus, thalamus, hypothalamus. और इसमें से जो एपिथैलेमस वाला पार्ट है, ये एपिथैलेमस वाला पार्ट एकदम अपर सरफेस होता है अपने डायनसेफेलॉन का। पर उसके पहले ये समझ के लो कि आपका डायनसेफेलॉन कहाँ प्रेजेंट होता है। ये आपका फोर ब्रेन है, मतलब समझो ये अपना फोर ब्रेन है और यहाँ पे अपना मिड ब्रेन है। तो फोर ब्रेन और मिड ब्रेन के बीच में यहाँ पे आपका डायनसेफेलॉन आता है और डायनसेफेलॉन तीन पार्ट से बना है। सबसे अपर रीजन को बोलेंगे एपिथैलेमस, फिर बीच वाले रीजन को बोलेंगे थैलेमस और जो नीचे वाला रीजन रहता है उसको बोलेंगे हाइपोथैलेमस। ठीक है, तो यहाँ पे इस पैराग्राफ में समझने वाली क्या चीज है कि अपना जो डायनसेफेलॉन है it is present between corpus callosum and your mid brain. और डायनसेफेलॉन के नीचे आपको एक कैविटी देखने को मिलती है। ये देखो, ये आपके लेटरल वेंट्रिकल्स है। ये जो कैविटी है, इस कैविटी को हम बोलते हैं थर्ड वेंट्रिकल, और थर्ड वेंट्रिकल को ही दूसरा नाम दिया गया है मेटासील। लेकिन डायनसेफेलॉन के नीचे जो आपको वेंट्रिकल देखने को मिलता है वो है आपका थर्ड वेंट्रिकल, और उसके आजू बाजू में ये दो आपके लेटरल वेंट्रिकल्स है। मतलब ये देखो, लेफ्ट साइड में एक लेटरल वेंट्रिकल रहता है, राइट साइड में एक लेटरल वेंट्रिकल रहता है। एक चीज याद रखो, वेंट्रिकल मतलब क्या होता है? ब्रेन में जो एम्प्टी कैविटी वाले स्पेसेस होते हैं, एम्प्टी स्पेसेस, या फिर हम बोल सकते हैं ब्रेन की कैविटी जहां पे सीएसएफ भरा हुआ होता है, उस उस लोकेशन को हम बोलते हैं वेंट्रिकल्स। तो ऐसे चार वेंट्रिकल्स होते हैं total, left lateral ventricle, right lateral ventricle और ये वाला आपका थर्ड वेंट्रिकल है। इस थर्ड वेंट्रिकल के ऊपर प्रेजेंट होता है अपना डायनसेफेलॉन, इसको हम बोलते हैं डायसील। ये चीज आती है आपको एग्जाम में, सीईटी में। और ये डायसील के अपर सरफेस पे जो कवर प्रोड्यूस हो जाता है उस कवर को हम बोलते हैं फोरामेन ऑफ मोनरो। तो यहाँ पे आपका डायनसेफेलॉन प्रेजेंट रहता है। ठीक है, अभी बात करते हैं एपिथैलेमस की। तो एपिथैलेमस के बारे में आपको एक ही चीज पता होनी चाहिए कि एपिथैलेमस आगे जाके पीनियल ग्लैंड बनता है, और पीनियल ग्लैंड का एक ही काम है कि ये स्लीपिंग हार्मोन प्रोड्यूस करता है, मेलाटोनिन। ठीक है, और मेलाटोनिन कब बनता है? जब लाइट सेंसिटिविटी होती है, मतलब जब अंधेरा होता है तो मेलाटोनिन हार्मोन प्रोड्यूस होता है। मेलाटोनिन हार्मोन का काम है अपना स्लीप साइकिल रेगुलेट करना और रिप्रोडक्टिव बिहेवियर को बैलेंस करना। तो that is the only function of epithalamus. ठीक है, epithalamus forms the roof of the diencephalon. Epithalamus ऊपर प्रेजेंट होता है, बीच में थैलेमस और नीचे हाइपोथैलेमस। ठीक है, नेक्स्ट आता है थैलेमस। थैलेमस के बारे में भी अगर मैं एक सिंपल भाषा में बोलूं तो इसको आप छोटे ब्रेन जैसा स्ट्रक्चर बोल सकते हो। This is your thalamus. Thalamus के बीच का जो कनेक्शन होता है उसको हम हेबेन्यूलर कमिशर बोलते हैं। ये देखो ऐसा वाला पार्ट रहता है, हेबेन्यूलर कमिशर। ठीक है, इसके अलावा इंपॉर्टेंट चीज क्या है थैलेमस के बारे में कि थैलेमस के पास ना रास सिस्टम होता है, रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम। ये ऐसा सिस्टम है, रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम। आपके पूरे बॉडी का जो भी मैसेज है वो मैसेज पहले थैलेमस के पास आता है, फिर थैलेमस उसको अलग अलग लोब्स के पास भेजता है, फ्रंटल लोब के पास, पराइटल लोब के पास, टेम्पोरल लोब के पास, ऑसिपिटल लोब के पास। तो थैलेमस को हम रिले सेंटर भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं इसको रिले सेंटर? क्योंकि इसके पास रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम है।
थैलेमस सारे मैसेजेस को कंट्रोल करता है एक्सेप्ट ऑल्फैक्टरी लोब, मतलब ये स्मेलिंग सेंसेशन को छोड़ के बाकी सारे मैसेजेस को अपने अपने जगह पे भेजने का काम करता है। बस यही फंक्शन है आपके थैलेमस का। तो that helps as relay centre, ठीक है। और एक चीज क्या बताई गई है कि थैलेमस के नीचे यहाँ पे आपका एक लेटरल वेंट्रिकल था, यहाँ पे दूसरा लेटरल वेंट्रिकल था, यहाँ पे थर्ड वेंट्रिकल था। थर्ड वेंट्रिकल के नीचे थैलेमस के पीछे से, थैलेमस के पीछे से आपका एक डक्ट जाता है, उस डक्ट को हम बोलते हैं, it connects to the duct called duct of Iter, या फिर उसको हम बोलते हैं डक्ट ऑफ सिल्वियस, ठीक है। और इसके नीचे यहाँ पे फोर्थ वेंट्रिकल प्रेजेंट रहता है। ये देखो ऐसा स्ट्रक्चर है, सिंपल भाषा में अगर मैं बताऊं तो ऐसा स्ट्रक्चर है। यहाँ पे आपका थैलेमस प्रेजेंट रहता है, थैलेमस के पीछे से आपका सेरिब्रल डक्ट जाता है, इसको ही हम डक्ट ऑफ आइटर बोलते हैं। और ये डक्ट आगे जाके आपके फोर्थ वेंट्रिकल से कनेक्ट होता है। तो थैलेमस से ये डक्ट निकलता है, बस इतना ही बताया गया है और कुछ नहीं, ठीक है। थैलेमस का फंक्शन देखो क्या होता है, ये रिले सेंटर है, ये सारे इंपल्सेस को कंट्रोल करता है एक्सेप्ट ऑल्फैक्टरी इंपल्स, इसीलिए इसको रिले सेंटर बोलते हैं। यहाँ पे रिफ्लेक्स एक्टिविटी भी थोड़ी बहुत कंट्रोल होती है, ये मोटर फंक्शंस कंट्रोल करता है और ये सेक्सुअल सेंसेशंस भी डिटेक्ट करता है, ठीक है। इसके अलावा लास्ट पार्ट आता है डायनसेफेलॉन का, हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस को हम क्या बोलते हैं, floor of diencephalon. Epithalamus roof था, हाइपोथैलेमस फ्लोर है। देखो ये सबसे ज्यादा बेस में प्रेजेंट होता है। हाइपोथैलेमस का वैसे तो बहुत सारा रोल होता है, इसका एक फंक्शन होता है होम्योस्टेसिस करना, यानी कि अपने बॉडी का पीएच और टेम्परेचर कंट्रोल करना। इसके अलावा ये ऑस्मोरेगुलेशन करने में भी हेल्प करता है by forming ADH hormone. Hypothalamus को न्यूट्रिएंट सप्लाई करने के लिए जो ब्लड वेसल सिस्टम इसके पास होता है उसको हम बोलते हैं हाइपोथैलेमो हाइपोफिसियल पोर्टल वेन, यानी कि ऐसा, ये देखो इसकी एक सेपरेट आर्टरी होती है, इसकी एक सेपरेट वेन होती है जो हाइपोथैलेमस को स्पेसिफिकली न्यूट्रिएंट्स देते हैं और हाइपोथैलेमस का वेस्ट कलेक्ट करते हैं। इसको हम बोलते हैं हाइपोथैलेमस हाइपोफिसियल पोर्टल वेन, क्योंकि ये वेन सिस्टम पिट्यूटरी ग्लैंड से कनेक्टेड है। हाइपोफिसियल मतलब क्या होता है, जो वेन सिस्टम हाइपोथैलेमस से निकल के पिट्यूटरी ग्लैंड से कनेक्टेड होता है, बस यही मतलब है। हाइपोथैलेमस को हम मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं क्योंकि ये दोनों पिट्यूटरी ग्लैंड को कंट्रोल करता है, anterior pituitary as well as posterior pituitary. इधर ध्यान से देखो, ये आपका हाइपोथैलेमस है, हाइपोथैलेमस से दो पिट्यूटरी ग्लैंड का स्ट्रक्चर निकलता है, मतलब दो लोब्स मिलते हैं, one is anterior pituitary, one is posterior pituitary. Hypothalamus खुद कौन सा हार्मोन बनाता है, दो hormone, ADH hormone and oxytocin. Oxytocin को हम बर्थ हार्मोन बोलते हैं क्योंकि ये पार्चुरेशन में हेल्प करता है और मिल्क इजेक्शन में हेल्प करता है। और वेसोप्रोसिन को हम एडीएच हार्मोन बोलते हैं जो वाटर रीअब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है किडनी में। हाइपोथैलेमस के पास बहुत सारे सेंटर्स होते हैं, ये आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल करता है, हार्ट रेट कंट्रोल करता है, respiration, temperature, water, electrolyte balance यानी होम्योस्टेसिस एंड ऑस्मोरेगुलेशन।
ये आपकी भूख, प्यास, नींद, थकावट, फेटीग, इधर जी आएगा, फेटीग, सैटिटी सेंटर यानी कुछ खाने के बाद जो मन में सेटिस्फैक्शन आता है, then secretion of glands of stomach and intestine, ये अपने सारे पिट्यूटरी ग्लैंड के हार्मोन्स को कंट्रोल करता है, ठीक है। इसके अलावा हाइपोथैलेमस के पास एक कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम होता है जिसको हम बोलते हैं लिम्बिक सिस्टम। ये लिम्बिक सिस्टम बना है अमाइगडेला से, हिपोकैम्पस से और हाइपोथैलेमस के डिफरेंट पार्ट से, एपिथैलेमस और थैलेमस से। ये लिम्बिक सिस्टम का क्या काम होता है, इसके ऊपर अभी भी रिसर्च चालू है। तुमको सीईटी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या समझना है कि लिम्बिक सिस्टम का मेन काम होता है, it is responsible for emotional reactions, motivational drive. जब आपको कुछ करने का बहुत अचानक से मन करता है तो यानी कि आपका लिम्बिक सिस्टम अचानक से एक्टिवेट हो गया है। And it also helps your memory power. The floor of hypothalamus continues as downward projection. अगर आप ध्यान से देखो तो अपना जो हाइपोथैलेमस का स्ट्रक्चर है ये नीचे एक छोटा सा ऐसे बेल जैसा स्ट्रक्चर बनाता है। इस बेल जैसे स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं हाइपोफिसियल स्टॉक या फिर इसको हम बोलते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड। ये देखो, ये हाइपोफिसियल स्टॉक जो है ये आपका पिट्यूटरी ग्लैंड है। इस स्टॉक को हम बोलते हैं हाइपोफिसियल स्टॉक या इन्फंडिबुलम। और ये बीच में जो नीचे बड़े बड़े जैसा बल्ब जैसा स्ट्रक्चर लटक रहा है इसको हम बोलते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड या हाइपोफिसिस। पिट्यूटरी ग्लैंड का काम न्यूरोट्रांसमीटर सिक्रीट करना भी होता है और स्टोर करना भी होता है। पिट्यूटरी ग्लैंड के बारे में आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे। हाइपोथैलेमस के पास और एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है ऑप्टिक चियाज्मा। देखो ये आपका हाइपोथैलेमस है, इसके पास ऑप्टिक चियाज्मा है। ऑप्टिक चियाज्मा के पास आपके आईज के जो नर्व्स हैं वो ऐसे जाके क्रॉस होते हैं, ठीक है। लेफ्ट आई का नर्व राइट साइड के ब्रेन में, राइट I का नर्व लेफ्ट साइड के ब्रेन में। तो ये जो चियाज्मा फॉर्म होता है, चियास्माटा, ये आपके हाइपोथैलेमस के पास होता है। प्लस हाइपोथैलेमस के पास एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है मैमिलरी बॉडी। ये मैमिलरी बॉडी ज्यादा करके मैमल्स में ही देखने को मिलता है और इसका काम होता है रिकलेक्टिव मेमोरी। मतलब कोई बचपन की यादें, पंद्रह साल पहले आप नानी के घर पे जाके झाड़ पे जाके गिर गए थे, वो मेमोरी आपको अचानक से याद आती है, that is because of your mammillary bodies जो ऐसे यहाँ पे पीछे की तरफ प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो हाइपोथैलेमस का फंक्शन क्या होता है, ये अपना स्लीप वेक साइकिल कंट्रोल करता है, अपने बॉडी का ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम कंट्रोल करता है, हार्मोन्स रिलीज करता है एंटीरियर पोस्टीरियर पिट्यूटरी का, इमोशनल रिप्रोडक्टिव बिहेवियर कंट्रोल करता है, ब्लड बॉडी टेम्परेचर कंट्रोल करता है और फूड और वाटर का इंटेक रेगुलेशन कंट्रोल करता है ये, ठीक है। चलो कुछ आंसर्स दे देते हैं। The resting membrane is much more permeable to, हमने क्या पढ़ा था कि अपने पास लीकी चैनल्स होते हैं और लीकी चैनल्स रेस्टिंग मेम्ब्रेन में किसको अलाउ करते हैं, पोटेशियम को। So it is depolarization causes what? Depolarization मतलब क्या होता है, सोडियम आयंस अंदर आ जाते हैं और अंदर पॉजिटिविटी बढ़ जाती है। So influx of sodium ion. The value of action potential is, membrane potential minus seventy millivolts होता है और action potential plus thirty to plus fifty millivolts होता है, राइट।
So answer will be plus thirty to plus fifty, fifty के आसपास का वैल्यू सिक्सटी है। So option number A will be the right answer. Now let us understand about mid brain. Mid brain के बारे में आपको सिर्फ दो चीजें पता होनी चाहिए। मिड ब्रेन को हम बोलते हैं मेसेनसेफेलॉन। मिड ब्रेन प्रेजेंट होता है आपके डायनसेफेलॉन और पॉन्स वेरोली के बीच में। ये देखो यहाँ पे आपका मिड ब्रेन आसपास प्रेजेंट होता है। मिड ब्रेन के पास दो स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं, एक क्रूरा सेरिब्राई और एक ये आपका कॉलिकुलाई रीजन, ठीक है। जो कॉलिकुलाई रीजन है, सुपीरियर कॉलिकुलाई, ये देखो ये जो ऊपर वाले दो लोब्स है, ये दो लोब्स का काम होता है superior colliculi are related to vision, ये विजन कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं। इसको हम बोलते हैं कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना। क्वाड्री मतलब फोर लोब्स, चार लोब वाले स्ट्रक्चर, वन टू थ्री फोर। तो नीचे के जो दो लोब्स होते हैं, मैं अलग मार्कर यूज करती हूँ, ये ऊपर के जो दो लोब्स हैं इसका काम है विजन कंट्रोल करना, नीचे के जो दो लोब्स हैं इसका काम है हियरिंग एबिलिटी कंट्रोल करना, ठीक है। And it acts as a coordinator centre between fore brain and hind brain. ये आपके फोर ब्रेन और हिंड ब्रेन के बीच का कनेक्शन का काम करता है mid brain. So that is the only function of the mid brain. और इसके पीछे बीच में से आपका सेरिब्रल एक्विडक्ट पास होता है जो फोर्थ वेंट्रिकल में जाके खुलता है। Mid brain and hind brain together form the brain stem. बस मिड ब्रेन के बारे में आपको यही चीज समझनी है कि इसके पास दो सेंटर्स होते हैं, colliculi, superior and inferior colliculi, और उसके अलावा इसके बीच में से आपका सेरिब्रल एक्विडक्ट पास होता है जो फोर्थ वेंट्रिकल से जाके कनेक्ट होता है। Cerebrum constitutes dash of entire weight of the brain. तो सेरिब्रम मतलब आपका फोर ब्रेन का पार्ट, सबसे बड़ा पार्ट है अपने ब्रेन का, तो it constitutes 85% of the brain, ठीक है। The corpus callosum join cerebellar hemisphere, sorry cerebral, optic lobes, olfactory lobes, optic chiasma. Corpus callosum किसके बीच में प्रेजेंट होता है? दो सेरिब्रल हेमिस्फीयर्स के बीच में। So option number A is the right answer. Broca's motor area किधर प्रेजेंट है? It is present in our frontal lobe, जो आपके थॉट्स को आपके स्पीच में कन्वर्ट करता है, स्पीच में, ओके। थर्ड वेंट्रिकल को हम क्या बोलते हैं? डायोसील। ये हमने अभी देखा था डायनसेफेलॉन के इंट्रोडक्शन में। हिंड ब्रेन के बारे में पढ़ते हैं। Hind brain consist of pons varolii, cerebellum and medulla oblongata. Pons varolii की अगर हम बात करें तो ये थोड़ा सा बल्जी स्ट्रक्चर होता है, it is the top region of brain stem. इसका क्या काम होता है? It acts as breathing centre, जो हमने चैप्टर नंबर एट में पढ़ा था। इसके पास एपन्यूस्टिक और न्यूमोटेक्सिक सेंटर होते हैं और ये आपके सेरिब्रम और सेरिबेलम के बीच के नेटवर्क को कनेक्ट करता है, ठीक है। उसके बाद आता है अपना सेरिबेलम वाला region. This is the second largest part of the brain. ये भी दो टाइप के हेमिस्फीयर से बनता है। इसका व्हाइट मैटर और ग्रे मैटर आपस में इस तरीके से मिक्स्ड है कि इसका स्ट्रक्चर अपने को ट्री जैसा दिखाई देता है। इस ट्री जैसे स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं आर्बर विटे। सेरिबेलम का मेन फंक्शन क्या है? ये अपने को बैलेंस और स्टेबिलिटी मेंटेन करने में हेल्प करता है।
और ये आपकी बॉडी को न्यू न्यू मूवमेंट सीखने में हेल्प करता है, आपकी बॉडी को प्रॉपर मूव करने में हेल्प करता है, खड़े होने में हेल्प करता है, आपके आईज और आपकी हेड मूवमेंट को कंट्रोल करता है। जैसे कथकली डांसर्स अपनी आईज का ऐसे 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 मूवमेंट करते हैं, तो ये सेरिबेलम की वजह से अडेप्टेशन जल्दी होता है। यह आपको नई नई चीजें लर्न करने में हेल्प करता है, जैसे जिम्नास्टिक्स, एथलेटिक्स जब आप करते हो तो उसमें जो न्यू मूवमेंट सीखते हो, जिसका सेरिबेलम जितना ज्यादा डेवलप होता है वो उतने जल्दी न्यू मूवमेंट्स को अडेप्ट कर पाता है। और लास्ट में आता है medulla oblongata, this is the conical part of the brain जो आगे जाके स्पाइनल कॉर्ड में कंटिन्यू होता है। मेडुला ऑब्लोंगेटा में अंदर की तरफ ग्रे मैटर है, बाहर की तरफ व्हाइट मैटर है। इसका मेन काम होता है इनवॉलेंटरी एक्टिविटीज कंट्रोल करना, जैसे heart beat, respiration, blood vessels का contraction and relaxation and peristalsis of your vessels. ठीक है, ये नॉन वाइटल रिफ्लेक्सेस भी कंट्रोल करता है, जैसे खांसी आना, छींक आना, वॉमिटिंग होना, swallowing, yawning etcetera. Medulla oblongata का जो वेंट्रिकल है इसको हम बोलते हैं फोर्थ वेंट्रिकल। इधर देखो, ये आपका मेडुला ऑब्लोंगेटा है और ये मेडुला ऑब्लोंगेटा के पास ही अपना फोर्थ वेंट्रिकल प्रेजेंट होता है। जो भी एक्स्ट्रा सीएसएफ आता है ना, जो भी एक्स्ट्रा सीएसएफ आता है वो extra CSF foramen of Luschka and foramen of Magendie, ये थ्री पेयर्स ऑफ नर्व से बाहर आ जाता है। ठीक है, तो मेडुला ऑब्लोंगेटा के पास आपके एक्स्ट्रा सीएसएफ डिस्चार्ज करने का भी तरीका होता है। It is also known as fourth ventricle और मेटासील, ये सीईटी क्वेश्चन है। मेडुला ऑब्लोंगेटा के पास कोरॉइड प्लेक्सस प्रेजेंट होता है। ये वाला डायग्राम देखो, मेडुला ऑब्लोंगेटा के पास कोरॉइड प्लेक्सस है जो बहुत ज्यादा सीएसएफ ट्रांसपोर्ट करता है। The posterior choroid plexus shows three openings, यहाँ पे तीन ओपनिंग्स दिखाई देती है, वन, टू एंड थ्री, जहां से एक्स्ट्रा सीएसएफ ड्रेन आउट हो जाता है। ठीक है, lateral foramen of Luschka and foramen of Magendie. So medulla oblongata का फंक्शन क्या क्या है, it is very important. छोटा मेंदू बोलते हैं इसको। ये पॉन्स वेरोली के नीचे प्रेजेंट होता है, लोअर पोर्शन है, it is the starting point of the brain stem. ये स्पाइनल कॉर्ड से कनेक्ट करता है, it connects the signal between the brain and the spinal cord and it controls blood pressure, heart rate and respiratory centre. ठीक है, now comes spinal cord. Spinal cord की बात करें तो जैसे कि हमने ब्रेन के बारे में पढ़ा था, वैसे ही स्पाइनल कॉर्ड के पास भी उसका आउटर प्रोटेक्टिव लेयर्स प्रेजेंट होता है। स्पाइनल कॉर्ड के पास भी सेम तीन मेनिंजेस प्रेजेंट होते हैं, pia mater, arachnoid mater, dura mater, और इसके बाहर प्रेजेंट होता है वर्टिब्रल कॉलम जो अपने स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्शन देता है। और स्पाइनल कॉर्ड को न्यूट्रिएंट्स कहाँ से मिलते हैं? सीएसएफ से। ये सीएसएफ किधर से मिलता है उसको? पिया मैटर से, जो स्पाइनल कॉर्ड के आसपास प्रोटेक्टिव और कुशनी लेयर बनाता है, जिसकी वजह से अपने स्पाइनल कॉर्ड को न्यूट्रिएंट्स भी मिलते जाता है। ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड के लेंथ की अगर बात करें तो ये क्वेश्चन मेरे सीईटी एग्जाम में आया था, आपको बोर्ड में भी पूछा जा सकता है कि एक नॉर्मल अडल्ट में स्पाइनल कॉर्ड की लेंथ कितनी होती है। It is approximately 42 to 45 centimetre long. Spinal cord का जो स्ट्रक्चर है इसमें अपने को दो रीजन में सबसे ज्यादा स्वेलिंग दिखाई देती है, इसका सर्वाइकल रीजन और इसका लंबार रीजन। मतलब स्पाइनल कॉर्ड से टोटल 31 पेयर ऑफ नर्व्स निकलते हैं।
ये नर्व्स सबसे ज्यादा कहाँ से निकलते हैं? सर्वाइकल रीजन से और लंबार रीजन से, इसीलिए इस स्वेलिंग को बोलते हैं सर्वाइकल स्वेलिंग और नीचे वाले रीजन को बोलते हैं लंबार स्वेलिंग। जैसे ही लंबार रीजन पतला होने लग जाता है उस रीजन को बोलते हैं कोनस मेडुलरिस। और स्पाइनल कॉर्ड जब एकदम टेल जैसा स्ट्रक्चर बना लेता है तो इस टेल लाइक स्ट्रक्चर ये घोड़े की पूंछ जैसा दिखाई देता है, इसको हम बोलते हैं कॉर्डा इक्विना जैसा स्ट्रक्चर। स्पाइनल कॉर्ड के टीएस को अगर पढ़े, मतलब समझो ये आपका स्पाइनल कॉर्ड है, इसको मैंने बीच में से काट दिया, ट्रांसवर्स सेक्शन, टीएस मतलब ट्रांसवर्स सेक्शन, इसको अगर मैंने बीच में से काट दिया और इसको अगर मैं ऊपर से देखूं तो इसका ये जो डिवीजन है, ये डिवीजन इनकम्प्लीट होने की वजह से आपका स्पाइनल कॉर्ड लेफ्ट और राइट पार्ट में डिवाइड हो जाता है। और अंदर जो ग्रे मैटर है, इस ग्रे मैटर के अंदर हमको सेंट्रल कैनाल देखने को मिलता है। इस सेंट्रल कैनाल के पास जो एपेंडाइमल सेल्स है, इस एपेंडाइमल सेल्स की वजह से यहाँ पे सीएसएफ भरा हुआ रहता है, ठीक है। अब ये जो इनकम्प्लीट डिवीजन है, इस इनकम्प्लीट डिवीजन की वजह से आपको छह कॉलम्स दिखाई देते हैं। उन छह कॉलम्स को हम बोलते हैं फ्यूनिकुलाई, ठीक है। और ये जो ग्रे मैटर है बटरफ्लाई शेप का है या एच शेप का है, तो ये एच शेप का बटरफ्लाई भी आपको सिक्स अलग अलग पॉइंटेड स्ट्रक्चर्स दिखाता है। ये फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, इसको बोलते हैं dorsal horn, lateral horn, ventral horn. और ये है आपका same four, five, six, ventral, lateral, dorsal. और इसी की वजह से छह कॉलम जैसा स्ट्रक्चर भी बना है। One column, this is second column, this is third column, this is fourth column, this is fifth and this is sixth. ये वाले कॉलम इनकम्प्लीट स्ट्रक्चर है, ठीक है, बट है तो ये सिक्स डिवीजन में। अब यहाँ पे पढ़ना क्या है आपको कि ये जो डोर्सल हॉर्न है ये आगे जाके एक्सटेंड होता है और डोर्सल रूट से कनेक्ट होता है। मतलब यहाँ पे बहुत सारे नर्व ऐसे गैंग्लिया जैसा स्ट्रक्चर बना लेते हैं जिसको हम बोलते हैं डोर्सल गैंग्लियन। और यहाँ से आपका स्ट्रक्चर बाहर निकलता है, वेंट्रल रूट से कनेक्ट होता है और वेंट्रल रूट के पास बहुत सारे वेंट्रल गैंग्लियन कनेक्टेड होते हैं। ये देखो ऐसा डोर्सल रूट के पास डोर्सल गैंग्लियन है, वेंट्रल रूट के पास वेंट्रल गैंग्लियन है। डोर्सल रूट के पास होते हैं आपके सेंसरी न्यूरॉन्स, वेंट्रल रूट के पास होते हैं आपके मोटर न्यूरॉन्स। तो इन दोनों से मिलके जो आपका स्पाइनल नर्व निकलता है, इस स्पाइनल नर्व को हम बोलते हैं mixed type of spinal nerve. मतलब इसके पास सेंसरी न्यूरॉन्स भी है, इसके पास मोटर न्यूरॉन्स भी है, तो ये मैसेज को रिसीव करके ये तुरंत एक्ट भी करता है, इसीलिए इसकी एक्टिविटी को हम बोलते हैं रिफ्लेक्स एक्शन। मतलब मैसेज रिसीव करके तुरंत एक्ट करना, इसीलिए स्पाइनल कॉर्ड रिफ्लेक्स एक्शन दिखा पाता है। और अपना जो लेटरल हॉर्न होता है, ये lateral horn autonomic nervous system से कनेक्ट होता है, जो आगे जाके पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक नर्व्स बनाते हैं, ठीक है। ओके, आगे जाते हैं। हाँ देखो फंक्शंस क्या है स्पाइनल कॉर्ड का, it is the most important centre for reflex action. यहाँ पे आपके सेंसरी और मोटर दोनों इंपल्सेस कंडक्ट किए जाते हैं। It provides connection to many parts of the body. Spinal cord से जो नर्व्स निकलती है वो पूरी बॉडी से कनेक्ट होती है और उस नर्वस सिस्टम को हम बोलते हैं पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। ये देखो स्पाइनल कॉर्ड के सर्वाइकल रीजन से बहुत सारी नर्व्स निकल रही है और लंबार रीजन से बहुत सारी नर्व्स निकलती है, इसीलिए हम इसको बोलते हैं cervical swelling and lumbar swelling. यहाँ तक सबको समझ में आया है? ओके, इसमें आगे पढ़ने से पहले एक चीज मैं बता दूं कि बोर्ड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये डायग्राम बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम की अगर हम बात करें तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का मेन काम क्या होता है? पेरिफेरल मतलब क्या होता है? Around the body. तो ये नर्वस सिस्टम हमारे ब्रेन को, हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट से कनेक्ट करता है। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम आपके ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से कनेक्टेड है। स्पाइनल कॉर्ड से जो नर्व्स निकलती है उन नर्व्स को बोलते हैं स्पाइनल नर्व्स, और क्रेनियल नर्व, ब्रेन से जो नर्व्स निकलती है उन नर्व्स को बोलते हैं क्रेनियल नर्व्स। टोटल अगर देखा जाए तो ह्यूमंस में 12 पेयर्स ऑफ क्रेनियल नर्व्स होते हैं और इनको नंबरिंग हम रोमन स्टाइल में देते हैं, नॉर्मल 1 2 3 नहीं लिखते हैं, रोमन नंबरिंग किया जाता है। और इनके नंबरिंग के बेसिस पे, इनके फंक्शन के बेसिस पे तीन टाइप के क्रेनियल नर्व्स होते हैं। ध्यान से सुनो, क्रेनियल नर्व तीन टाइप के होते हैं, स्पाइनल नर्व एक ही टाइप का होता है, मिक्स्ड नर्व, लेकिन क्रेनियल नर्व तीन टाइप के होते हैं, सेंसरी, मोटर और मिक्स्ड। तो कौन सा नर्व सेंसरी टाइप का होता है, कौन सा मोटर और कौन सा मिक्स्ड, इसके लिए मैंने एक अपना निमोनिक्स बताया है, ध्यान से सुनो। पहला क्या आएगा, सम से मैरी मनी। कुछ लोग बोलते हैं पैसे वाले से शादी करो, बट जो घर का समझदार बेटा होता है, but my brother says big brain matter more, यानी कि 12 हो गए। कुछ लोग बोलते हैं पैसे वाले से शादी करो, कुछ लोग बोलते हैं कि बड़े दिमाग वाले से शादी करो तो कल को वो जितना चाहिए उतना पैसा कमा सकता है। तो इधर पे एस मतलब है सेंसरी नर्व, एम मतलब है मोटर नर्व और बी मतलब है मिक्स्ड, बोथ, ठीक है। तो इधर पे देखो, सम से sensory sensory, marry money, motor motor, B से मिक्स, एम से मोटर, बी से मिक्स्ड, एस से सेंसरी, बी से मिक्स, एम से मोटर, बी से मिक्स, एस से सेंसरी, बी से मिक्स, और ये सेम चीज, मतलब वो सेम चीज हो गई पर यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसे आप 12 पेयर ऑफ नर्व्स याद रख सकते हो, कौन सा नर्व कौन से टाइप का है। This is very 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 important. ये आपको सीईटी में कंपलसरी पूछा जाता है कि कौन सा नर्व सेंसरी है, कौन सा नर्व मोटर है, कौन सा नर्व मिक्स टाइप का है। कभी कभी उसका नाम भी पूछते हैं कि ये नर्व कौन से टाइप का है, तो उसको याद रखने के लिए भी एक निमोनिक बनाया है मैंने। जैसे समझो आपका कोई फ्रेंड है, उसने कोई कंपटीशन जीता और उसको ट्रॉफी लेने के लिए स्टेज पे बुलाया जा रहा है, तो आप लोग उसके लिए चीयर करते हो, ठीक है। आपके फ्रेंड का नाम जब अनाउंस होता है तो आप करते हो ओ, और फिर जैसे ही वो स्टेज पे जाता है तो उसका पैर स्टेज के कपड़े पे अटक जाता है और वो थोड़ा सा फंबल हो जाता है, तो आप बोलते हो उप्स, तो ये हो गया उप्स। और फिर वापिस से चलो जैसे तैसे वो फिर से खड़ा होकर अपना ट्रॉफी लेने जाते हो, तो फिर से आप उसके लिए क्लैप करते हो ओ प्रिटी। जैसे ही वो ट्रॉफी लेके आता है तो आप बोलते हो कि तेरी ट्रॉफी कितनी प्रिटी है, प्रिटी ट्रॉफी, ठीक है। T for trigeminal, A for and, F for flowers. उसको ट्रॉफी भी मिली है, उसको फ्लावर्स भी मिले हैं, एंड उसको बहुत ही प्यारा सा गॉर्जियस सा वेरी स्वीट हैम्पर भी मिला है। तो ऐसे इस निमोनिक के फर्स्ट लेटर से आप याद रख सकते हो, H for hypoglossal, S for spinal, V for vagus.
अब इधर पे जी फॉर ग्लोसोफेरेंजियल, ए और ए दो बार रिपीट हो रहा है तो ए बी सी डी में बी पहले आता है और यू बाद में आता है, तो ऑडिटरी वाला नर्व बाद में आएगा, एब्ड्यूकेंस वाला नर्व पहले आएगा। फेशियल का एफ, फ्लावर्स का एफ, और फिर ट्राइजेमिनल ट्रॉफी का टी, पथेटिक प्रिटी का पी, ओ ओ ओ, ऐसे करके आप नाम का भी निमोनिक्स याद रख सकते हो। पर जो मेरा एक्सपीरियंस है, जो इतने साल से मैं पैटर्न देख रही हूँ, उसमें आपको टाइप वाला क्वेश्चन पूछा जाता है, नेम वाला क्वेश्चन कभी तो गलती से एक आता है। तो इस तरीके से आप नेम और टाइप याद रख सकते हो। ये एक बार रीड किया तो भी समझ जाएगा कि ट्राई या ऑल्फैक्टरी, ऑप्टिक, ऑक्यूलोमोटर, ये तीनों नर्व्स आपके, मतलब ये वाले जो तीन नर्व्स है ये आई से रिलेटेड है, और ऑल्फैक्टरी मतलब स्मेलिंग चेम्बर। तो ऐसे करके आप इनका फंक्शन भी ऑटोमेटिकली याद रख सकते हो, ठीक है। स्पाइनल नर्व्स की अगर बात करें तो स्पाइनल नर्व्स टोटल 31 नर्व्स होती हैं और ये सारी की सारी नर्व्स मिक्स टाइप की होती है, इसमें कोई भी सेंसरी, मोटर या मिक्स्ड नहीं है, मतलब सारी की सारी मिक्स्ड है, सेंसरी या मोटर नहीं है। All 31 pairs of nerves are mixed type. Cervical region से टोटल 8 पेयर्स निकलती है, थोरेसिक रीजन से टोटल 12, लंबार रीजन से 5, सेक्रल रीजन से 5, कॉकिजियल रीजन से 1। तो ये क्वेश्चन आपके सीईटी में पूछा जाता है। स्पाइनल नर्व्स आपके बॉडी के upper part, lower limbs, neck और बाकी के ट्रंक को भी कनेक्ट करती है। स्पाइनल नर्व का स्ट्रक्चर, ये डायग्राम आपके बोर्ड्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने जो वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम वाला सीरीज बताया उसमें ये बताया है। ये स्पाइनल नर्व का डायग्राम है और जो पहले वाला हमने पढ़ा था ये स्पाइनल कॉर्ड का डायग्राम था। This is the diagram for spinal cord and this is the diagram for spinal nerve. इसमें यहाँ पे देखो आपका डोर्सल गैंग्लियन और वेंट्रल रूट मिलके स्पाइनल नर्व बनाता है। स्पाइनल नर्व के तीन ब्रांचेस होते हैं, रेमस डोर्सैलिस जो बॉडी के डोर्सल साइड से कनेक्ट होता है, रेमस वेंट्रालिस जो सबसे बड़ा नर्व है जो बॉडी के एंटीरियर साइड से कनेक्ट होता है, और रेमस कम्युनिकेंस ये वाला जो पार्ट है ये सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट है जो आगे जाके सिंपैथेटिक गैंग्लिया यानी कि अपने सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम से कनेक्ट होता है, ठीक है। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के बाद ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम आता है। Autonomic nervous system is further divided into sympathetic and parasympathetic nervous system, ठीक है। पर उसके पहले रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है ये ऑलरेडी आपने नाइन्थ और टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा है। रिफ्लेक्स एक्शन मतलब स्पाइनल कॉर्ड जब डायरेक्ट रिएक्ट करता है, आपका मैसेज सेंसरी न्यूरॉन से आता है और मोटर न्यूरॉन उसको लेके रिएक्ट कर देता है, तो ऐसे एक्शन को हम बोलते हैं रिफ्लेक्स एक्शन। और यहाँ पे एक आर्क फॉर्म होता है, तो इस आर्क को बोलते हैं रिफ्लेक्स आर्क। आया तो इसका डेफिनेशन आ सकता है, नहीं तो ये क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है। अफरेंट नर्व मतलब क्या होता है, जो मैसेज रिसीव करता है, और ईफरेंट नर्व मतलब मोटर न्यूरॉन जो मैसेज ब्रेन से ऑर्गन तक लेकर आता है, ठीक है। रिफ्लेक्स एक्शंस के अलग अलग टाइप होते हैं। क्रेनियल रिफ्लेक्स जो ब्रेन से आता है स्लो होता है, और स्पाइनल रिफ्लेक्स जो स्पाइनल कॉर्ड से आता है और तुरंत होता है। जैसे कि अचानक से किसी गर्म चीज पे पैर रख जाता है तो आप फटाक से हटाते हो, सोचते नहीं बैठते हो। और अगर आपको कोई खाने की खुशबू आ रही है तो धीरे धीरे आपके मुंह में पानी आना चालू होता है, that is cranial reflex. Based on previous experiences reflex action unconditioned and conditional. Unconditional reflex मतलब क्या होता है, इसमें आपको किसी चीज की ट्रेनिंग नहीं देनी पड़ती है। जैसे हिचकी आती है तो किसी बच्चे को सिखाना नहीं पड़ता है कि हिचकी कैसे लेते हैं या छींकते कैसे हैं।
लेकिन कंडीशनल रिफ्लेक्सेस में आपको ये चीज ट्रेन की जाती है, जैसे मसल मेमोरी वगैरह, साइकिलिंग करना, डांसिंग करना। Reflex actions based on synapses, monosynaptic and complex polysynaptic. Monosynaptic में नी जर्क रिफ्लेक्स आता है, मतलब एक बार अगर नी पे हमने कोई चीज मारी तो आपका नी तुरंत रिएक्ट करता है, तो ये मोनोसिनेप्टिक रिफ्लेक्स है। इसमें सिर्फ सेंसरी और मोटर न्यूरॉन्स इन्वॉल्व है। लेकिन पॉलीसिनेप्टिक साइकिलिंग स्विमिंग एक्टिविटी में आपको बहुत सारे इंपल्सेस एक साथ एक्टिवेट करने पड़ते हैं। जैसे साइकिलिंग करते टाइम कान भी खुला रखना है, आंखें भी खुली रखनी है, पैर भी चलाते रहना है, हाथ को भी बैलेंस रखना है। तो that is complex polysynaptic type of synapse, I mean reflex action. ठीक है, अभी लास्ट आता है अपना autonomic nervous system. Autonomic nervous system दो पार्ट में डिवाइडेड है, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। तो चलो देखते हैं इसमें क्या बताया है। ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम की अगर हम बात करें तो पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम आता है। What is this system? Parasympathetic और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या होता है, ध्यान से सुनो। ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम बेसिकली आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को आपके इनवॉलेंटरी ऑर्गन से कनेक्ट करता है। ठीक है, अभी पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम मतलब क्या होता है? सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम यानी आपकी बॉडी का एक्साइटमेंट वाला सिस्टम, ये आपकी बॉडी को एक्साइट करता है, ये बनाता है एड्रेनलिन हार्मोन। इसीलिए सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम वाले फाइबर्स को हम एड्रीनरिक एड्रीनर्जिक फाइबर बोलते हैं, क्योंकि ये बॉडी को एक्साइट करता है। पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या करता है? बॉडी को रिलैक्स करता है, तो इसको हम रिलैक्सेशन सिस्टम बोलते हैं। ये हमारी बॉडी को वापस से नॉर्मल सिचुएशन में लेके आता है, इसीलिए हम इसको हाउस कीपिंग सिस्टम भी बोलते हैं। ठीक है, और ये बनाता है relax hormone that is acetylcholine, इसीलिए इसको, इसके फाइबर्स को हम कोलाइनर्जिक फाइबर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? कोलाइनर्जिक फाइबर। अभी ध्यान से देखो, आपका जो सिंपैथेटिक नर्वस है, नर्वस सिस्टम है, ये नर्व्स कहाँ से आते हैं? सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के नर्व्स थोरेसिक रीजन, आपके स्पाइनल कॉर्ड के थोरेसिक रीजन और लंबार वर्टिब्रा से आते हैं, इसीलिए इसको हम थोरैको लंबार आउटफ्लो भी बोलते हैं। टी वन से लेके एल थ्री तक आपको जो नर्व्स देखने को मिलती है, इन ये एल थ्री तक, इन नर्व्स को हम बोलते हैं सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। इनमें आपको एक चीज क्या देखने को मिलेगी कि ये नर्व एक कॉमन गैंग्लिया से कनेक्टेड है, इस गैंग्लिया को बोलते हैं सिंपैथेटिक गैंग्लिया। और इस गैंग्लिया से फिर जो नर्व निकलती है वो नर्व आगे जाके आपके प्री सिनेप्टिक गैंग्लियन से कनेक्ट होती है, और फिर वहां से कॉमन नर्व निकलती है जो आपके ऑर्गन तक जाती है। तो यहाँ पे जो प्री वाली नर्व होती है वो शॉर्ट होती है, और जो पोस्ट गैंग्लियोनिक नर्व होती है जो ऑर्गन के पास सिग्नल लेके जाती है वो लॉन्ग होती है। और इसका अपोजिट होता है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम में। यहाँ पे प्री गैंग्लियोनिक नर्व लंबी होती है, यहाँ पे प्री गैंग्लियोनिक नर्व, यहाँ पे प्री गैंग्लियोनिक नर्व शॉर्ट होती है, यहाँ पे पोस्ट गैंग्लियोनिक नर्व लंबी होती है, यहाँ पे पोस्ट गैंग्लियोनिक नर्व आपके ऑर्गन के अंदर ही प्रेजेंट है, तो पोस्ट गैंग्लियोनिक नर्व शॉर्ट होती है। तो देखो ये दोनों नर्वस सिस्टम एग्जैक्टली एक दूसरे से अपोजिट है, इसीलिए इस नर्वस सिस्टम को हम एंटागोनिस्टिक नर्वस सिस्टम भी बोलते हैं। ये बॉक्स आप अगर पढ़ लोगे तो आप इसके ऊपर आराम से तीन मार्क्स का आंसर लिख सकते हो और सीयूईटी का क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हो। आपका जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है ये बॉडी के कौन से कौन से पार्ट को एक्टिवेट करता है? हार्ट बीट को एक्साइट करता है, ब्लड प्रेशर इंक्रीज करता है, ब्लड वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करता है, और ये आपके आईज को डायलेट कर देता है। तो ये एक्साइटमेंट वाला काम है, ठीक है। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम कौन से ऑर्गन को एक्साइट नहीं करता? Digestive system and excretory system, ये इन दोनों को एक्साइट नहीं करता। पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम इसका एग्जैक्ट अपोजिट करता है, ये हार्ट रेट को डिक्रीज करता है, ये आपके ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करता है, आपके ब्लड प्रेशर को कम करता है, आईज को नॉर्मल शेप में लेके आता है। और जो जो काम सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम नहीं कर रहा था वो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम करता है। पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम आपके डाइजेस्टिव प्रोसेस और एक्सक्रीटरी प्रोसेस को फास्ट करता है। पैरासिम्पैथेटिक सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के नर्व्स कहाँ से आते हैं? क्रेनियल रीजन यानी ब्रेन से कुछ नर्व्स आते हैं और कुछ नर्व्स आपके स्पाइनल कॉर्ड के सेक्रम रीजन से आते हैं, इसीलिए इसको क्रेनियोसेक्रल आउटफ्लो बोलते हैं, इसको थोरैकोलम्बर आउटफ्लो बोलते हैं। ये वाला जो पार्ट है ये आपको सीईटी में पूछा जाता है। अगर आप इस पेज का स्क्रीनशॉट ले लो तो भी आपको सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम का पार्ट आगे थियोरी में पढ़ने की जरूरत नहीं है, इधर पे ही आपका रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। तो देखो कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं हम इसके बेसिस पे। Dash forms the floor of diencephalon. Diencephalon का बेस क्या होता है? ऊपर एपिथैलेमस, नीचे थैलेमस और बेस में हाइपोथैलेमस। तो फ्लोर मतलब सबसे नीचे क्या प्रेजेंट होता है? हाइपोथैलेमस। हाइपो वर्ड का मतलब ही होता है बिलो, ठीक है। Next, the duct of Sylvius is also called as, जो आपके थर्ड वेंट्रिकल और फोर्थ वेंट्रिकल के बीच के पार्ट में प्रेजेंट होती है। ये आपका थर्ड वेंट्रिकल है, ये आपका फोर्थ वेंट्रिकल है, तो ये बीच की डक्ट को हम आइटर बोलते हैं या डक्ट ऑफ सिल्वियस बोलते हैं। नेक्स्ट, मिड ब्रेन को क्या बोलते हैं? मीसनसेफलॉन। मिड मतलब मीस, ठीक है। Next, now come sensory receptors. अभी देखो बहुत सारे बच्चे इस टॉपिक को लेके बहुत ज्यादा डरते हैं। मैंने आईज और ईयर्स वाला डिटेल टॉपिक अपलोड किया है, पर इसमें से कभी क्वेश्चन नहीं आता है। आईज वाले पार्ट में से एक ही क्वेश्चन आता है कि हमारा विजन कौन से सेल्स के ऊपर डिपेंड करता है, रॉड सेल और कोन सेल के ऊपर। और आपके ईयर्स में से एक ही पार्ट आता है कि ईयर्स में सबसे स्मॉलेस्ट बोन कौन सी है, मैलियस इंकस स्टेपीज। स्टेपीज सबसे स्मॉलेस्ट बोन है, बस यही दो चीजें आती है। तो अगर हम सेंसरी रिसेप्टर्स की बात करें तो हमारी बॉडी में बहुत सारे अलग अलग टाइप के रिसेप्टर्स होते हैं, जिसमें से एक है ईयर्स और एक है आईज। आईज को हम बोलते हैं फोटो रिसेप्टर्स। यहाँ पे आपको अलग अलग टाइप के रिसेप्टर्स बताए गए हैं। ये बाहर से स्टिमुलस रिसीव करते हैं, ये केमिकल स्टिमुलस रिसीव करते हैं, ये आपका ईयर वाला रिसेप्टर, इंटरनल ईयर, आईज का receptor, temperature receptor, pressure receptor, ये इंटरनल रिसेप्टर्स है, मतलब ये बॉडी के इंटरनली रिएक्ट करते रहते हैं, ठीक है। अभी आईज की अगर मैं बात करूँ तो अगर आप ये फ्लो चार्ट भी समझ लो तो भी बहुत है। आईज का जो सबसे आउटर मेम्ब्रेन होता है उसको बोलते हैं sclera. It is the tough outer layer which is made up of connective tissue called collagen. ये आपको याद रखना है कि स्क्लेरा किससे बनता है, कनेक्टिव टिश्यू कॉल्ड कोलेजन, जो हमारे आई बॉल को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। स्क्लेरा के अंदर होता है कोरॉइड। कोरॉइड क्या करता है, ये इंटरनल रिफ्लेक्शन प्रोटेक्ट करता है और ये रेटिना को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है। रेटिना के पास आपके रॉड और कोन सेल्स होते हैं जो लाइट को कन्वर्ट करते हैं नर्व इंपल्सेस में। सीलियरी बॉडी क्या करता है, ये आपके लेंस के शेप को पकड़ के रखता है और लेंस को एक ही जगह पे चिपका के रखता है, जिसकी वजह से लाइट अंदर प्रॉपरली फोकस हो सके।
आइरिस अपने आईज को कलर देता है। आइरिस के पास जो पिगमेंट होता है उसके वजह से हमारी आईज को कलर मिलता है। प्यूपिल क्या करता है, ये अपने लेंस के बीचों बीच में एक छोटा सा जो होल होता है जहां से आपका आइरिस लाइट लेता है। It is present in the back side of the eye, जो आपके लाइट को सीधा रेटिना पे फोकस करे। लेंस आपके लाइट को कलेक्ट करने के लिए हेल्प करता है, लाइट को कन्वर्ज करने में हेल्प करता है। कॉर्निया आने वाली लाइट को थोड़ा सा बेंड करता है ताकि वो लाइट बराबर रेटिना तक पहुंच सके। फोविया एक छोटा सा रीजन है जहाँ पे बहुत सारे कोन सेल्स प्रेजेंट होते हैं जो कलरफुल विजन क्रिएट करने में हेल्प करते हैं। ब्लाइंड स्पॉट एक एग्जिट रीजन है जहाँ पे आपका ऑप्टिक नर्व कट करके बाहर जाता है और यहाँ पे कोई भी रॉड या कोन सेल्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। एंड ऑप्टिक नर्व क्या करता है, it carries the impulses from rod and cone cells to the visual centre of the brain, that is occipital lobe. तो यहाँ पर ही आपको आईज के सारे स्ट्रक्चर के फंक्शंस पता चल गए, ठीक है। आप इसका डिटेल स्ट्रक्चर भी देख सकते हो कि कैसे आपका आईज एक्चुअली फंक्शन करता है, ठीक है। अभी देखो इधर पे question, sensory cranial nerves are, तो मैंने क्या बोला था, some say marry money but my brother says big brain matter more. One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve. तो इसमें से सेंसरी नर्व पूछा है ना, एक दो आठ, one two and eight, one two and eight are sensory nerve. अगर आप ये ट्रिक याद कर लो तो आपको ये क्वेश्चन आराम से आ जाएगा और ये नीट में भी आता है। Which pair of the following is purely motor? Motor nerve कौन सा कौन सा है? Three four six eleven twelve, three four six four six nine ten नहीं है, इलेवन ट्वेल्व कहीं नहीं है, तो three four six, four and six is the right answer. Which pair of cervical spinal nerve, how many pair of cervical spinal nerves are present in humans? Cervical बोला है मतलब एट, सर्वाइकल में एट होता है, थोरेसिक में ट्वेल्व होता है, लंबार में फाइव होता है। L one to L seven, lumbar में सेवन होता है। ये देखो इधर देखा था ना अपन ने, लंबार में five, sorry five, eight twelve five five one, ऐसे करके thirty one pairs of spinal nerves are present, ठीक है। Next question, okay, ramus dorsalis. Dorsalis मतलब क्या होता है, ये डोर्सल बॉडी पार्ट में कनेक्टेड रहेगा, तो it will connect your skin and your muscles of back, ठीक है। नेक्स्ट, ईयर की अगर मैं बात करूं तो इसका भी मैंने डिटेल वीडियो अपलोड किया है, इसको भी आपको ज्यादा डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इतना याद रखो कि हियरिंग मैकेनिज्म कैसे चलता है। आपके मैलियस, इंकस और स्टेपीज की वजह से वाइब्रेशंस प्रोड्यूस होते हैं, जिसकी वजह से कॉक्लिया के अंदर का जो फ्लूइड है वो फ्लूइड वाइब्रेट होता है, जिसके वजह से आपका जो भी ऑडिटरी नर्व है वो अलर्ट होता है। तो यहाँ पे एक ही क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि कौन से बोन से आपका ईयर बना है, ईयर ऑसिकल्स कौन से होते हैं, मैलियस, इंकस, स्टेपिस, जिसमें से स्टेपिस अपने बॉडी का सबसे स्मॉलेस्ट बोन है, ठीक है। तो देखो जैसे ही आपको यहाँ पे नर्व्स रिसीव होते हैं, ये नर्व्स आपके ऑडिटरी कैनाल से जाते हैं, आपके बोन्स के ऊपर हिट करते हैं, जिसके वजह से आपका कॉक्लिया का जो लिक्विड है ये लिक्विड वाइब्रेट होता है और आपके nerves, auditory nerves message impulse transmit करते हैं टेम्पोरल लोब को। देखो किस तरीके से आपका ईयर ड्रम वाइब्रेशन रिसीव कर रहा है, मैलियस इंकस स्टेपिस वाइब्रेट हो रहा है, मैलियस इंकस स्टेपिस के वाइब्रेट होने की वजह से वो मैसेज कॉक्लिया तक जाता है। इधर देखो मैसेज आया ईयर ड्रम, ये देखो ईयर ड्रम में मैसेज आया, बोन्स वाइब्रेट हुए, ये मैसेज कॉक्लिया में गया और कॉक्लिया से ये मैसेज आपके ईयर तक गया। तो इसका भी डिटेल वीडियो मैंने डाला है, ठीक है। Okay, next, gustato receptors are located in, gustato receptors कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? आपके टेस्ट में, गस्टेटो टेस्ट रिसेप्टर्स, तो they are present in our taste buds, ठीक है। Next, the outer layer of human eyeball which is made up of connective tissue. Connective tissue से जो लेयर बनी है वो स्क्लेरा है, सबसे outer layer, it is made up of connective tissue. Now comes psychological disorders. तो देखो जब हम नर्वस सिस्टम की बात करते हैं तो हमेशा सब कुछ अच्छा अच्छा होगा ऐसा जरूरी नहीं है ना, कई बार बहुत सारे डिफेक्ट्स की वजह से हमको बहुत सारे साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स भी देखने को मिलते हैं और इसमें से बहुत सारे डिसऑर्डर्स इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी के बेसिस पे होते हैं, जिसमें मेंटल ग्रोथ नहीं हो पाती है, ऑटिज्म भी हमको इसमें देखने मिलता है, बायपोलर पर्सनैलिटी भी देखने को मिलती है, मतलब कभी हैप्पी कभी एकदम से angry, depression, anxiety, ADHD disorder, मतलब attention deficit hyper activity disorder. देखो ये ऑटिज्म वाला पर्सन है, इनको सपोर्ट की जरूरत पड़ती है, they are weak in social communication, उनको बार बार एक ही चीज एक्सप्लेन करनी पड़ती है। दे, ये देखो level 1, level 2 and level 3, ये रेयरली किसी से इंटरेक्ट करते हैं, they are very resistant to change, ये जल्दी अपने लाइफ में चेंज एक्सपेक्ट एक्सेप्ट नहीं करते, इनको जो चीज़ अच्छी लगती है ये वही चीज़ हमेशा फॉलो करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, एडीएचडी मतलब जिनको बहुत ज़्यादा अटेंशन चाहिए होता है, या ऐसे बच्चे जो जिनके अंदर बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिविटी होता है और वो शांत नहीं बैठ सकते, मतलब they are always engrossed in some और दी अदर एक्टिविटी। इनको कभी कभी कुछ कुछ चीज़ें अचानक से भूल जाते हैं, केयरलेस होते हैं, ये एक जगह पे शांति से नहीं बैठते, दिन में बैठे बैठे ये सपने देखने लग जाते हैं। देन ये आ, मतलब किसी से जल्दी फ्रेंडशिप नहीं करते, इनको गुस्सा बहुत जल्दी आता है, ये ऑर्गेनाइज्ड नहीं होते, एक काम खत्म करने से पहले दूसरा काम चालू कर देते हैं, बहुत ही रिस्क लेने में बिलीव करते हैं, मतलब इनके अंदर बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिविटी होती है जिसको प्रॉपर वे में चैनलाइज करने की जरूरत पड़ती है। So all these are psychological disorders. Neurological disorders की अगर हम बात करें जिसमें नर्वस सिस्टम का जो डिफेक्ट होता है, एक है पार्किंसंस डिजीज और एक है अल्जाइमर्स डिजीज। पार्किंसंस डिजीज में क्या होता है, अपने सेंट्रल नर्वस सिस्टम में डोपामाइन हार्मोन जो है, ये डोपामाइन हार्मोन कम होने लग जाता है ओवर द ईयर्स, जैसे जैसे हम बुढ़े होते हैं। देखो अपने ब्रेन में एक स्पेशल रीजन होता है सब्सटेंशिया नाइग्रा, जैसे जैसे ये रीजन लाइट होने लग जाएगा डोपामाइन हार्मोन कम होने लग जाएगा, जिसके वजह से अपनी बॉडी कांपने लगती है। जैसे जब अपने दादा नाना की बॉडी आपने देखा होगा तो उनके हाथ कांपने लग जाते हैं, एकदम से अकड़न आ जाती है, ठीक से चल नहीं पाते हैं, बैलेंस नहीं कर पाते, कोऑर्डिनेट नहीं कर पाते। देखो हाथ ऐसे ऐसे कांपने लग जाता है, ठीक है।
अल्जाइमर्स डिजीज में क्या होता है, ये एक तरीके का डिमेंशिया, मतलब इसमें एक तरीके की याददाश्त जा, जाने लग जाती है। ये आपकी एज के साथ बढ़ता है, ये जेनेटिक भी हो सकता है। इसमें हमारी सोच, हमारी मेमोरी धीरे धीरे करके सब बदलते जाती है। इसमें होता क्या है, क्योंकि इसमें कोलाइनर्जिक फाइबर्स जो है, it occurs due to loss of cholinergic fibers. इसमें कोलाइनर्जिक यानी एसिटाइल कोलाइन हार्मोन कम बनने लगता है because of accumulation of amyloid proteins. ये देखो, ये आपके नॉर्मल हेल्दी टाउ प्रोटीन्स हैं जिसकी वजह से आपका हिपोकैम्पस वाला रीजन हेल्दी है, लेकिन टाउ प्रोटीन की जगह अगर अमाइलॉइड प्रोटीन जमा हो गया तो इसकी वजह से आपका हिपोकैम्पस वाला रीजन श्रिंक हो जाता है, जिसकी वजह से मेमोरी एकदम कम हो जाती है और फिर आपको डिमेंशिया हो सकता है, मतलब आप पूरी तरीके से याददाश्त खो सकते हो। अल्जाइमर्स का कोई इलाज नहीं है, लेकिन इस डिजीज को जैसे एचआईवी का कोई इलाज नहीं है, पर हम उसको ट्रीट करके उसको थोड़ा सा स्लो कर सकते हैं। वैसे ही अल्जाइमर्स के प्रोग्रेस को हम थोड़ा स्लो कर सकते हैं, बट इसको परमानेंटली सॉल्व नहीं कर सकते, ठीक है। Now next comes your chemical coordination. अब अगर हम ऑर्गेनिजम्स को देखें तो ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में हार्मोन पूरी तरीके से कंट्रोल, हार्मोन ने पूरी तरीके से अपना कंट्रोल बना के रखा है। तो केमिकल हार्मोन्स जो हैं वो चार अलग अलग टाइप के हमको कैटेगरीज दिखाए गए हैं। एक है autocrine, paracrine, endocrine and pheromones. Autocrines क्या होते हैं, ऐसे हार्मोन जो अपनी ग्रोथ के लिए रिलीज होते हैं, जैसे कैंसर सेल्स, ये सिर्फ खुद के लिए ही ग्रो होते हैं, मतलब खुद के लिए ही अपना केमिकल बनाते हैं जिससे ये खुद ग्रो हो सके। पैराक्राइंस क्या करते हैं, ये सिर्फ अपने आजू बाजू के सेल्स की मदद करते हैं। जैसे कि समझो ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, इसके यहाँ पे लेडिक सेल्स बनते हैं, ये लेडिक सेल्स जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बनाते हैं वो सिर्फ इनके अंदर की स्पर्म की ग्रोथ करता है। एंडोक्राइन हार्मोन्स क्या करते हैं, these cells release to stimulate distant cells. ये देखो, ये आपके एंडोक्राइन हार्मोन है, ये ब्लड के थ्रू फ्लो होते हैं और ये दूर के टारगेट सेल को जाके एक्टिवेट करते हैं। और फेरोमोन्स क्या होते हैं, ये दूसरे ऑर्गेनिजम्स को अट्रैक्ट करने के लिए स्पेशल केमिकल्स रिलीज किया जाता है जो ज्यादा करके सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग एनिमल्स में देखा जाता है, ठीक है। हायर एनिमल्स में ये सारे केमिकल सिग्नलिंग सिस्टम हमको देखने को मिलते हैं और ये केमिकल सिग्नलिंग सिस्टम जब बिना किसी डक्ट वाली ग्लैंड से होता है तो ऐसे केमिकल सिस्टम को हम बोलते हैं एंडोक्राइन सिस्टम। एंडोक्राइन सिस्टम के बारे में अगर हम डिटेल में पढ़ें तो हार्मोन्स ब्लड में डायरेक्टली भी ट्रांसफर होता है या ब्लड के थ्रू भी ट्रांसफर होता है, ऐसा बोल सकते हो आप। पर ये हार्मोन जब तक टारगेट ऑर्गन के पास नहीं पहुंच जाता तब तक वो अपना स्पेसिफिक फंक्शन नहीं दिखाएगा। अब हर, हर एक हार्मोन अलग अलग टाइप के केमिकल से बना है। आपको ये सारे हार्मोन में से एक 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 एग्जाम्पल कंपलसरी पता होना चाहिए। जैसे कि अमाइन से कौन से हार्मोन्स बने हैं, कैटेकोल अमाइन, इसके नाम में ही अमाइन है, या फिर एड्रेनलिन हार्मोन जैसे एपिनेफ्रिन, नॉर एपिनेफ्रिन, ठीक है, या स्लीपिंग हार्मोन जो आपके पीनियल ग्लैंड से बनता है, या थायरोक्सिन हार्मोन। तो ये सारे आपके अमाइन वाले हार्मोन हैं। अगर मैं बात करूं पेप्टाइड हार्मोन्स की, तो पेप्टाइड हार्मोन्स हाइपोथैलेमस वाले हार्मोन्स है, जैसे oxytocin and ADH. Protein hormones कौन से हैं, आपके ओवरी वाले हार्मोन्स जैसे कि रिलैक्सिन या फिर आपका इंसुलिन, ग्लूकोगॉन, टीएसएच, एफएसएच, ये भी तो आपके रिप्रोडक्शन में इन्वॉल्व होते हैं, एलटीएच वगैरह।
फैटी एसिड डेरिवेटिव की बात करें तो एक ही हार्मोन है प्रोस्टाग्लैंडिन, और स्टेरॉइड हार्मोन्स की बात करें तो इसमें कोलेस्टेरॉल, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन आता है। देखो स्टीरॉन वर्ड जिसमें आता है वो आपका स्टेरॉइड हार्मोन है, तो एग्जाम में ज्यादा करके ये वाला क्वेश्चन आता है और ये वाला क्वेश्चन आता है कि कौन सा हार्मोन पेप्टाइड हार्मोन है और कौन सा हार्मोन स्टेरॉइड हार्मोन्स है। और गैसियस की अगर मैं बात करूँ तो नाइट्रिक ऑक्साइड भी एक गैस है जिसको हम लाफिंग गैस बोलते हैं, जो डेंटिस्ट लोग ज्यादा करके अपने अपने क्लिनिक में यूज करते हैं, ठीक है। हार्मोन्स की प्रॉपर्टीज के बारे में अगर हम बात करें तो हार्मोन को हम केमिकल मैसेंजर्स बोलते हैं और हार्मोन्स एक स्पेसिफिक फंक्शन करता है। हार्मोन बहुत ही ज्यादा कम क्वांटिटी में रिक्वायर्ड होता है। जैसे आप एक किलो सब्जी में एक किलो नमक नहीं डालते हो, थोड़ा सा ही नमक डालते हो, वैसे इतने सारे ह्यूमन बॉडी में, इतनी बड़ी ह्यूमन बॉडी में बहुत ज्यादा हार्मोन की क्वांटिटी रिक्वायर्ड नहीं होती है, बहुत ही कम अमाउंट में हार्मोन की क्वांटिटी रिक्वायर्ड होती है, जो जाके अपने स्पेसिफिक टारगेट सेल के ऊपर बाइंड करता है और फंक्शन करने में हेल्प करता है। हार्मोन अगर ज्यादा बन गया या कम बन गया तो उसके वजह से भी अलग अलग डिसऑर्डर्स हो सकते हैं। हार्मोन रीयूज नहीं होता है क्योंकि एक बार अगर हार्मोन ने अपना फंक्शन कर लिया तो वो मेटाबोलाइज हो जाता है। हार्मोन सिक्रीशन पॉजिटिव या नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म से हम कंट्रोल कर सकते हैं। हार्मोन एक्शन करने के अलग अलग तरीके होते हैं। कुछ हार्मोन्स रिसेप्टर्स के बाहर बाइंड होते हैं, कुछ हार्मोन सेल के अंदर जाके रिसेप्टर से बाइंड होते हैं। मतलब कुछ हार्मोन सेल के अंदर जाते हैं और फिर काम तुरंत चालू कर देते हैं, बट कुछ हार्मोन सेल के अंदर ही नहीं जा सकते। तो ये डिपेंड करता है कि हार्मोन कौन से टाइप का है और सेल मेम्ब्रेन कौन से टाइप का है। तो उसके बेसिस पे दो मोड ऑफ एक्शन दिखाए गए बोर्ड्स में से, इसमें से एक मोड ऑफ एक्शन आ सकता है। पहला मोड ऑफ एक्शन है थ्रू मेम्ब्रेन रिसेप्टर। मतलब इसमें क्या हो गया है, आपका ये जो हार्मोन है, ये hormone FSH, it is protein hormone. कौन से टाइप का हार्मोन है? एफएसएच प्रोटीन हार्मोन है। अब ये जो हार्मोन है ये लिपिड मेम्ब्रेन के आर पार नहीं हो सकता क्योंकि ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन लिपिड कंटेन करता है, तो it is not lipid soluble, protein और लिपिड साथ में नहीं आ सकता। तो इस हार्मोन का मैसेज रिसीव करने के लिए अपने पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन में एक स्पेशल रिसेप्टर प्रेजेंट होता है। ये रिसेप्टर इस मैसेज का, इस हार्मोन का मैसेज रिसीव करता है और उस मैसेज को आगे पास करता है, जिसकी वजह से आगे एक्टिविटी होती है। तो यहाँ पे हार्मोन डायरेक्ट अंदर नहीं गया, लेकिन हार्मोन ने अपना मैसेज रिसेप्टर को दिया और रिसेप्टर ने आगे वो मैसेज पास किया। जैसे कि समझो आप अपना हॉल टिकट एग्जाम हॉल के बाहर भूल गए मम्मी के पास, अब मम्मी को स्कूल के अंदर आने नहीं मिलेगा, पर मम्मी वो हॉल टिकट वॉचमैन अंकल को दे देगी और वॉचमैन अंकल वो हॉल टिकट आपके क्लास तक लाके दे देंगे, जिससे आपको वो हॉल टिकट मिल जाएगा। तो ये वैसा मैकेनिज्म है, ठीक है। इधर पे देखो, ये आपका प्रोटीन हार्मोन है, ये डायरेक्ट अंदर नहीं आ सकता, तो ये रिसेप्टर के पास आता है, रिसेप्टर इसका मैसेज रिसीव करता है और ये जाके आपके दूसरे सेल्स को एक्टिवेट करता है, जिससे आपका जो मेन फंक्शन है वो फंक्शन हो सके। नेक्स्ट आता है mode of action through intracellular receptor. अब इमेजिन करो कि आप हॉल टिकट मम्मी के पास भूल गए, पर आपकी मम्मी आपके स्कूल की टीचर है जहाँ पे आपका सेंटर लगा है, तो आपकी मम्मी आराम से वॉचमैन को बोल के अंदर आ सकती है, आपके क्लासरूम तक आ सकती है और आपके जो सुपरवाइजर होगी उसको उसके हाथ में हॉल टिकट दे सकती है। तो यहाँ पे आपका हार्मोन डायरेक्ट सेल के अंदर आता है, ये लिपिड सॉल्यूबल है, ईस्ट्रोजन स्टेरॉइड हार्मोन है, steroid is nothing but derive lipid.
तो ये हार्मोन मेम्ब्रेन के अंदर आ गया, न्यूक्लियस के अंदर आ गया। अब जैसे मम्मी भले ही टीचर है पर मम्मी को क्लासरूम के अंदर एंट्री नहीं है, क्योंकि क्लासरूम के अंदर दूसरे सुपरवाइजर होते हैं। तो मम्मी क्लासरूम तक आ गई, पर क्लासरूम के अंदर जो दूसरी सुपरवाइजर है मम्मी उसको हॉल टिकट देगी और फिर वो सुपरवाइजर आपको हॉल टिकट ला के देगी और आप अपना एग्जाम चालू करोगे। तो ये सेकेंड मैकेनिज्म होता है जिसमें इंट्रासेल्यूलर रिसेप्टर के साथ आपका हार्मोन बाइंड करता है और फिर वो हार्मोन अपना एक्शन दिखाता है, मोड ऑफ एक्शन दिखाता है, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, this is your target cell, ठीक है। यहाँ पे आपका हार्मोन डायरेक्ट आपके सेल के अंदर आ रहा है और वो न्यूक्लियस के साथ इंटरफेयर करके जो भी प्रोटीन बनाना है, ये आपका टारगेट सेल है, तो जो भी प्रोटीन बनाना है वो प्रोटीन बना पा रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं मेजर एंडोक्राइन ग्लैंड की, जिसमें हम सबसे पहले बात करेंगे हाइपोथैलेमस की। हाइपोथैलेमस क्या ओरिजिन क्या बताया गया है, it is ectodermal in origin, यानी कि ये एक्टोडर्म टिश्यू से बना है। It is located in the floor of diencephalon. और हाइपोथैलेमस का मेन फंक्शन क्या होता है, होम्योस्टेसिस कंट्रोल करना, plus hypothalamus anterior pituitary gland के हार्मोन फॉर्मेशन को भी कंट्रोल करता है। All hormones are hypothalamus are peptide hormones, क्योंकि हाइपोथैलेमस से तीन हार्मोन बनता है, एडीएच, ऑक्सीटोसिन एंड जीएनआरएच, पर हम एडीएच और ऑक्सीटोसिन ही कंसिडर करते हैं। हाइपोथैलेमस के हार्मोन्स को न्यूरोसेक्रेटरी हार्मोन्स बोलते हैं और ये दो हार्मोन्स हाइपोथैलेमस के हार्मोन्स हैं। हाइपोथैलेमस अपना हार्मोन बना तो लेता है पर ये अपने पास उसको रखता नहीं है, ये अपने हार्मोन को पोस्टीरियर पिट्यूटरी को दे देता है। तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी में ये दो हार्मोन्स जाके स्टोर हो जाते हैं और आगे की तरफ प्रेजेंट होता है एंटीरियर पिट्यूटरी, ये हाइपोथैलेमस है, ठीक है। हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी ग्लैंड में जो हार्मोन्स बनाता है वो हार्मोन्स बनने से पहले आपको उसका इनिशियल फॉर्म हाइपोथैलेमस में देखने को मिलता है। तो ये देखो, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, ये बनता है हाइपोथैलेमस से, जो पिट्यूटरी ग्लैंड को एक्टिवेट करेगा। ये एड्रिनल ग्लैंड को एक्टिवेट करेगा जाके। Thyrotropin releasing hormone thyroid gland को एक्टिवेट करता है पिट्यूटरी ग्लैंड के थ्रू। तो ये सारे जो हार्मोन्स है ये पिट्यूटरी ग्लैंड में बनते हैं और फिर पिट्यूटरी ग्लैंड अपने टारगेट ऑर्गन को जाके एक्टिवेट करता है। तो देखो हाइपोथैलेमस सारे रिलीजिंग हार्मोन बनाता है, ये रिलीजिंग हार्मोन पिट्यूटरी ग्लैंड में जाते हैं और पिट्यूटरी ग्लैंड फिर अपने अपने टारगेट ऑर्गन्स को एक्टिवेट करता है। अभी हाइपोथैलेमस से जो पिट्यूटरी ग्लैंड निकलता है उसको हम हाइपोफिसिस बोलते हैं। इसके ऊपर आपका एक सीईटी क्वेश्चन आता है कि ये हाइपोफिसिस डुअल ऑर्गन है, ये डुअल ओरिजिन से बना है। बेसिकली ये सबसे छोटा ग्लैंड है। पहले ऐसे बोला जाता था कि पिट्यूटरी ग्लैंड मास्टर ग्लैंड है, बाद में पता चला कि पिट्यूटरी ग्लैंड को भी कोई कंट्रोल करता है और वो है हाइपोथैलेमस। तो पिट्यूटरी ग्लैंड को ही हम पहले मास्टर ग्लैंड बोलते थे, ठीक है। पिट्यूटरी ग्लैंड आपके हाइपोथैलेमस के जस्ट नीचे प्रेजेंट होता है और पिट्यूटरी ग्लैंड अपने चीक बोन्स के कैविटी में प्रेजेंट है। इस बोन को हम बोलते हैं स्पिनॉइड बोन और इस कैविटी को बोलते हैं सेला टर्सिका। ये क्वेश्चन सीईटी में पूछा जाता है। इस कैविटी को हम बोलते हैं सेला टर्सिका। पिट्यूटरी ग्लैंड के जो दो लोब्स हैं उन दोनों लोब्स को बोला जाता है एंटीरियर लोब और पोस्टीरियर लोब। ये दोनों लोब अलग अलग टाइप के जर्म लेयर से बने हैं।
तो ये देखो, जब हम बात करते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड की तो उसको हम बोलते हैं एडिनो हाइपोफिसिस। आपका जब बच्चा फीटस फॉर्म में रहता है तो फीटस का जो बकल कैविटी रहता है, मतलब ये देखो, ये समझो ये अपना फीटस का माउथ है, तो ये फीटस का जो बकल कैविटी रहता है, इसका जो माउथ वाला रीजन है ये ऊपर की तरफ ग्रो होता है और इसका जो ब्रेन है ये नीचे की तरफ ग्रो होता है। तो बकल कैविटी से ये बनता है एंटीरियर पिट्यूटरी और ब्रेन वाले रीजन से बनता है पोस्टीरियर पिट्यूटरी। बाद में ये पार्ट ब्रेक हो जाता है, मतलब ये जो राथकेस पाउच है ये पार्ट पाउच बाद में ब्रेक हो जाता है और फिर ये वाला पिट्यूटरी बनता है एंटीरियर पिट्यूटरी और ये वाला पिट्यूटरी बनता है पोस्टीरियर पिट्यूटरी। इस तरीके से हमको एंटीरियर पिट्यूटरी का फॉर्मेशन दिखाई देता है। और ये जब इनिशियली माउथ से कनेक्टेड रहता है तो इसको हम बोलते हैं रैथकेस पाउच। तो ये दो अलग अलग लेयर से आया है, एक न्यूरो एक्टोडर्म है और एक आपका मीसोडर्म जर्म लेयर से आया है, इसीलिए इसको हम डुअल ओरिजिन बोलते हैं। एक मीसोडर्म से है, एक आपके एक्टोडर्म से है, ठीक है। So neurohypophysis is connected to hypothalamus. आपका जो एडिनो हाइपोफिसिस है और न्यूरो हाइपोफिसिस है, इन दोनों को आपस में धागे से बांध देते हैं और ये धागे को हम बोलते हैं हाइपोफिसियल पोर्टल सिस्टम, क्योंकि हाइपोफिसियल आर्टरी और हाइपोफिसियल वेन इन दोनों को कनेक्ट करती है एंटीरियर पिट्यूटरी और पोस्टीरियर पिट्यूटरी को, ठीक है। अगर मैं एंटीरियर पिट्यूटरी की बात करूं तो ये हमारा लार्जर पार्ट है पिट्यूटरी ग्लैंड का, इसके पास बहुत सारे हार्मोन्स बनते हैं, इसके पास अलग अलग सेक्रेटरी सेल्स है, एसिडोफिल्स, बेसोफिल्स, क्रोमेटोफोर्स। पिट्यूटरी ग्लैंड का तीन पार्ट है, एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहले जो ट्यूब वाला स्ट्रक्चर है इसको बोलते हैं पार्स ट्यूबरालिस, इसका जो बीच वाला स्ट्रक्चर है इसको बोलते हैं पार्स इंटरमीडिया। पार्स इंटरमीडिया में आपका मेलानिन हार्मोन बनता है जिससे हमारी बॉडी का पिगमेंटेशन होता है, ठीक है। और ये आता है लास्ट में पार्स डिस्टैलिस। पार्स डिस्टैलिस में अपने मेन हार्मोन बनते हैं। एंटीरियर पिट्यूटरी में कौन से कौन से हार्मोन्स बनते हैं उसको आप इस तरीके से याद रख सकते हो, ये आपका शॉर्ट फॉर्म है। फ्लैट पिग, फ्लैट पिग मतलब क्या होता है? F S H, L H, A C T H, T S H, I C S H, prolactin and growth hormone. F S H hormone ovaries और टेस्टिस में बनता है स्पर्म और एग के डेवलपमेंट के लिए। एल एच हार्मोन भी ओवरीज टेस्टिस में बनता है ओव्यूलेशन और टेस्टोस्टेरोन के लिए। A C T H hormone adrenal gland में बनता है, T S H hormone thyroid gland में बनता है, प्रोलैक्टिन हार्मोन फीमेल ब्रेस्ट में बनता है मिल्क प्रोडक्शन के लिए, आई C S H T S testis में बनता है टेस्टोस्टेरोन बनाने के लिए। ग्रोथ हार्मोन मेल फीमेल दोनों में बनता है, मतलब ह्यूमंस में बनता है मसल्स और बोन के डेवलपमेंट के लिए। तो ये सारे एंटीरियर पिट्यूटरी के हार्मोन्स हैं जो यहाँ पे आपको बताए गए। अब समझो कि ये हार्मोन अगर ज्यादा हो गया, जैसे पहला एग्जाम्पल है ग्रोथ हार्मोन, अगर ग्रोथ हार्मोन ज्यादा हो गया, अगर समझो अडल्ट होने के बाद ज्यादा हुआ तो उसको बोलेंगे एक्रोमेगाली, मतलब अचानक से ये हार्मोन कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गया, आप पच्चीस तीस साल के हो गए उसके बाद आपकी बॉडी में ये हार्मोन बन गया, तो ऐसे डिसऑर्डर को बोलते हैं एक्रोमेगाली। इसमें आपके हाथ, लोअर जॉ, फिंगर, फीट सब एबनॉर्मल स्ट्रक्चर में हो जाते हैं, जैसे खली वाला एग्जाम्पल ले सकते हैं। अगर बचपन से ही आपकी बॉडी में बहुत ज्यादा पिट्यूटरी हार्मोन बना है तो उसको बोलेंगे गाइगेंटिज्म। आप एक नॉर्मल इंडिविजुअल से काफी ज्यादा लंबे और काफी ज्यादा हेल्दी होते हो। और अगर बचपन में ही बहुत कम पिट्यूटरी ग्लैंड है तो इसको हम बोलते हैं पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म, यानी कि आपकी हाइट बहुत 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 छोटी रह जाती है। वो है ना कोई ज्योति करके जिसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है गिनीज बुक में, जो सबसे छोटी लेडी है, ठीक है।
ओके, नेक्स्ट आता है थायरोट्रोपिन हार्मोन। ये भी पिट्यूटरी ग्लैंड में बनता है। ये थायराइड ग्लैंड को एक्टिवेट करता है ताकि वो थायरोक्सिन हार्मोन बना सके जिससे मेटाबॉलिज्म अच्छा हो। एड्रेनोकॉर्टिकोट्रोपिन हार्मोन ये आपके एड्रेनल ग्लैंड से बनता है। प्रोलैक्टिन हार्मोन ये मैमरी ग्लैंड में बनता है ताकि मिल्क प्रोडक्शन हो सके। गोनाडोट्रोपिन्स यानी आपके सेक्स हार्मोन्स जैसे कि एफएसएच हार्मोन फीमेल मेल में बनता है स्पर्म और एग के डेवलपमेंट के लिए। एलएच हार्मोन मेल्स फीमेल्स में बनता है ओव्यूलेशन और स्पर्मेटोजेनेसिस के लिए। आईसीएसएच हार्मोन मेल्स में बनता है ताकि उनका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन प्रोड्यूस हो सके और स्पर्म की डेवलपमेंट हो सके। न्यूरोहाइपोफिसिस, ये न्यूरोहाइपोफिसिस हाइपोथैलेमस के हार्मोन्स को स्टोर करता है। इसका एक ही काम है, एडीएच और ऑक्सीटोसिन को स्टोर करना और जब जरूरत पड़े तो रिलीज करना। ये खुद का कोई हार्मोन नहीं बनाता है, ये सिर्फ हाइपोथैलेमस के हार्मोन को अपने अंदर स्टोर करता है। न्यूरोहाइपोफिसिस के पार्ट्स को बोलते हैं पार्स नर्वोसा। ये ऊपर वाला पार्ट पार्स नर्व सॉरी नीचे वाला पार्ट पार्स नर्वोसा है, बीच वाला पार्ट इन्फंडिबुलम है और ये ऊपर वाला पार्ट जो है ये मीडियन एमिनेंस है, ठीक है, जहां से आपके हार्मोन्स अंदर आते हैं। ऑक्सीटोसिन हार्मोन को हम बर्थ हार्मोन बोलते हैं क्योंकि ये मिल्क इजेक्ट करता है और पार्चुरेशन में हेल्प करता है, चैप्टर नंबर टू में पढ़ा था। और एडीएच हार्मोन क्या करता है, एंटी डाययूरेटिक हार्मोन, ये ब्लड वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करके फिल्ट्रेशन प्रोसेस को स्लो करता है जिससे बॉडी में वाटर रीअब्जॉर्प्शन हो, और ये प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स का सरफेस एरिया बढ़ा देता है ताकि ज्यादा से ज्यादा वाटर हार्मोन हो, वाटर रीअब्जॉर्ब हो। तो एंटी डायूरेटिक हार्मोन में आपका यूरिन कम बनता है और वाटर ज्यादा रीअब्जॉर्ब होता है। जिसकी बॉडी में एंटी डायूरेटिक हार्मोन नहीं बनता, they suffer from diabetes insipidus, क्योंकि उनकी बॉडी में वाटर रीअब्जॉर्ब नहीं होता है, जिसकी वजह से उनकी बॉडी में बहुत ज्यादा यूरिन बनती है और उनकी बॉडी का वाटर बाहर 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 बार बार एलिमिनेट होते रहता है, ठीक है। देखो एडीएच हार्मोन कैसे करता है। एडीएच हार्मोन की मदद से हमारा जो वाटर है ये वाटर फिर से अपने ब्लड वेसल में रीअब्जॉर्ब होते जाता है, ठीक है। ओके, पार्स इंटरमीडिया का काम क्या है, ये मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन बनाता है जिसके वजह से अपना स्किन पिगमेंटेशन होता है। तो ये आपके टेक्स्ट बुक का बहुत अच्छा डायग्राम है। एंटीरियर पिट्यूटरी से कौन से हार्मोन्स बनते हैं और पोस्टीरियर पिट्यूटरी से कौन से हार्मोन्स बनते हैं। ओके, पीनियल ग्लैंड के बारे में हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा। पीनियल ग्लैंड मेलाटोनिन हार्मोन बनाता है जिसको हम स्लीप हार्मोन बना बोलते हैं। ये हार्मोन बनने के लिए अपनी बॉडी में कौन सा अमीनो एसिड होना चाहिए, ट्रिप्टोफैन, जिससे हमारा बायोलॉजिकल साइकिल कंट्रोल होता है और अपना रिप्रोडक्टिव साइकिल भी कंट्रोल होता है, बॉडी टेम्परेचर और मेटाबॉलिज्म मैकेनिज्म भी कंट्रोल होता है। This hormone is sensitive to biochemical signals of light. Light जब डिम होगी तभी ये हार्मोन बनता है बॉडी में, ठीक है। नेक्स्ट आता है थायराइड ग्लैंड। तो लेट्स सी थायराइड ग्लैंड के बारे में क्या बताया है। थायराइड ग्लैंड की अगर हम बात करें तो थायराइड ग्लैंड ह्यूमन बॉडी का सबसे लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड है। ये ग्लैंड अपने लैरिंग्स के जस्ट नीचे प्रेजेंट होता है। ये इसके दो बड़े बड़े लोब्स होते हैं जो बीच में इस्थमस की मदद से कनेक्टेड होता है।
थायराइड ग्लैंड के बारे में आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि थायराइड ग्लैंड के पास जो स्पेशल सी सेल्स होते हैं, ये सी सेल्स कैल्सिटोनिन हार्मोन बनाते हैं जो आगे जाके विटामिन डी एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है, which is important for the growth and development of our bones and muscles. ठीक है, इसके अलावा थायराइड ग्लैंड जो थायराइड हार्मोन बनाता है वो हार्मोन कैसे बनता है? थायराइड हार्मोन बनाने के लिए वी नीड टू थिंग्स। कौन सी दो चीजें चाहिए हमको? Tyrosine amino acid and iodine. Tyrosine और आयोडीन की मदद से आपका थायराइड हार्मोन बनता है और उस हार्मोन को हम बोलते हैं थायरोक्सिन हार्मोन। ये हार्मोन क्या करता है, मतलब आपके अलग अलग टाइप के थायराइड थायरोक्सिन हार्मोन बनते हैं, T one, T two, T three, T four, जिसमें से टी थ्री सबसे ज्यादा एक्टिव होता है, इसीलिए हम हमेशा टी थ्री के फॉर्म में इसको कन्वर्ट करते हैं। ये हार्मोन कब और कैसे बनता है? जब अपनी बॉडी का टेम्परेचर डाउन होता है तो पिट्यूटरी ग्लैंड से टीआरएच बनता है, pituitary gland thyroid thyroid gland को एक्टिवेट करता है कि अब तुम थायराइड हार्मोन बनाओ, और जैसे ही पिट्यूटरी ग्लैंड से थायराइड हार्मोन बनेगा तो ये बॉडी का मेटाबॉलिज्म कंट्रोल करता है, जिसकी वजह से आपका बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है और फिर से सारी चीजें नॉर्मल हो जाती है। ठीक है, अभी thyroid gland basically metabolism control करता है अपनी बॉडी का, तो मेटाबॉलिज्म अगर कंट्रोल नहीं हुआ, अगर समझो बहुत ज्यादा मेटाबॉलिज्म हो गया जिसकी वजह से आपकी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स बच ही नहीं रहे हैं, तो हाइपर थायराइडिज्म के वजह से ग्रेव्स डिजीज होती है। इसमें आपकी आंख वगैरह एकदम ऐसे निकल के बाहर आ जाती है, बॉडी एकदम पतली हो जाती है, बॉडी टेम्परेचर हमेशा आपका बढ़ा हुआ रहता है, हमेशा गर्म रहता है, हार्ट बीट बढ़ जाता है, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो Graves disease is an example of hyperthyroidism. ये बोर्ड में वन मार्क और सीईटी में वन मार्क के लिए आता है। अगर थायराइड हार्मोन कम बन रहा है, जैसे कि समझो किसी रीजन के वजह से आपने थायराइड ग्लैंड सर्जरी करके निकाल दिया, उसको बोलते हैं थायराइडेक्टोमी, या फिर आ, किसी भी डिफेक्ट, जेनेटिक डिफेक्ट की वजह से अगर थायराइड हार्मोन नहीं बन रहा है, टायरोसिन अमीनो एसिड नहीं है, आयोडीन नहीं है, उसकी वजह से थायराइड हार्मोन अगर नहीं बन रहा है, तो छोटे बच्चों में अगर हाइपोथायरॉयडिज्म हुआ है तो उसको क्रेटिनिज्म बोलते हैं। छोटे बच्चों में होता है C for child, C for cretinism, तो ऐसे आप याद रख सकते हो। तो उन बच्चों में क्या देखने को मिलता है कि उन बच्चों की मेंटल ग्रोथ अच्छी नहीं होती है, उनकी हाइट छोटी रह जाती है, उनकी स्किन टंग वगैरह प्रॉपरली डेवलप नहीं होती है। और अगर इनको अर्ली स्टेज में डिटेक्ट करके अगर ट्रीट किया जाए तो हम इनकी फिजिकल ग्रोथ को ठीक कर सकते हैं, इनका प्यूबर्टी वगैरह जो डिले होने वाला है उसको रिपेयर कर सकते हैं। मिक्स ओडिमा ये अडल्ट्स में देखा जाता है। इनमें भी क्या होता है कि मेटाबॉलिज्म स्लो होने की वजह से, थायराइड हार्मोन को कम होने की वजह से इनका जो स्किन और क्यूटेनस टिश्यू होता है वो काफी ज्यादा पफी हो जाता है, इनमें अलर्टनेस की कमी होती है, they are not sexually developed, इनका मेंस्ट्रुअल साइकिल और सेक्सुअल डेवलपमेंट काफी ज्यादा रिटार्ड हो जाता है। सिंपल गोइटर की बात करें तो इसमें क्या होता है, थायराइड हार्मोन कम होने के वजह से आपके थायराइड ग्लैंड में स्वेलिंग हो जाती है, मतलब उल्टा होता है, हार्मोन कम है उस वजह से स्वेलिंग हो जाती है। और ये ज्यादा करके हिली एरियाज में देखा जाता है क्योंकि हिली रीजन में सॉल्ट प्रोडक्शन कम होता है, आयोडीन कम होता है। इसीलिए ऐसा पूछते हैं ना कि क्या आपके नमक में आयोडीन है, क्योंकि अगर आयोडीन होगा तो थायराइड हार्मोन बनेगा, थायराइड हार्मोन बनेगा तो ही आपको मेटाबॉलिज्म प्रॉपर होगा, जिसकी वजह से आपका पूरा सेक्सुअल साइकिल, ग्रोथ साइकिल और बायोलॉजिकल साइकिल पूरा अच्छे से चलता रहेगा। ठीक है, सी सेल्स जो है, ये सी सेल्स कैल्सिटोनिन हार्मोन बनाते हैं। कैल्सिटोनिन हार्मोन क्या करता है, अपना जो भी ब्लड में एक्स्ट्रा कैल्शियम और फॉस्फोरस रहता है, ये फॉस्फोरस और कैल्शियम को ब्लड में से बोन में एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है, जिसकी वजह से बोन हेल्दी हो जाती है। और इसका अपोजिट हार्मोन है पैराथॉर्मोन। आपके थायराइड ग्लैंड के जस्ट पीछे छोटे छोटे वटाने शेप की ग्लैंड होती है, जिसको हम बोलते हैं parathyroid gland. Parathyroid gland is situated on the posterior surface, ठीक है। ये पैराथायराइड ग्लैंड क्या सिक्रीट करती है, पैराथॉर्मोन सिक्रीट करती है। इसका ही दूसरा नाम है कॉलिप्स हार्मोन। ये आपके बोर्ड के पीवाईक्यू में आया था। इस हार्मोन का मेन काम क्या होता है, ये उल्टा करता है, ये इसका अपोजिट फंक्शन करता है। ये बोन के कैल्शियम और फॉस्फोरस को निकाल के ब्लड में मिक्स करता है। अब इसकी वजह से क्या होता है कि अगर समझो पैराथॉर्मोन कम बना, अगर आपका पैराथॉर्मोन का फॉर्मेशन कम हुआ तो उसके वजह से क्या होगा, आपके ब्लड में कैल्शियम लेवल कम हो जाएगा। अगर ब्लड में कैल्शियम लेवल कम हो गया तो कंट्रोल एंड Coordination का अपन ने ट्रांसमिशन ऑफ इंपल्स में पढ़ा था, अगर कैल्शियम ही नहीं रहेगा तो वोल्टेज गेटेड चैनल्स ओपन नहीं होंगे, वोल्टेज गेटेड चैनल्स ओपन नहीं होंगे तो आपका न्यूरोट्रांसमीटर नीचे फ्यूज नहीं होगा। अगर न्यूरोट्रांसमीटर नीचे फ्यूज नहीं हुआ तो इंपल्स आगे पास नहीं होगा, इसीलिए कैल्शियम होना चाहिए ब्लड में। तो पैराथॉर्मोन कैल्शियम बोन से निकाल के ब्लड में मिक्स करता है, लेकिन अगर कैल्शियम कम हुआ तो इसको हम बोलते हैं हाइपोकैल्सेमिक टिटनी या फिर पैराथायरॉइड टिटनी। ये चीज आपको सीईटी के लिए याद रखनी है। अगर बहुत ज्यादा पैराथॉर्मोन बन गया तो क्या होगा, बोन का पूरा कैल्शियम बाहर आ जाएगा, जिसकी वजह से फिर बोन खोखली हो जाएगी, डीमिनरलाइजेशन हो जाएगा, जिसकी वजह से ऑस्टियोपोरोसिस हो सकता है और बोन फ्रैक्चर हो सकते हैं, ठीक है। थाइमस ग्लैंड आपके हार्ट के जस्ट पीछे की साइड प्रेजेंट होता है। It is in the upper and upper part of thorax on the dorsal side of the heart. इसका मेन फंक्शन होता है, ये यंग बच्चों में ज्यादा बड़ा होता है और जैसे जैसे आप अडल्ट होते जाते हो तो थाइमस ग्लैंड धीरे धीरे करके रिड्यूस होते जाता है। इसका मेन काम होता है टी लिम्फोसाइट्स और बी लिम्फोसाइट्स बनाना। टी लिम्फोसाइट्स करके मतलब ये हार्मोन थाइमोसिन हार्मोन बनाता है। ये पीवाईक्यू पूछा गया था 2022 में। थाइमस ग्लैंड से थाइमोसिन हार्मोन बनता है, थाइमोसिन हार्मोन से टी लिम्फोसाइट्स बनते हैं, जिससे आपको सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी मिलती है, प्लस ये बी लिम्फोसाइट्स बना के एंटीबॉडीज बनाने में भी हेल्प करता है। एड्रेनल ग्लैंड की अगर हम बात करें तो ये किडनी के ऊपर प्रेजेंट होता है। एड्रेनल ग्लैंड का स्ट्रक्चर दो पार्ट में डिवाइडेड है, outer cortex and inner medulla. इसका जो कॉर्टेक्स रीजन है वो मीसोडर्म से बना है। कॉर्टेक्स रीजन तीन पार्ट में डिवाइडेड है, ये देखो, zona glomerulosa, fasciculata and reticularis. Zona glomerulosa से अल्डोस्टेरोन हार्मोन बनता है। Aldosterone hormone is important for secondary sexual characters. Zona fasciculata से कॉर्टिसोल हार्मोन बनता है जो शुगर को कंट्रोल करता है, आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल बैलेंस करता है। और जोना रेटिकुलरिस से आपका सेक्स हार्मोन बनता है, that is androgen, जो स्पर्म डेवलपमेंट के लिए जरूरी है। और एड्रिनल मेड्यूला की अगर हम बात करें, देखो ये आपका जोना ग्लोमेरुलोसा जो एल्डोस्टेरॉन हार्मोन बनाता है, सॉल्ट रिटेनिंग हार्मोन, या आपका जोना फेसिकुलाटा जो ग्लूकोज लेवल कंट्रोल करता है, कॉर्टिसोल हार्मोन बनाता है, और जोना रेटिकुलारिस एंड्रोजन्स बनाता है जो सेक्स कॉर्टिकॉइड्स है, ठीक है। अगर समझो कम बना एड्रेनल हार्मोन तो उसके वजह से एडिसन्स डिजीज होता है। एडिसन्स डिजीज मतलब क्या होता है? Low blood sugar, low blood glucose level. और अगर ज्यादा बन गया ये हार्मोन तो कशिंग्स डिजीज होता है, मतलब हाई ब्लड शुगर, जिसकी वजह से डायबिटीज मेलिटस हो सकता है। एड्रेनल मेड्यूला बना है एक्टोडर्म से, जैसे हमने पिट्यूटरी ग्लैंड पढ़ा था डुअल ओरिजिन, वैसे ये भी डुअल ओरिजिन से बना है। एड्रेनल मेड्यूला में आपके दो हार्मोन बनते हैं, adrenaline hormone and noradrenaline. Adrenaline hormone को हम इमरजेंसी हार्मोन भी बोलते हैं क्योंकि ये इमरजेंसी कंडीशन में रिलीज होता है। Noradrenaline hormone regulates the blood pressure under normal condition, it also act as vasoconstrictor. तो ये दोनों हार्मोन आपको मेड्यूला रीजन में से देखने को मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है पैनक्रियास। पैनक्रियास के बारे में आपने ग्यारहवीं में पढ़ा था, human health and disease, human nutrition वाले चैप्टर में। पैनक्रियास के पास दो सेल्स होते हैं, एक एक्सोक्राइन एक endocrine, cells of acinar and cell islet of Langerhans. तो एसिनार सेल्स एक्सोक्राइन काम करते हैं, एंडोक्राइन सेल्स आइलेट वाले ये आइलेट ऑफ लैंगरहेंस एंडोक्राइन जैसा काम करते हैं। आइलेट ऑफ लैंगरहेंस के चार सेल्स होते हैं, अल्फा, बीटा, डेल्टा और पीपी सेल्स। अल्फा सेल्स को क्या करते हैं, ये ग्लूकागॉन रिलीज करते हैं, मतलब जब अपनी बॉडी में शुगर लेवल कम हो जाता है तो अपनी बॉडी में जो स्टोर्ड ग्लाइकोजन है उसको ब्रेक डाउन करके ग्लूकोज बनाना। बीटा सेल्स क्या करते हैं, अगर अपने बॉडी में एक्स्ट्रा ग्लूकोज हो गया है तो ये इंसुलिन बनाते हैं। इंसुलिन आपके बॉडी के एक्स्ट्रा ग्लूकोज को पकड़ के ग्लाइकोजन बनाता है। डेल्टा सेल्स क्या करते हैं, ये ग्लूकागॉन और इंसुलिन दोनों को बैलेंस में रखते हैं ताकि शुगर लेवल बना रहे। और पीपी सेल्स क्या करते हैं, ये आपके पैनक्रियाटिक जूस को रिलीज करते हैं ताकि आपका डाइजेशन प्रोसेस अच्छे से हो सके। डायबिटीज मेलिटस मतलब क्या होता है, बहुत ज्यादा शुगर हो जाना ब्लड में। ये दो टाइप का डायबिटीज होता है, टाइप वन एंड टाइप टू। Type one diabetes में क्या होता है, यहाँ पे आपके बीटा सेल्स प्रॉपर एक्टिविटी नहीं कर पाते छोटे बच्चों में, तो उनको टाइप वन डायबिटीज हो जाती है और मतलब इसमें आपका इंसुलिन ही नहीं बन पाता है। और दूसरे में क्या होता है, इंसुलिन होता है पर वो इंसुलिन आपके ग्लूकोज को पकड़ के सेल तक नहीं लेके जा पाता है, तो इंसुलिन होते हुए भी वो किसी काम का नहीं है। तो ये टाइप टू डायबिटीज है, इसको हम बोलते हैं नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज, ठीक है। नेक्स्ट आता है गोनाड्स। तो ये तो आप सेकंड चैप्टर में पढ़े हो। ईस्ट्रोजन का काम क्या होता है, ओवरीज में पांच हार्मोन बनते हैं, peri peri, progesterone, oestrogen, activin, inhibin, relaxin. Oestrogen का काम होता है आपके मेंस्ट्रुअल साइकिल को कंट्रोल करना। Progesterone is our pregnancy hormone जो कॉर्पस ल्यूटियम बनाता है। रिलैक्सिन हार्मोन आपके पेल्विक गर्डल को रिलैक्स करता है ताकि पार्चुरेशन इजीली हो सके। इनहिबिन हार्मोन एफएसएच हार्मोन को इनहिबिट करता है ताकि मेंस्ट्रुअल साइकिल थोड़े टाइम के लिए इनहिबिटेड रहे। टेस्टिस में आपका स्पर्म का डेवलपमेंट होता है। ये टेस्टोस्टेरोन क्या करता है, टेस्टोस्टेरोन आपके it is secreted from Leydig cells जो आपके स्पर्म डेवलपमेंट को फास्ट करता है। It is also responsible for secondary sexual characters in males. Placenta क्या करता है, ये न्यूट्रिएंट्स एक्सचेंज करने में हेल्प करता है। फीट मदर से फीटस को क्या क्या मिलता है, न्यूट्रिएंट्स, ऑक्सीजन, आई जी जी। प्लेसेंटा से एंटीबॉडी जी मिलता है, कोलेस्ट्रम से आई जी ए मिलता है। तो मदर से फीटस को क्या क्या मिलता है? Nutrients, oxygen, antibodies, vitamin and water. और बदले में फीटस अपना क्या क्या कचरा देता है मदर को? Carbon dioxide, urea and hormones. ठीक है, नेक्स्ट आपका आता है गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट। गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट मतलब अपना डाइजेस्टिव सिस्टम। यहाँ पे गैस्ट्रिन हार्मोन गैस्ट्रिक जूस बनाता है, secretin hormone pancreatic juice release करता है, जिसकी वजह से आपके लिवर में मतलब आपके लिवर से बाइल जूस वगैरह फॉर्म होते हैं एंड ये आपका एसिडिटी नहीं होता है। कोलेसिस्टोकाइनिन क्या करता है? The hormone stimulates pancreas to release its enzyme from gall bladder, ठीक है। एंड एंटेरोगैस्टेरोन या गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड क्या करता है? ये इसका अपोजिट प्रोसेस करता है। यहाँ पे गैस्ट्रिक जूस बनता है, यहाँ पे गैस्ट्रिक जूस नहीं बनता है, ताकि आपका डाइजेशन ना हो, क्योंकि ये आप उपवास की कंडीशन में बनता है, ठीक है। किडनी में रेनिन और एरिथ्रोपोइटिन बनता है। रेनिन हार्मोन क्या करता है? ये सोडियम रीअब्जॉर्प्शन करने में हेल्प करता है। एरिथ्रोपोइटिन आरबीसी बनाने में हेल्प करता है। कैल्सिट्रायोल विटामिन डी एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। Heart natriuretic factor increases sodium excretion by kidneys and reduces blood pressure, ठीक है। हार्मोन थेरेपी की मदद से जो भी डिफेक्ट है उस डिफेक्ट को हम रिवर्स कर सकते हैं, लेकिन ये हर बार सक्सेसफुल होगा ऐसा नहीं होता है। तो कौन से कौन से ट्रीटमेंट हम कर सकते हैं हार्मोन थेरेपी से? प्रेगनेंसी में मीनोपॉज, ऑस्टियोपोरोसिस, कुछ कुछ केसेस में ग्रोथ हार्मोन जो बोन की और मसल की डेवलपमेंट करने में हेल्प करता है, इंसुलिन रेजिस्टेंस यानी डायबिटीज पेशेंट्स में, कैंसर में, एटसेट्रा, ठीक है। तो आज मेडिसिन इतना आगे पहुंच चुका है कि हम ऐसी ऐसी बीमारियों का भी इलाज निकाल सकते हैं। अब ये जो क्वेश्चंस है, इन क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट में करना है। क्वेश्चन नंबर वन, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। क्वेश्चन नंबर टू, मैं इसका आंसर नहीं बताने वाली, आपको इसको कमेंट में करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसका सब आंसर राइट होगा मैं उसका चैट पिन करूंगी, ठीक है। One two three, question number four, question number five, बस पांच क्वेश्चंस हैं, वन टू थ्री फोर, जिसके पांचों आंसर्स राइट होंगे सबसे पहले उसका कमेंट पिन हो जाएगा। और yes, you can also download our app from Play Store. App को इंस्टॉल करके इस चैप्टर के जो भी नोट्स हैं वो आपको फ्री मटेरियल सेक्शन में मिल जाएंगे। अगर नोट्स ओपन नहीं हुए तो फिर से जाओ, ऐप को पहले पीछे से क्लियर करो, बैकग्राउंड में जो भी ऐप्स चल रहे हैं उनको क्लियर करो और फिर वापस से ऐप खोल के नोट्स डाउनलोड करने की कोशिश करो। जब फाइल बड़ी होती है तो एक दो अटेम्प्ट में नहीं खुलती है, तीन चार बार ट्राई करना पड़ता है फिर आपकी फाइल खुलती है। और इस पीपीटी में ढाई सौ स्लाइड्स है, तो ये फाइल बहुत बड़ी होगी, इसको ओपन करने के लिए आपको काफी ज्यादा टाइम लगेगा। जिन बच्चों को एम एच टी सी ई टी के लिए प्रिपरेशन करना है तो वो हमारा वरदान बैच ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें क्रैश कोर्स प्लस बहुत सारे मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड किए गए हैं। You can join this batch. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। बहुत मेहनत की है, ये वीडियो मैं रात को बारह बजे रिकॉर्ड कर रही हूँ, बिल्कुल भी मेरे अंदर ताकत नहीं बची है, बट आई होप कि कंटेंट में, क्वालिटी में कोई फर्क नहीं पता चला होगा, आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आया होगा। अगर अच्छे से समझ में आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स तक शेयर करो। मैंने मैक्सिमम बायोलॉजी का वन शॉट चैप्टर्स कवर कर दिया है, बाकी भी आ जाएगा आपके बोर्ड्स के पहले। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपका नोटिफिकेशन मिस ना हो। और लास्ट में अगर मेरी मेहनत अच्छी लगे तो लाइक बटन पे क्लिक कर देना। I will see you soon. तब तक के लिए thank you for watching this video everybody. Take care of your health and keep preparing for your exams. और याद रखो, अभी नहीं तो कभी नहीं। Bye bye.